Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो that जैसे ही चैनल पर न्यू स्टोरी अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप इंजॉय कर सके without interruption, seamless listening experience. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
पीपल की छैया रे बाबुल की गलियां रे, छोड़ के जाना एक दिन लौट के आना ना। पीपल का एक विशाल वृक्ष, वृक्ष की शाखा पर झूला, झूले पर चार लड़कियां, एक थोड़ी मोटी, एक पतली लंबी, तीसरी ठिगनी और चौथी जो झूले पर खड़े होकर पींग बढ़ा रही है। वो बेहद ही खूबसूरत चंचल चितवन कोकिला कंठ है। आवाज में सुर है, ताल है। गौरी गा रही है, उसी ताल के साथ झूला भी झूल रही है, जैसे वो भी गौरी का दीवाना हो। पीपल की छैया रे, झूला आसमान की जानिब, बाबुल की गलियां रे, झूला नीचे आता, छोड़ के जाना एक दिन, झूला सेंटर में, लौट के आना ना, हो रे लौट के आना ना, झूला नीचे। एक तरफ झूले की मूवमेंट, दूसरी तरफ गौरी का सुरीला कंठ। वो झूले की दोनों रस्सियां पकड़े खड़ी पेंग रही थी। बाकी तीनों लड़कियां झूले पर बैठी थी। गौरी का साथ कोरस में गाकर दे रही हैं। अमुआ की डाली रे सावन की हरियाली ले, छोड़ के जाना एक दिन लौट के आना ना। गाते हुए गौरी की जुल्फें हवा में लहरा रही थी। उसकी कलाइयों में पड़ी हरी चूड़ियां भी संग संग खनक रही थी। उसके जिस्म से कच्चे आमों की खुशबू भी संग संग बह रही थी। उसके मोतियों जैसे दांत चांदनी की तरह चमक रहे थे। वो चौदह बरस की दामिनी थी, न जाने किससे टकरा जाए। जिससे टकराएगी वो जिंदा बच भी पाएगा कि नहीं। चौदह बरस में गजब उठान था। गौरी का जोबन सीने की गोलाइयां ठोस मखमली थी। उनकी मां उन्हें छूकर मखमली ही कहती है। कमर पतली कसी हुई जैसे नागिन बल खाती है। गर्दन सुराहीदार ना कहते हुए देवदार शब्द गौरी के ज्यादा करीब महसूस होता है। देवदार का तना पतला होता है और ऊपर फूल की पत्तियों की खुशबू दूर तक फैली होती है। उसके दाएं दूध जैसे गोरे गाल पर एक नन्हा सा काला तिल था, जिसे देखकर दादी कहती थी, नजर न लग जाए गौरी को। वो गौरी को इसी वजह से रोज काला टीका लगा देती थी।
पर गौरी अलहड़ थी, बेहद चंचल थी और पंगेबाज भी थी। गांव के कई लड़कों की पिटाई कर चुकी थी। गुस्सा ऐसा कि नाक पर चढ़कर बोलता था और नाक बेहद खूबसूरत सुतवा थी। आंखें नील कमल जैसी, अनुपम जिनमें बिल्लौर जैसी चमक थी। गोल मटोल चेहरा या ठोड़ी लंबी थोड़ी थी जो उसके चेहरे को एक अजीब सी शक्ल दे देती थी। ना तो चेहरा लंबा दिखता था ना गोल, पर जो भी दिखता था कमाल दिखता था। गौरी ने इस समय काले रंग की छींटदार फ्रॉक पहनी हुई थी। उसके कानों में हरे झुमके थे। बाईं कलाई में एक कड़ा था जिसे वो गुरुद्वारे से लेकर आई थी। गुरुद्वारे के ग्रंथों ने उसे खुद दिया था और वो उसे गुरु साहब का प्रसाद समझकर हर समय अपने पास रखती थी। ये कड़ा चूड़ियों के साथ मिक्स था। आकाश पर सावन की घटाएं घिरने लगी। वैसे भी सावन का ही महीना था और ऐसे झूले हर गांव में दिख जाते थे। गौरी की फ्रॉक हवा में उड़ रही थी और उस वजह से उसकी मांसल जंघाओं का बांकपन दिख जाता था। एक टीले पर बैठे ढाई तीन फीट का बोना गोलू गौरी पर से अपनी निगाह नहीं हटा पा रहा था। गौरी की आवाज उस तक पहुंच रही थी और वो भी कोरस की शक्ल में गा रहा था। अमुआ की डाली रे, सावन की हरियाली रे, छोड़ के जाना दिन, लौट के आना ना। गौरी अपनी सहेलियों के साथ हंसती हुई गांव की गलियों से गुजरकर अपने घर की चौखट पर पहुंचती है। दरवाजा खुला है। जरा रुकियो वहीं। बाहर चबूतरे पर बैठी उसकी मां पार्वती ने आवाज दी। पार्वती मुस्कुराकर घर के अंदर जाती है और अंदर से एक थाली में लड्डू, रोली और कवावा काजल लेकर आती है। थाली गौरी के सिर पर तीन बार घुमाकर मां पहले तो उसकी नजर उतारती है और फिर रोली से उसका तिलक करती है। थाली चबूतरे पर रखकर काजल की डिबिया उठाकर गौरी को काजल लगाती है। फिर उसकी बाईं कलाई पर कलावा बांधती है, बलाइयां उतारती है और उसे अपने हाथों से लड्डू खिलाती है। ये नौटंकी क्या है अम्मा? गौरी ने नाक को सिकोड़ते हुए कहा। तेरा गोना हुआ है, मां बोली। गोना क्या? तेरा ब्याह पक्का हो गया है। सच्ची? गौरी खुश होकर बोली। हाँ, मैं क्यों झूठ बोलूंगी? अम्मा, तेरे मुंह में घी शक्कर। गौरी ने थाली से एक लड्डू उठाया और अपने हाथ से एक लड्डू खिलाया। अरे तू इतनी खुश क्यों हो रही है?
थाली में और भी लड्डू रखे थे। अम्मा शायद सुबह से वो लड्डू बांट रही थी। गौरी ने लड्डू एक पॉलीथीन के थैले में डाले और वहां से कुलाचे मारती चली सारे गांव में ढिंडोरा पीटने। अरे सुन भुलरिया, गौरी ने अपनी एक सखी को रोका। गुलरिया सिर पर घास का गट्ठर रखे हुए थी। पहले तो गौरी ने गुलरिया का गट्ठर गिराया, फिर उसके मुंह में लड्डू डाल दिया और बोली, मेरा ब्याह होने वाला है जाने मन। ऐसी की तैसी तेरे जाने मन की बच्ची। गुलरिया ने लड्डू थूक दिया। गौरी वहां से आगे दौड़ पड़ी। रास्ते में कलुआ पहनवाल मिला जो लकड़ी का गट्ठर उठाए हुए था। काका पै लागू, गौरी बोली। जीती रहो बेटी, कलुआ बोला। जरा मुंह खोलो। गौरी ने थैले से लड्डू निकाला। अरे ला और खिला दे। कलुआ ने मुंह खोल दिया और गौरी ने उसके मुंह में लड्डू डाल दिया। वो एक बार में ही पूरा लड्डू सटक कर बोला, पर ये तो बता किस खुशी में? मेरा ब्याह पक्का हो गया है। और तू? हैरानी से कलुआ के दोनों हाथ फैल गए और गट्ठर से नीचे आ गिरा। गौरी ने एक बुजुर्ग महिला के पांव छुए जो लठिया हाथ में लिए गुजर रही थी। जीती रह बेटी। दादी ले लड्डू खा। किस खुशी में खिला रही? पहले मुंह तो खोल। बुढ़िया ने मुंह खोला। गौरी ने उसमें लड्डू डाल दिया। मेरा ब्याह पक्का हो गया। इतना कहकर गौरी आगे के लिए चौकड़ी मार गई। ससुरी को शर्म भी नहीं आती, अपने ब्याह पक्का होने के खुद ही लड्डू खिला रही। मॉडर्न जमाना है दादी, एक लड़का बोला। वो पास से गुजर रहा था। चुप कर, तुझसे नहीं पूछ रही मैं। ससुरों को निकर निकर डालनी तो आवे ना, और मॉडर्न हो गए। इस तरह गौरी बहुत से लोगों को लड्डू खिलाते हुए गोलू के झोपड़ी में जा पहुंची। गोलू उस वक्त रोटी सेक रहा था। वो अकेला ही रहता था। दो साल पहले घूमता घामता इस गांव में आ गया था। अपने को अनाथ बताता था। बहुत कम बोलता था। उसके पास एक सीटी की होती थी जिसे वो तब बजाता था जब बहुत गुस्से में होता था। सीटी एक डोरी से बंधी होती थी जो उसके दाईं साइड में लटकती रहती थी। जिस्म का रंग काला था, नाक बड़ी थी और आंखें बिल्लियों जैसी थी। गोलू ने गौरी को बताया था कि वो रात को अंधेरे में भी देख लेता है। अंधेरे में ही उसकी गौरी से पहली मुलाकात और जान पहचान हुई थी। बार बार उसकी आंखों के सामने वो दृश्य आ जाता था जब गौरी अंधेरे की ठोकर खाकर गिरी थी कि गोलू ने उसे संभाल लिया। ठोकर तो लग गई थी, तब वो गौरी का हाथ पकड़कर उसके घर तक छोड़ने गया था। इस वक्त वो तवे में रोटी सेक रहा था। लकड़ी की आग का चूल्हा था और वो आलथी पालथी मारे बैठा था। आंखों के सामने गौरी से मुलाकात का फ्लैश चमका तो एक गहरी सांस लेकर बड़बड़ाया, I love you Gauri.
पता है मुझे कि तू मुझसे बहुत प्यार करता है। गौरी की आवाज सुनकर वो उछल पड़ा। उसके हाथ में आटे की गुंथी रोटी थी जिसे वो फैलाकर गोल कर रहा था। गौरी तू? उसका मुंह खुला तो फट से एक लड्डू उसके छोटे से मुंह में ठूस दिया। गोली तवे पर रोटी डालने जा रहा था। गोली, मेरा ब्याह पक्का हो गया है, इस खुशी में लड्डू खिला रही हूँ। इतना कहकर गौरी वापस मुड़ी। गोलू का हाथ तवे पर रोटी डालने के लिए बढ़ चुका था, पर रोटी नहीं, स्वयं उसका हाथ गरम तवे से चिपक गया। कच्ची रोटी फर्श पर गिर गई। गौरी के शब्द सुनकर वो स्तब्ध हो गया था। हाथ की जलन का एहसास तब हुआ जब हाथ काला पड़ गया था। गौरी जा चुकी थी। गोलू अपना जला हुआ काला हाथ देख रहा था। फिर उसकी आंखों में पानी उतर आया। लड्डू मुंह में, पानी आंखों में। अजीब सा मंजर था। उसके पास माउथ ऑर्गन भी था जिस पर अक्सर वो एक ही धुन बजाता था। गाजे बाजे के साथ गांव में बारात आ चुकी थी। बारात आ गई तो गांव वाले बारात देखने उसी तरफ चल पड़े जिधर से बारात आ रही थी। बैंड की धुन पर नशेड़ी डांस कर रहे थे। दूल्हा घोड़ी पर सवार था। सेहरा सजा हुआ था। वो गुलाबी सूट पहने हुए था। गोलू भी बारात देख रहा था। किसी बाराती की निगाह उस पर पड़ी और दो तीन नशेड़ियों ने गोलू को बैंड पर डांस करने के लिए जबरदस्ती खींच लिया। वे गोलू को नचाने की कोशिश कर रहे थे और गोलू हाथ छुड़ाकर भागने के चक्कर में था। नाच गोलू नाच, कुछ आवाजें बुलंद हुई। इन ससुरों को बता दे कि इनसे बढ़िया नाच जानता है। नाच गोलू नाच, छज्जे से गौरी बारात देख रही है, तुझे नाचता देख बहुत खुश होगी। सच्ची में? गोलू बोला। हाँ और नहीं तो क्या, गौरी की एक सहेली बोली। गोलू नाचने लगा। गौरी सज धज कर हाथों में मेहंदी लगाई दुल्हन के सुर्ख जोड़े में स्वर्ग की अप्सरा लग रही थी। वो सचमुच में बारात देख रही थी और गोलू को नाचते देख खुश हो रही थी। बारात विक्रमगढ़ से आई थी। वो गांव एक पहाड़ी पर आबाद था। वो नहीं जानती थी कि एक पुरुष का एक स्त्री के प्रति प्यार कैसा होता है। वो तो यही समझती थी कि गोलू भी उसे वैसा ही प्यार करता है जैसे उसकी सहेलियां करती हैं। गोलू माउथ ऑर्गन बहुत अच्छा बजाता था और अक्सर गौरी को माउथ ऑर्गन पर एक फिल्मी धुन सुनाया करता था। वो धुन थी, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम। अगले दिन गौरी की विदाई हुई। सारा गांव उमड़ पड़ा था और सबकी आंखें नम थी, पर गौरी खुश थी। वो सबसे गले मिली। माँ तो फफक फफक कर रो पड़ी। चुप करो अम्मा, ब्याह हुआ है, ये तो खुशी की बात है, तुम काहे टसुए बहा रही हो?
खुशी में भी आंसू आ जाते हैं बिटिया, माँ ने रोते हुए कहा और उसे कुछ नसीहत देने लगी कि ससुराल में कैसे अपना धर्म निभाना है। गांव की ये पहली विदाई थी जिसमें दुल्हन एक बार नहीं रोई, पर गौरी सबकी प्यारी थी, सबकी राज दुलारी थी। गौ, गौरी की आंखें गोलू को तलाश कर रही थी। वो नजर नहीं आ रहा था, पर माउथ ऑर्गन की धुन दूर से आती सुनाई दे रही थी। गौरी को ऐसा लगा जैसे उसकी आंखें नम हो गई हैं। बारात विदा हो गई, गौरी चली गई और चला गया गोलू भी। उसके बाद गोलू को किसी ने गांव में नहीं देखा। वो कहाँ गया किसी को पता नहीं था। दूसरी घटना ये थी कि गौरी भी कभी अपने गांव नहीं आई। उसके गांव वालों ने तोहमत लगाई कि गौरी अपने किसी प्रेमी के साथ भाग गई थी। वो कहाँ गई गांव में किसी को पता नहीं था। न गौरी का पता चला न गोलू का। समय अपनी गति से चलता रहा। वो किसी के लिए कभी नहीं रुकता। किसी से पूछकर भी किसी की मौत नहीं आती। गौरी के घर वालों को विश्वास था कि गौरी किसी प्रेमी के साथ नहीं भागी, उसके साथ कोई हादसा हुआ है, शायद उसे मार दिया गया। उन्होंने इसकी रिपोर्ट भी लिखवाई थी, पर कोई नतीजा नहीं निकला। गौरी का कुछ पता नहीं चला। सदमे में गौरी के माँ बाप भी चल बसे। गौरी उनकी एक ही संतान थी, घर में कोई और नहीं था। दादी भी अधिक दिन तक नहीं रही। दुनिया तो फानी है, मुसाफिर आते जाते रहते हैं। परमात्मा का ये खेल सदियों से चला रहा है और सदियों तक चलता रहेगा। कोई मरता रहेगा, कोई जीता रहेगा। इंसान की मृत्यु ही तो उसकी आखिरी सड़क है। चौदह बरस बाद सूर्यास्त होते ही एक हैवी ट्रक हाईवे के एक पहाड़ी मोड़ पर नमूदार हुआ है। ट्रक हर तरफ से कवर्ड है, बिल्कुल पैक। उसकी दोनों साइड में दो बैनर लगे हैं जो रात में भी नियॉन साइन की तरह चमकते हैं। बैनर पर लिखा है विराट फिल्म्स। नीचे कंपनी का फोन नंबर और दूसरी डिटेल छोटे अक्षरों में है। ये विराट हाईवे नंबर अट्ठानवे पर प्रकट हुआ था। हर तरफ खामोशी थी, केवल ट्रक के इंजन की आवाज गूंज रही थी। ड्राइविंग सीट पर एक दाढ़ी वाला गंजे सिर का आदमी बैठा ट्रक चला रहा था और ट्रक में एक फिल्मी गाना स्पीकर पर चल रहा था। ड्राइवर के बराबर में पैसेंजर सीट पर एक मरियल सा दुबला पतला शख्स बैठा हुआ था जो गैलिन वाली काली पतलून पहने था और सिर पर काला हैट सजाए हुए था।
ये एक फेल्ट हैट थी। उसकी आंखों में नजर का चश्मा था जिसका फ्रेम काला था। उसने शर्ट भी काली ही पहनी हुई थी, लेकिन उसके जिस्म की रंगत गोरी थी। नाक थोड़ी छोटी चीनियों जैसी चपटी थी। होंठ पतले और कानों में सोने की बाली थी। गले में सोने की एक चेन भी लटक रही थी। अचानक उसके मोबाइल पर रिंगटोन आई। उसने गाने का स्पीकर ऑफ किया और फोन कॉल रिसीव की। हाँ बोल, वो फोन पर बोला। कहाँ तक पहुंचे आप लोग? दूसरी तरफ से पूछा गया। अभी हमने एक कस्बा पार किया है। क्यों रे? उसने ड्राइवर से पूछा। क्या नाम है? सुलेमान, ड्राइवर बोला। अबे ओ मोटे सुअर, तेरा नाम नहीं पूछ रहा। अरे होल्ड रख, पूछकर बता रहा हूं। फिर उसने ड्राइवर से जोर से पूछा, मैं उस कस्बे का नाम पूछ रहा हूं जिसे हमने पार किया है। नारायणपुर, ड्राइवर बोला। सीधा सीधा पूछा कर, आधा सवाल कुकर पूछ रहा। साले एक दूंगा कान के नीचे, हैट वाला गुर्राया। ट्रक ड्राइवर ने ट्रक रोक दिया। अपनी खोपड़ी पर एक हाथ मारा। ओए होगा तो प्रोडक्शन वाला, गंजा बोला। एक पसली है नहीं और हाथियों की जुबान बोलता है। तेरे बाप का नौकर हूं क्या? मैं इस ट्रक का मालिक हूं, समझता क्या है? ड्राइवर के तेवर बदलते देख प्रोडक्शन वाला थोड़ा नर्म पड़ गया। सॉरी बॉस, वो बोला। तभी पीछे से हॉर्न बजा। वो एक लग्जरी कार थी जो ट्रक के पीछे आ रही थी। ट्रक ड्राइवर ने ट्रक आगे बढ़ा दिया। क्या चल रहा है बॉस, कुछ गड़बड़ है क्या? दूसरी तरफ से फोन पर पूछा गया। नहीं रे, ये तो चलता रहता है, कभी शेर चूहे पर, कभी चूहा शेर पर। हम नारायणपुर पार कर चुके हैं, जनरेटर हमने भेज दिया था। हाँ, वो पहुंच गया। दूसरी तरफ से उत्तर मिला। नारायणपुर से आपको पचास किलोमीटर और चलना है। मैं आप सबका डिनर तैयार करवाता हूँ। सीधे पतली घाटी पहुंचता है। ठीक है, उसने फोन काट दिया। यहां से पतली घाटी पचास किलोमीटर दूर है, प्रोडक्शन वाला बोला। ड्राइवर ने जवाब दिया, जानता हूं। अपन समझ नहीं पा रहा, पतली घाटी भी कोई नाम है क्या? वहां तेरे जैसे पतले मच्छर होंगे, इसलिए उसका नाम पतली घाटी पड़ा होगा। प्रोडक्शन वाले का रिएक्शन गया। फिर उसने एक सिगरेट निकाली। ट्रक के पीछे एक लग्जरी एसी मर्सिडीज कार चली आ रही थी। लाइटर जला और एक खूबसूरत लड़की ने सिगरेट सुलगाई जो मर्सिडीज की अगली पैसेंजर सीट पर बैठी थी। उसके बाजू में ड्राइवर बैठा था जो पी कैप लगाए था। वो क्लीन शेव्ड नौजवान था, एकदम गठीला जिस्म था। वो गोल्फ की ब्लू टी शर्ट पहने हुए था, नीचे ब्लैक जीन्स थी। दाईं कलाई में सोने का ब्रेसलेट था, साथ ही कलावा बंधा हुआ था।
गले में एक लॉकेट था जो सोने का था। वो लॉकेट टी शर्ट के बाहर घूम रहा था, जिसमें माता की तस्वीर लगी हुई थी। पायल ने सिगरेट सुलगाई तो उसका रिएक्शन गया। तुम भी लोगे? बराबर में बैठी खूबसूरत पायल ने खनकती आवाज में पूछा। एक सुट्टा मारे को भी मिलेगा क्या? ट्रक ड्राइवर सुलेमान ने अपना तोहमत खुजाते हुए था कहा। अबे रहने दे, फिर तो सारी रात ट्रक नहीं जाने जा कहां कहां चलाता रहेगा या कहीं रुककर हमें रुलाएगा। ऐसी बात नहीं है शंकर बॉस, ड्राइवर बोला। चरस गांजा तो मारा खानदानी शौक है। मेरा बाबा तो चिलम भर कर पीता था और पी के मस्त हो जावे था, फिर भोले भोले गाता था। सगले गांव वाले भूतनी के वही चौपाल पे आ जावे थे। शंकर उसे अपने सिगरेट थमाता है और फिर दूसरी निकालकर जलाता है। मर्सिडीज की पिछली सीट पर शिवास रीगल की बोतल प्रोड्यूसर खन्ना खोलता है। सीट के आगे टॉप खोलता है और दो पैक बनाता है। विपुल भाई, फिलहाल अपने पास कितना रोकड़ा कैश है? खन्ना विपुल को पैक बनाते हुए बोला। बरोबर एक खोखा तो है साई, विपुल ने जवाब दिया। चलेगा, इधर लोगों को कैश पेमेंट करना पड़ेगा। क्या बात बोलते साई, सब जगह ऑनलाइन हो जाता है। विपुल मोटा थुल थुल बदन, औसत कद का इंसान है। फिल्में फाइनेंस करना उसका धंधा है। वो गुजराती मारवाड़ी है और हमेशा सफेद सूट पहनता है। गले में टाई भी झूलती रहती है। उसकी रंगत गेहुआ है, हल्की मूछ दाढ़ी है जो अध पकी है, आधी सफेद आधी काली, चेहरा गोल भरा हुआ। प्रोड्यूसर विराट खन्ना है जो देखने में सामान्य आदमी है। वो जीन्स की नेकर और सैंडो पहने हुए है। सीने पर काले बाल हैं, रंग गोरा चिट्टा, आयु करीब पैंतीस वर्ष के पाटे में। वैसे अपनी फिल्म सुपर डुपर होगी, विराट पैक पीते हुए बोला। टाइटल ही जबरदस्त है। इस बार अगली पैसेंजर सीट पर बैठी पायल चहक कर बोली, आखिरी सड़क। उसने सिगरेट का गहरा कश लिया। मैडम, चरस की बू आ रही है, ड्राइवर ने नागवार स्वर में कहा। थोड़ी गाड़ी रोक लूं? तेरे पिछवाड़े में घुसेड़ दूंगी सिगरेट, पायल भड़क कर बोली। गाड़ी चला चुपचाप। ड्राइवर खामोश हो गया। उसने कार की खिड़की खोल दी। इस मर्सिडीज के पीछे पूरा काफिला था। दो लग्जरी कारों के बाद दो वैनिटी वैन चली आ रही थी। उसके ठीक पीछे एक लग्जरी एसी बस थी। इन सब गाड़ियों के शीशे बंद थे। एक ट्रक, तीन कारें, दो वैनिटी वैन और एक बस।
सातों वाहन हाईवे पर एक दूसरे को फॉलो करते हुए चल रहे थे। शाम ढल रही थी। काफिला बिना रुकावट के पहाड़ी सड़क पर बढ़ता रहा। सड़क के अनेक मोड़ों से गुजरता काफिला। दूसरी लग्जरी कार ऑडी में मेकअप मैन सुरेश चोटी वाला अपनी खुली चोटी बांध रहा है। उस गाड़ी में भी पैक चल रहे हैं। अबे चोटी वाले, चोटी क्यों बांध रहा है? कोरियोग्राफर जोसेफ फर्नांडिस ठहाका मारकर बोला, भूत प्रेत निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। आर्ट डायरेक्टर डैनी का ठहाका और भी बुलंद था। चुप रहो हरामखोर, मेकअप मैन सुरेश चोटी वाला अपने गले में पड़ी माला माथे पर लगाता बोला। माला में बजरंग बली की छोटी सी मूर्ति लटकी थी। नाड़ फेरे नरसिंह, बल तोड़े हनुमान, चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। दौरा पड़ गया इसे, जोसेफ बोला। चढ़ गई दादा को, डैनी ने हंसकर कहा। हरामखोरो, लुगाई बाजो, ये हनुमान जी का मंत्र है कि इसे बोलते ही भूत प्रेत तो दूर की बात, काली भी पीछे हट जाती है। पर चोटी के चोटी क्यों बांध रहा है? डैनी ने पूछा। एनर्जी स्टोर कर रहा हूं, तुम क्या जानो बागड़ बिल्लो। इंजन फेल हो गया मेकअप दादा का, जोसेफ ने हंसकर कहा। बैटरी चार्ज कर रहा है, डैनी ने अपना पैक खाली करते हुए बोतल उठा ली। पीछे आने वाली बस से गाने बजाने की आवाजें आ रही थी। सुनो आर्ट डायरेक्टर डैनी, तुझे कुछ गाने की आवाज सुनाई दे रही है क्या? अबे मुझसे बात कर, मैं कोरियोग्राफर हूं, जोसेफ बोला। कोई गाना नहीं गा रहा, झिंगुर सिटी बजा रहे हैं। वो टू थ्री सी। जोसेफ हाथ हिलाकर डांस करता है। डैनी ठहाका मारकर हंसता है। कार का ड्राइवर खिड़की खोलता है। तेरे को क्या हो गया रे? जोसेफ ड्राइवर से बोला, खिड़की क्यों खोली? गाने की आवाज तो मुझे भी सुनाई दी सर जी। अबे ओए, पीछे बस में जो ठलुए आ रहे हैं वो हुल्लड़ मचा रहे हैं, साले चीख चीख कर गा रहे हैं। मोहम्मद रफी की ऐसी तैसी मार रखी है उन्होंने। सालों के पास साउंड सिस्टम भी है, डैनी ने कहा। बंद कर खिड़की। बस में एक शख्स माइक लिए गा रहा है, बाकी बस कोरस में गा रहे हैं। तू कहाँ ये बता, इस नशीली रात में माने ना मेरा दिल दीवाना। मर्सिडीज में विराट ठहाका मारकर हंस रहा था। विपुल भाई, आपके लिए पूरा इंतजाम करके लाया हूं। वैसे पतली घाटी में जोबन की कई फिगर हैं। हम्म, अपना डायरेक्टर अब्बास फाड़ू डायरेक्टर है। सामान भी, विपुल ने धीरे स्वर में कहा।
आपने देखा है? एक बार। विलाशा हीरोइन कैसी है? अब्बास की फेवरेट हीरोइन है। हीरोइन विलाशा की वैनिटी के बेडरूम में अब्बास और विलाशा नग्नावस्था में थे। दोनों एक दूसरे पर अपनी जवानी का जोश आजमाने में व्यस्त हैं। विलाशा को तो पहली बार मैं ही आपके पास लाई थी, पायल ने सिगरेट एस्ट्रे में कुचलते हुए कहा। पायल, तुम्हें अपना मैनेजर ऐसे ही तो नहीं बनाया मैंने, विराट खन्ना बोला। पायल बोली, मैं भी तो हीरोइन बनना चाहती थी। मेरी जान, तुम अब भी हीरोइन हो, बड़ी बड़ी हीरोइनों को उंगलियों पर नचाती हो। पर मुझे कौन नचाएगा? क्या यार, लानत इस फिल्म इंडस्ट्री पर, साले सब हरामी। अंतिम वाक्य वो धीमे स्वर में बोली। इस पर ड्राइविंग करने वाला गबरू पट्टा जितेश मुस्कुराता है। अंधेरा फैल गया। सबने अपनी गाड़ियों की हेडलाइट जला दी। क्यों रे जितेश, मुझसे शादी करेगा क्या? शादी एक बार होती है, जितेश ने जवाब दिया। तेरा मतलब है मैं कई शादियां कर चुकी हूं? नहीं, मेरा ये मतलब नहीं था, मैं खुद कई शादियां कर चुका हूं। तभी ब्रेकों के शोर की आवाज सुनाई देती है। आगे जाने वाला ट्रक एक जगह रुक जाता है। उसकी हेडलाइट की रोशनी में सड़क पर एक बैरियर दिखाई देता है। बैरियर के ठीक बीच में एक बोर्ड लटक रहा है। बोर्ड पर खतरे का खोपड़ी वाला निशान बना है। नीचे लिखा है, आखिरी सड़क। ये वर्जित क्षेत्र है, कृपया आगे ना जाएं, आगे खतरा है। अपनी फिल्म का टाइटल क्या है? सुलेमान बड़बड़ाया। आखिरी सड़क, शंकर ने जवाब दिया। सुलेमान अपनी लुंगी सही करने लगा। पीछे आने वाला काफिला की गाड़ियों के ब्रेकों का शोर गूंजता है। वृक्षों पर बैठे परिंदे फड़फड़ा उठते हैं। वैनिटी कैसे रुक गई? विलाशा का रिएक्शन। कहीं हम मंजिल पर तो नहीं पहुंच गए? विलाशा वैनिटी से अटैच इंटरकॉम का बटन दबाती है। मैं देखूं क्या लफड़ा है, सुलेमान बोला। हाँ, देख कर आ, कहीं हम पतली घाटी नहीं पहुंच गए। हो सकता है ये फिल्म का ओपनिंग शॉट हो और इसे उन लोगों ने डिजाइन किया हो। सुलेमान नीचे उतरकर बैरियर तक पहुंचा। मक्का, कोई है क्या? उसने जोर से पूछा। अबे यूं बैरियर किन्ने टांग दिया? कोई जवाब नहीं मिलता। सुलेमान ने बैरियर के दोनों सिरे चेक किए। बैरियर को उठाने के लिए एक तरफ हैंडल लगा हुआ था जिसे घुमाकर उसे खोला जा सकता था, लेकिन बैरियर के दूसरे सिरे पर के मोटी चेन द्वारा एक बड़ा ताला लटक रहा था जिससे वो एक तरह से लॉक था। ताला खोले बिना बैरियर को हैंडल से घुमाकर नहीं उठाया जा सकता था।
तब तक पीछे आने वाले वाहन भी रुकने लगे थे। वे हॉर्न बजा रहे थे। अब ट्रक से शंकर प्रोडक्शन वाला भी नीचे उतर आया था। बैरियर के एक साइड में एक कैबिन बना हुआ था। सुलेमान उसी कैबिन की तरफ बढ़ा, लेकिन कैबिन पर ताला जड़ा हुआ था। शंकर प्रोडक्शन वाले ने लोकेशन इंचार्ज को फोन मिलाया, लेकिन फोन आउट ऑफ कवरेज बता रहा था। रात चांदनी नहीं थी, या फिर चांद अभी तक आसमान सीने पर दस्तक देने नहीं उतरा था। मुमकिन हो कि अमावस्या की रात हो, पर ये फिल्मी लोग क्या जाने अमावस्या क्या होती है। इनकी तो हर रात चांदनी होती है। अब्बास अपने सगल में व्यस्त था, तभी वैनिटी के इंटरकॉम पर बजर बजा। विलाशा ने हाफते से एक हाथ से रिसीवर उठाया। इंटरकॉम फोन पर दूसरी तरफ उसका बॉडीगार्ड शम्मू था। मैडम, सारी गाड़ियां रुकी हुई हैं, मैं वैनिटी से उतरकर देखूं क्या माजरा है? हाँ देखो, विलाशा ने उत्तर दिया। बॉडीगार्ड के होलेस्टर में एक रिवॉल्वर झूल रही थी। उसने एक बार रिवॉल्वर को थपथपाया और वैनिटी से नीचे उतरा। शम्मू का डील डॉल छह फुट था, जिस्म झुका हुआ था, चेहरा सुता हुआ था, नाक पर क्रैक का निशान था, आंखें छोटी छोटी थी। उसने कॉटन का रेड कलर जैकेट पहना हुआ था। उसके कान चेहरे की बनावट के हिसाब से थोड़े ज्यादा चौड़े और लंबे थे। उसने भी पी कैप पहने हुए थी और उसने फोन को ईयरफोन से जोड़ा हुआ था। दूसरे लोग भी अपने वाहनों से उतर रहे थे। साला फोन भी नहीं लग रहा, शंकर बड़बड़ाया। तभी उसके फोन पर रिंग टोन आई। शंकर ने स्क्रीन पर नंबर देखा। जी सर, वो बोला। क्या चल रहा है वहां? सर, रोड पर एक बैरियर ने रास्ता ब्लॉक किया हुआ है और उसे खुलवाने की कोशिश चल रही है। जी, कैबिन है, पर वहां ताला पड़ा हुआ है। यहाँ कोई नहीं है ताला खोलने वाला। ये फोन विराट खन्ना का था। बैरियर ने रास्ता ब्लॉक किया है, खन्ना ने कहा, और उसे खोलने वाला कोई नहीं है। अगर वहां कोई नहीं है तो उस उनसे बोल खन्ना, वे खुद खोल लें। एक मिनट। हाँ शंकर, फोन पर तुम लोग बैरियर खुद क्यों नहीं खोल देते? सर, उस पर भी ताला पड़ा है, मोटी चेन है जो एक बड़े ताले से लॉक है। ताला भी साला अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का बना है, शंकर ने जवाब दिया। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी? उल्लू के पट्टे, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में ताले नहीं बनते, खन्ना चीखा, नेता बनते हैं। पर यूनिवर्सिटी में तालाबंदी हो जाती है, विपुल ने तुक्का मारा। जहां मैं पढ़ता था वहां कई बार तालाबंदी हुई ना साई। मेरा मतलब अलीगढ़ की एक फेमस कंपनी का ताला है जिसे कोई माहिर चोर ही तोड़ सकता है या ताले वाला।
अब मुझसे बड़ा चोर कौन है? खन्ना बोला। जब मैं प्रोडक्शन वाला था तो सबसे बड़ा चोर कहलाता था। कार में बैठे सबका रिएक्शन। चढ़ गई साहब को, ड्राइवर बड़बड़ाया। सर, यहाँ एक सरप्राइज भी है। आखिरी सड़क का सेट लगा है। आप जरा डायरेक्टर से मालूम करें, फिल्म में कोई शॉट ऐसा तो नहीं जिसमें रोड ब्लॉक हो, बैरियर गिरा हो और बैरियर पर एक बोर्ड टंगा हो जिस पर लिखा हो आखिरी सड़क। है बैरियर पर बोर्ड, खन्ना चौंका और बोर्ड पर लिखा है आखिरी सड़क। खन्ना ने तुरंत फोन काटकर अब्बास को फोन लगाया। अब्बास ने फोन काट दिया। दो तीन बार घंटी बजने के बाद उसने फोन उठाया। हाँ बोल, अब्बास ने कहा। क्या फिल्म की स्क्रिप्ट में कोई ऐसा सीन है जब सड़क पर बैरियर पड़ा हो और उस पर बोर्ड टंगा हो, बोर्ड पर लिखा हो आखिरी सड़क? हाँ है तो फिर तो लाइटें लगवाऊं, क्रेन ट्रक ट्रॉली? मतलब मुझे लगता है उन लोगों को आपने बताया होगा कि ऐसा कोई सीन है जहां रोड ब्लॉक होती है, बैरियर पर बोर्ड टंगा है जिस पर लिखा है आखिरी सड़क। पागल हो गया है क्या? अब्बास ने झल्लाकर कहा। क्यों, क्या हुआ? विलाशा बीच में बोल पड़ी। अब्बास ने उसे चुप रहने का इशारा किया। तो तुम विलाशा के साथ हो? खन्ना ने नागवार स्वर में कहा। तो पर तू क्या बकवास कर रहा है? तुझे शूट के तौर तरीके नहीं मालूम क्या? यहां सड़क पर बैरियर पड़ा है जो खोला नहीं जा सकता और उस पर बोर्ड टंगा है जिस पर लिखा है आखिरी सड़क। इतना कहकर खन्ना ने फोन काट दिया। व्हाट? अब्बास उछल पड़ा, फिर जल्दी से कपड़े पहनने लगा। क्या हुआ? कुछ गड़बड़ लगती है, अब्बास ने जवाब दिया और जल्दी से कपड़े पहनकर उठ खड़ा हुआ। अब्बास का कद औसत हिंदुस्तानी जैसा था, फ्रेंच कट दाढ़ी रखता था, उम्र चालीस पैंतालीस के दरमियान थी। वो रेड कलर का ट्रैक सूट पहने हुए था। विलाशा ने भी अपने वस्त्र पहनने शुरू कर दिए। दोनों एक साथ वैनिटी से बाहर निकले। विलाशा, तुम अपनी वैनिटी में रहो, मैं देखता हूँ। अब्बास आगे बढ़ा। विलाशा वैनिटी में बैठ गई। अचानक एक बौना इंसान बैरियर के दूसरी तरफ नमूदार हुआ। उसने हाफ बैठर पहनी हुई थी। उसका चेहरा एकदम तरबूज की तरह गोल था और काला था। उसे देखते ही सुलेमान और शंकर का रिएक्शन गया। बोने के एक हाथ में लालटेन थी जो रोशन थी। बोने ने तुरंत सीटी बजाई। अबे क्यों सिट्टी पिट्टी गुम कर रहा है? सुलेमान बोला। बैरियल खोल वरना गाड़ दूंगा जमीन में।
बौने ने फिर सीटी बजाकर उन्हें वापस लौटने का संकेत दिया। गूंगा बहरा है के सुलेमान आस्तीन चढ़ाने लगा। वो बैरियर के ऊपर कूदकर दूसरी ओर जाना ही चाहता था कि शंकर ने रोक दिया। काम मत बिगाड़, क्या पता वो क्या बला है। सीटी मुझे भी बजानी आती है, प्रोडक्शन के समय उसकी जरूरत पड़ती है। तो सीटी बजा के क्या झाड़ उखाड़ लेगा? शंकर ने जेब से सीटी निकाली। फिर शंकर ने भी सीटी बजा दी। अब सीटियों का जवाब सीटी से मिलने लगा। बौना भी सीटी बजा रहा था और शंकर भी सीटी बजा रहा था। तब तक वहां कुछ और लोग जमा हो गए थे। खन्ना, विपुल और अब्बास भी आ गया था। सब हैरान थे। विलाशा नहीं आई थी, पर उसका बॉडीगार्ड आ गया था। अचानक अब्बास का फोन बजा। क्या हो रहा है सर जी, गाड़ियां क्यों रोक दी? यहाँ सड़क पर एक बैरियर लगा है जिस पर एक बोर्ड चमक रहा है। बोर्ड पर लिखा है आखिरी सड़क। तो शॉट रेडी है क्या? आऊं क्या? आ जाओ, देखते हैं क्या उखाड़ते हो। अब फिल्म का हीरो माथुर कुमार अपनी वैनिटी से उतरा और आगे बढ़ने लगा। फिर वो विलाशा की वैनिटी को खोलकर अंदर चला गया। सीटी पर सीटी बजती रही, सबके रिएक्शन जाते रहे और फिर बौने ने हंसते हुए दांत निकाले और आगे बढ़कर बैरियर का ताला खोला। हैंडल घुमाकर बैरियर उठाया, फिर सीटी बजाकर आगे जाने का इशारा किया। सब लोग अपनी अपनी गाड़ियों में चले गए। अब्बास अपनी बीएमडब्ल्यू में बैठ गया। बीएमडब्ल्यू में पहले से डीओपी कैमरामैन के अतिरिक्त डॉक्टर बासु भी बैठा था। वे दोनों कार से नहीं उतरे थे। अब्बास अपनी सीट पर बैठ गया। What happen sir? DOP ने पूछा। अब्बास ने कोई जवाब नहीं दिया। वो खामोश रहा और सिगरेट पीने लगा। डीओपी हरीश पाठक भी खामोश हो गया। कोई प्रॉब्लम हो तो मैं हाजिर हूं, डॉक्टर बासु बोला। यहां कोई बीमार नहीं पड़ा है डॉक्टर बासु, सब ठीक है, गाड़ी मूव करो। पर कोई कह रहा था कि बैरियर से रोड ब्लॉक है और उस पर आखिरी सड़क बोर्ड टंगा है। It's funny joke, welcome करने का तरीका। शायद यहां सबको पता चल चुका है कि यहां पतली घाटी में आखिरी सड़क की शूटिंग होने जा रही है। काफिला फिर से चल पड़ा, लेकिन बस जैसे ही वहां पहुंची बैरियर फिर बंद हो गया और बस वहीं रुक गई। बस में चिल पोम मच गया। अब बोना सिटी बास भी वहां से गायब था। शंकर का असिस्टेंट तौसीफ बस से बाहर टहल रहा था। ड्राइवर अपनी सीट पर बैठा था। बस में दो आर्टिस्ट लड़कियां थीं। वे लोग उतर उतर कर नीचे आ रहे थे। तौसीफ ने शंकर को फोन किया, पर फोन not reachable आ रहा था। दो तीन बार ट्राई करने पर भी फोन कनेक्ट नहीं हुआ। तब तौसीफ ने लोकेशन कंट्रोलर दीपक को फोन लगाया। उसका फोन मिल गया।
भाईजान, यहाँ सड़क पर बैरियर पड़ा है, बाकी गाड़ियां तो निकल गई तो निकल गई, हम फंस गए। कौन सी सड़क पर हो? पूछा गया। ये तो पता नहीं। कहीं तुम लोग शीतल घाटी की तरफ तो नहीं चले गए? क्या मतलब शीतल घाटी? टीकमगढ़ में शीतल घाटी के लिए एक रोड कटती है। टीकमगढ़ में ही पतली घाटी है। शीतल घाटी में आगे जाकर रोड ब्लॉक है, बैरियर उसी पर लगा होता है, आगे जाना मनाही है। देखो तो क्या उस पर आखिरी सड़क का बोर्ड लगा है? हाँ, तौसीफ ने जवाब दिया, लेकिन माजरा क्या है? वहां एक गांव है और गांव की सीमा तक सड़क जाती है। ये पूरा गांव एक महामारी की चपेट में आ गया था। पूरे गांव वासी उस महामारी की वजह से मारे गए, कोई नहीं बचा। दीपक बता रहा था, तभी से रोड ब्लॉक कर दिया गया, वो वर्जित क्षेत्र है। पर क्यों? कहा जाता है कि उस गांव में वे लोग अब भी रहते हैं जो मर चुके हैं। क्या? तो सिर्फ डर गया। क्या कह रहे हो भाईजान? उसने पूछा। वहां भूत प्रेतों का वास है, जो उस सड़क पर जाता है वो जिंदा वापस नहीं लौटता। कई हादसे हो चुके हैं, इसलिए सड़क को ब्लॉक किया गया है, दीपक ने बताया। तो दूसरी गाड़ियां कैसे निकल गई? हमारी ही बस रुकी हुई है। ओ गॉड, ये तो बहुत बुरा हुआ। बैरियर कैसे खुल गया? पता नहीं, पर अब बैरियर लगा है, हम क्या करें? फौरन वापस लौटो और उस जगह आओ जहां से ये सड़क करीब है, फिर दूसरी सड़क पर चलते हुए यहां पहुंच जाओ। मैं टीकमगढ़ के पुलिस कमिश्नर को फोन करता हूं कि हमारी यूनिट उस रोड पर चली गई है, शायद वो सुरक्षा की कोई माकूल व्यवस्था कर दे। अच्छा वापस मुड़ो, मैं फोन रखता हूँ। और फोन कट गया। तौसीफ ने ड्राइवर से कहा कि बस वापस मोड़ ले। सबको बस में बैठ जाने के लिए कहा। ये बात उसने किसी को नहीं बताई कि माजरा क्या है, वरना पूरी बस में दहशत का आलम पसर जाता। बस कुछ दूर तक रिवर्स गियर में चली, फिर उसे मोड़ने की जगह मिल गई और बस वापस मुड़ गई। बस में बैठे लोग तौसीफ से तरह तरह के सवाल कर रहे थे। चुप बैठो सब लोग, तौसीफ ने सहमे स्वर में कहा, पर खौफ उसके चेहरे से साफ झलकता था। अब उनमें खुसर फुसर चल रही थी। सवाल ये था कि सब गाड़ियां जिस रोड पर जा चुकी थी उस रोड पर वो क्यों नहीं जा रहे हैं। नाड़ फेरे नरसिंह, बल तोड़े हनुमान, चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। चोटी वाला जोर जोर से मंत्र पढ़ रहा था। वहां एक माइल स्टोन दिखाई दे रहा था जिस पर पंद्रह किलोमीटर लिखा था। तब ड्राइवर बोला, भाई लोगों इसे चुप कराओ।
मेकअप मैन चोटी वाला दहाड़ा, मैं तुम्हारी रक्षा कर रहा हूं उल्लू के पट्टो। मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये इलाका भूत प्रेतों का है, वरना अब तक हम लोकेशन पर पहुंच गए होते। भूत प्रेत, कोरियोग्राफर जोसेफ ने ठहाका मारा। डैनी भी हंस पड़ा। अबे हमसे बड़ा भूत कौन सा है? और ये देख, डैनी एक रिवॉल्वर निकालता है। अब अगर चुप नहीं हुआ तो तेरा भूत बना दूंगा। डैनी ने उसकी कनपटी पर रिवॉल्वर सटा दी। चोटी वाला चुप हो गया, पर उसके होंठ अब भी हिल रहे थे। चेहरे पर दहशत का काला साया मंडरा रहा था। मेकअप मैन बनने से पहले वो तांत्रिक हुआ करता था। खुद उसका बाप बहुत बड़ा तांत्रिक था। फिर उसके होंठ बंद हो गए। वो आंखें बंद कर ध्यान की मुद्रा में बैठ गया। अगली गाड़ी इनसे खासी दूर निकल चुकी थी। उसकी बैक लाइट भी नजर नहीं आ रही थी। तुझे क्या हो गया? डैनी ने ड्राइवर से पूछा। रफ्तार बढ़ा, हमें अगली गाड़ी की बैक लाइट नजर नहीं आ रही। रफ्तार बढ़ा रहा हूं पर बढ़ ही नहीं रही। एक्सीलेटर पर पूरा दबाव डाल के देख लिया। देख ठहरो, मैं गाड़ी चेक करता हूं। उसने गाड़ी रोक दी और गाड़ी से उतरकर गाड़ी का बोनट खोल दिया। अभी वो गाड़ी के इंजन में झांकी रहा था कि एकाएक कड़कड़ाहट की जोरदार आवाज सुनाई दी और सड़क के किनारे खड़ा एक बड़ा सा वृक्ष कड़कड़ाकर टूटता हुआ गाड़ी पर आ गिरा। अब ऑडी की लंका लग गई। अंदर बैठे डैनी और जोसेफ की चीखें एक साथ गूंजी। अलबत्ता चोटी वाला अभी भी ध्यान मुद्रा में खामोश बैठा उस माइलस्टोन को देख रहा था जिस पर पंद्रह किलोमीटर लिखा था। ड्राइवर उछलकर पीछे हट गया, अन्यथा वो वृक्ष की चपेट में आ जाता। गाड़ी की छत टूट गई थी। ड्राइवर की आंखें फटी की फटी रह गई। उसने बामुश्किल गाड़ी के दरवाजे खोलकर जोसेफ और डैनी को बाहर निकाला। चोटी वाला चीखा, गाड़ी से बाहर मत निकलो, अंदर ही रहो, बाहर मेरा मंत्र काम नहीं करेगा। अबे नीचे उतर, वरना गाड़ी के अंदर ही पिचक जाएगा। डैनी चीखा, ये सामने माइलस्टोन पर पंद्रह लिखा है, हम पंद्रह किलोमीटर दूर हैं। पिचकेगा कोई नहीं, पर तुमसे चिपक जाएगा वो। अंदर मंत्र का कवच बन चुका है। मैं कहता हूं गाड़ी में आ जाओ। कौन चिपकेगा भी हमसे? जोसेफ के स्वर में थोड़ी लड़खड़ाहट थी। भूत, चोटी वाला बोला, तुम लोगों को गाड़ी से बाहर निकालने के लिए उसने पेड़ गिराया है। कुछ पल के लिए सन्नाटा पसर गया। एक बात तो सुनो, अचानक ड्राइवर ने कहा, बीएमडब्ल्यू जिसमें अब्बास साहब बैठे थे वो हमें ओवरटेक करके पहले ही आगे निकल गई।
अबे तुझे कुछ होश है भी या नहीं? गाड़ी इतनी धीमी चला रहा था कि दोनों वैनिटी भी तुझे ओवरटेक करके आगे चली गई, डैनी ने ड्राइवर से कहा। जस्ट चॉप, जोसेफ बोला, मुझे कुछ सोचने दो, कुछ सोचने दो मुझे, कुछ ना कुछ गड़बड़ तो है। डैनी और ड्राइवर जोसेफ की तरफ देखने लगे। जोसेफ के गले में क्रॉस था, उसने क्रॉस को माथे से लगाया। लगता है ये भी किसी वहम का शिकार हो गया है। अब क्या करें? अभी हम जिंदा हैं, अचानक जोसेफ बोला। क्या बोला तू? डैनी गुर्राया। कौन मारेगा हमें? मेरा मतलब अभी बस का आना बाकी है, वो आती ही होगी, हम उसमें बैठ सकते हैं, कार को यहीं रहने दें। हाँ ये ठीक है, स्टेपनी खोल के जरा सामान तो निकाल, उसने ड्राइवर से कहा। ड्राइवर स्टेपनी खोलने के लिए मुड़ गया। उसने बड़ी मुश्किल से स्टेपनी को खोला और उसमें रखे सूटकेस नीचे उतारने लगा। मैं शंकर को फोन लगाता हूँ, डैनी ने शंकर को फोन लगाया, परंतु वो नॉट रीचेबल आ रहा था। दो तीन बार ट्राई करने पर भी फोन नहीं लगा। उसके बाद उसने खन्ना को ट्राई किया, पर वो भी नहीं मिला। अब्बास का फोन भी नहीं लगा। डैनी बार बार अलग अलग लोगों को फोन लगाता रहा, पर किसी का फोन नहीं लगा। कॉल ही नहीं जा रही। डैनी पहली बार सीरियस हुआ। लोकेशन कंट्रोलर को फोन करो। मैं ट्राई कर चुका हूं, वहां भी कॉल नहीं जा रही। ठीक है, फिर हम बस का वेट कर लेते हैं, जोसेफ बोला। काफी देर इंतजार करने के बावजूद भी बस नहीं आई। डैनी ने बस में बैठे प्रोडक्शन के असिस्टेंट को फोन किया, पर वो भी नहीं मिला। मुझे लगता है बस नहीं आएगी, इतनी देर में तो उसे आ जाना चाहिए, ड्राइवर बोला। तो अब क्या किया जाए? डैनी ने पूछा। पैदल मार्च करें, सुबह तक तो पहुंच ही जाएंगे। तभी कार की हेडलाइट बुझ गई और के कार के अंदर भी अंधेरा छा गया। अबे ये क्या किया गुल्लू? ड्राइवर का नाम गुलशन था, उसे सब लोग गुल्लू ही कहकर पुकारते थे। वो इंजन के पास ही झुका हुआ था। तूने सप्लाई तो नहीं काट दी? जोसेफ ने पूछा। मैंने कुछ नहीं किया, शायद पेड़ गिरने की वजह से कनेक्शन कट गए। अब वो सब अंधेरे में खड़े थे। सबने मोबाइल की टॉर्च जला ली। अब इस गाड़ी की रोशनी का करना भी क्या है? गुलशन बोला, मैं तो चला। कहाँ चला? मैं वापस जा रहा हूँ, जरूर कुछ बड़ी गड़बड़ है। चोटी वाला ठीक ही कह रहा था, हमें गाड़ी से नहीं उतरना चाहिए था और गाड़ी अब कचूमर हो गई। यार ये क्या हो रहा है? निकल चल डैनी। हम यूनिट को छोड़कर नहीं जा सकते, डैनी बोला। उधर ही तो चलने को बोल रहा हूं।
और सामान? एक एक बैग में कपड़े डालकर चलते हैं। अरे, ये गुल्लू कहाँ गया? डैनी ने इधर उधर देखा। गुलशन कहीं नजर नहीं आ रहा था। शायद वो डर के मारे भाग गया, जोसेफ बोला। डरने की जरूरत नहीं, रिवॉल्वर है मेरे पास, मैगजीन की फुल है, चलो। और इसका क्या होगा? किसका? डैनी ने पूछा। चोटी वाला। डैनी गाड़ी की पिछली सीट तक पहुंचा। गाड़ी के अंदर अंधेरा था। उसने मोबाइल की टॉर्च से अंदर रोशनी डाली। चोटी वाला ध्यान मग्न था और होंठों में कुछ बुदबुदा रहा था। डैनी ने दरवाजा खोला। उसने चोटी वाला की कलाई पकड़ी और उसे जबरदस्ती बाहर खींचा। साले, मेकअप क्या तेरा बाप करेगा? डैनी गुर्राया। बाप का नाम मत ले, बंदर बना देगा तेरा, चोटी वाला अपना हाथ छुड़ाकर बोला। डैनी उसे खींचता हुआ जोसेफ के पास ले आया। चलो, तेज तेज कदमों से। बेबस चोटी वाला उसके साथ साथ बढ़ने लगा। उन्होंने एक एक बैग कंधे पर लटकाया हुआ था। सुलेमान ने एकाएक पूरी पावर से ब्रेक ना लगाए होते तो एक दुर्घटना घट जाती। चरस के नशे की वजह से शंकर की पलकें बंद थी। उसे झटका लगा तो पलकें थरथरा गई। अबे क्या हुआ? वो ऊंघते स्वर में बड़बड़ाया। आंखें खोल के देख क्या हुआ। सुलेमान ने उसे एक धौल मारी और शंकर पूरा जाग गया। शंकर की आंखें पूरी खुल गई। वो सीट से नीचे गिरते गिरते संभला। जिब मिलती नहीं तो। चुप, शंकर बोला। शंकर की निगाह उस बोने पर थी जो सड़क के बीचों बीच लालटेन लिए खड़ा था। अबे ये तो वही बोना है जिसने बैरियर खोला था। ये साला यहां कैसे पहुंच गया? सुलेमान उसी बोने को घूर रहा था। वो हेडलाइट की रोशनी में नहाया हुआ था और लालटेन हिला रहा था। क्या कुचल दूं साले को? सुलेमान बड़बड़ाया। नहीं रे, बच्चा ही तो है। बच्चा नहीं है, चच्चा है, ऐसी की तैसी इसकी। सुलेमान ने पहले हॉर्न बजाया, फिर बोना टस से मस नहीं हुआ। तभी बोने ने सीटी बजाई। मैं साले को कुचल ही देता हूं। रुक, शंकर ने भी सीटी निकाली, सीटी बजाई। बोने ने फिर सीटी बजाई। शंकर सीटी का जवाब सीटी से देने लगा। साले, इन दोनों सीटी बाजों ने दिमाग खराब करके रख दिया। चल नीचे उतर शंकरे, उस बोने को बोल हरियाणा का खून बहुत गर्म होवे है।
तब तो वो सबसे पहले तेरा ही खून पिएगा। के मतलब? सुलेमान ने इंजन बंद कर दिया। अबे, वो सीटी बाज भूत है, शंकर ने कह कहा लगाया। मेरा भूत है। अरे, तू नीचे उतर के सामने से हटाता है कि तुझे पटक दूं नीचे। शंकर ट्रक का दरवाजा खोलकर नीचे उतरा और जोर जोर से सीटी बजाने लगा। बौना और शंकर आमने सामने पहुंच गए। दोनों सीटी बजा रहे थे। बोने के एक हाथ में लालटेन थी, दूसरे में सीटी। अचानक बौना उछलकर ट्रक के नीचे घुस गया। लालटेन अब भी उसके हाथ में थी। शंकर वापस ट्रक में आकर बैठ गया। चल, उसने ग्रीन सिग्नल दे दिया। सुलेमान ने ट्रक का इंजन स्टार्ट किया और ट्रक चल पड़ा। लेकिन वो इस बात से बेखबर थे कि ट्रक की तेल की टंकी में आग लग चुकी है। ट्रक से आग के शोले उठने लगे। जैसे ही सुलेमान की तरफ धुआं आया, उसने ट्रक रोककर नीचे छलांग लगा दी। शंकर भी नीचे कूद पड़ा। ट्रक धू धू कर जल रहा था। फिर टायर फटने के धमाके होने लगे और पूरा ट्रक आग की लपटों में गिर गया। आग बुझाने का कोई साधन उनके पास नहीं था। उन्होंने जल्दी से अपने बैग उतार लिए। उनके सामने ट्रक जलता रहा, पटाखे फूटते रहे। अबे, बड़ी मेहनत से बनाया था यूं ट्रक मन्ने, सुलेमान रोने लगा। किसने आग लगाई? शंकर कुछ नहीं बोला। वो चुपचाप सड़क के किनारे बैठकर नई सिगरेट सुलगाने लगा। तू भी सुट्टा मार ले, थोड़ी देर बाद शंकर बोला, दिमाग शांत हो जाएगा। उसने सुलेमान को सिगरेट थमा दी। सुलेमान सुट्टे मारने लगा। विपुल भाई को दारू चढ़ गई थी। खन्ने, वो नशे में बोला, मैं हीरोइन के वैनिटी में जाऊंगा, गाड़ी रुकवा। विपुल भाई, अपने गाड़ी में तो एक हीरोइन है, खन्ना ने विपुल का कंधा धपकाते हुए कहा। ठीक है, तो फिर उसे बोल मेरी गोद में आकर बैठे। विपुल और खन्ना ने गाड़ी रुकवा दी। पायल, तुम पिछली सीट पर आ जाओ, खन्ना ने कहा और गाड़ी का दरवाजा खोलकर नीचे उतर गया। पायल उसका इशारा समझ गई। वो भी नीचे उतरी, फिर पिछली सीट पर चली गई। खन्ना ड्राइवर के बराबर वाली पैसेंजर सीट पर बैठ गया। पीछे से किसी ने हॉर्न दिया। मर्सिडीज आगे बढ़ गई। इधर विपुल की गोद में पायल बैठी थी, उधर वैनिटी में मधुर विलाशा पर सवारी गांठ चुका था। खन्ना ने गाड़ी के स्पीकर पर एक म्यूजिक बजाना शुरू कर दिया। विपुल ने पायल को दाएं बाएं से चूमा, फिर पायल पलट पड़ी। अब वो दोनों आमने सामने थे और विपुल ने पायल पर चुंबनों की झड़ी लगा दी थी। उस वक्त पायल एक मिनी स्कर्ट पहने हुए थी।
उनके आगे प्रोडक्शन का ट्रक था, पीछे अब्बास की बीएमडब्ल्यू थी, पर आगे आने वाले ट्रक की बैक लाइट अब नजर नहीं आ रही थी। जितेश ने उसे छूने के लिए स्पीड बढ़ा दी। स्पीड मत बढ़ा जितेश, ये पहाड़ी सड़क है और इस पर खतरनाक मोड़ है, रफ्तार कम करो। ट्रक की बैक लाइट नजर नहीं आ रही है, जितेश बोला। कोई फर्क नहीं पड़ता, सड़क तो एक ही है। सुलेमान बहुत एक्सपर्ट ड्राइवर है, अगर कहीं से दूसरी सड़क कटती होगी तो वो रुक जाएगा। तुम बस अपनी ड्राइविंग पर ध्यान दो। हाँ ठीक है, मैं भी अपनी ड्राइविंग पर ध्यान देगा, विपुल नशे की झोंक में बोला। चढ़ गई साले को, खन्ना बड़बड़ाया। विपुल ने मर्सिडीज की पूरी सीट खोल दी। अब वो बेड की शक्ल में नजर आ रही थी। अंदर की लाइट ऑफ कर दे जितेश, इसे फेंकना तो पड़ेगा ही, आखिर फाइनेंसर जो है। बस डैशबोर्ड की लाइट ऑन रख। जितेश ने गाड़ी के अंदर की लाइट ऑफ कर दी। पतली घाटी की लोकेशन का इंचार्ज दीपक था। वो तो आ चुका था, लेकिन बाकी यूनिट आखिरी सड़क से आगे जा चुकी थी और किसी से भी फोन पर संपर्क नहीं हो पा रहा था। वहां एकाएक हलचल सी मच गई थी। दीपक से कुछ टेक्नीशियन और जूनियर आर्टिस्ट तरह तरह के सवाल करने शुरू कर दिए। दीपक यही कहता रहा कि वे लोग रास्ते में डिनर के लिए रुक गए हैं। बस में बैठे सभी लोगों को उसने समझा दिया था कि असलियत किसी को ना बताए। सब लोग डिनर की तैयारी करो, दीपक ने अपने असिस्टेंट से कहा। डिनर तो तैयार हो चुका है, पर खाना फूसी चल रही थी। पूरा एरिया रोशनी में नहाया हुआ था। वहां लाइटनिंग कर दी गई थी। फुर्सत मिलते ही दीपक ने रामगढ़ पुलिस कंट्रोल रूम को सूचना दे दी और सारा विवरण उनको दे दिया। टीकमगढ़ में एक ही पुलिस स्टेशन था। कंट्रोल रूम रामगढ़ में था। रामगढ़ कंट्रोल रूम से सूचना पुलिस कमिश्नर को पहुंचा दी गई। वहां से फोन एसएसपी को गया और एसएसपी ने टीकमगढ़ थाने को अलर्ट कर दिया। लेकिन रात को पुलिस टीम ने उस तरफ सर्च करना मुनासिब नहीं समझा। इस पूरे मामले को दिन की रोशनी में ठीक से हैंडल किया जा सकता था, या फिर ये पुलिस की लापरवाही थी। अगर पुलिस की गाड़ी रात को ही सर्च ऑपरेशन चला देती तो उन लोगों को मदद मिल जाती जो आखिरी सड़क पर फंस गए थे। अब लोग चौकस रहना, चोटी वाला बड़बड़ाया। यहाँ डाकू भी जंगलों में छिपे होंगे और शैतानी आत्माएं भी हो सकती हैं। अबे चुप कर, डैनी ने उसे डांट दिया। डाकुओं की ऐसी तैसी, वो हमसे क्या लूट लेंगे? दो चार हुए तो उनसे मैं अकेला ही निपट लूंगा। उसने हाथ में रिवॉल्वर ली हुई थी। जोसेफ खामोश था। तीनों पैदल पैदल उसी तरफ बढ़ रहे थे जिस तरफ उनकी यूनिट की गाड़ियां बढ़ी थी। सुबह तक हम लोकेशन लोकेशन पर पहुंच ही जाएंगे। तीनों के कंधों पर एक एक बैग लटक रहा था।
ठीक है, जब तुमने फैसला कर ही लिया है तो सबसे आगे मैं चलूंगा। चोटी वाला लंबे डग भर भर कर डैनी और जोसेफ से आगे हो गया और सीना तान कर हनुमान चालीसा पढ़ता आगे आगे चलने लगा। एक कुत्ता जाता है तो दूसरा आ जाता है, विलाशा ने बड़बड़ाते हुए कहा। क्या बोला? मधुर ने उसे घूरा। कुछ नहीं, तुम क्यों चढ़ गए मेरी वैनिटी में? अरे कुछ नहीं, सिगरेट खत्म हो गई थी, तुम्हारे पास तो स्टॉक होगा। मैं ड्रग पेडलर को ऑर्डर देना भूल गया था, मेरा स्टॉक खत्म हो गया। बहाने मत बनाओ, विलाशा ने उसे सिगरेट निकाल कर दे दी। कभी कभी मुझे लगता है सारी ही दुनिया नशे में है। विलाशा ने भी एक सिगरेट सुलगा ली। पहले मैं सोचती थी हमारी फिल्म इंडस्ट्री का फैशन है ये। शुरू शुरू में दिक्कत हुई पर अब आदत पड़ गई। यार तुम्हें नहीं लगता हम लोग सिर्फ खिलौने हैं? जैसे हम कंप्यूटर और मोबाइल पर गेम खोल खेलते हैं, वैसे ही हमें कोई नचाता है और उसी नचाने वाले को हम परमात्मा या ईश्वर बोलते हैं। वो जब चाहता है हमें गेम से डिलीट कर देता है और नए खिलौनों को जन्म दे देता है। पर कुछ खिलौने वो बेहद हसीन बनाता है, जैसे तुम। मधुर ने उस वक्त ट्रैक सूट पहना हुआ था। वो सूट रेड कलर तक का था। वैनिटी का एसी बंद था और एक खिड़की खोल दी गई। बाहर रात का अंधेरा फैला हुआ था। और भगवान भी कभी कभी इतना बेबस हो जाता है जब वो अपनी बीवी को भी नहीं बचा सका। भगवान की बीवी नहीं होती जान, वो इस ब्रह्मांड से बाहर रहता है। ज्ञान मत बघारो, राम क्या थे? भगवान थे। बोलो जय श्री राम। तो रावण उनकी पत्नी को कैसे उठा ले गया? आज के जमाने में तो औरतों को उठाकर उनके साथ ज्यादती होती है। रावण ने सीता के साथ ऐसा कुछ नहीं किया। यार छोड़ो भी, धर्म के मामले में चुप रहना ही ठीक होता है। इस्लाम में तो सिर कलम कर दिए जाते हैं। मधुर ने अपने ट्रैक सूट का अपर उतार कर एक तरफ फेंका। शरीर की मांसपेशियां शेप में थी। खिलौने बनाने वाले ने औरत को कितना मजबूर बनाया है। हर मोड़ पर एक कहानी है। कभी निर्भया की कहानी है, कभी वो द्रौपदी बनती है और भरी सभा में उसका चीरहरण। तुम्हें क्या हो गया है? विलाशा बेड पर बैठी सिगरेट के कश मार रही थी और शून्य में निहार रही थी। कम से कम हमारी फिल्म इंडस्ट्री में जबरदस्ती नहीं होती, मधुर बोला।
हीरोइन बनने का नशा होता है और फिर दरिंदे उसका शिकार करते हैं। ग्लैमर की चकाचौंध, करोड़ों रुपयों का लालच उसे मजबूर कर देता है। छोड़ो भी, ऐसी हजारों दास्तानें हैं। अगर तुम्हें मुझसे किसी तरह की आपत्ति है तो मैं उतरकर अपने वैनिटी में चला जाता हूँ, लेकिन प्लीज मूड ऑफ मत करो। मैं ऐसा मौका नहीं देती कि बाद में शूट पर प्रॉब्लम हो। विलाशा ने सिगरेट ऐशरे में कुचलकर अपनी दोनों बाहें फैला दी। ये हुई ना बात। मधु ने विलाशा को आगोश में ले लिया। तुम बेहद हसीन हो विलाशा, और सभी हीरोइनों में मेरी पहली पसंद हो। दोनों वैनिटी आगे पीछे चल रही थी। बीच में मामूली सा फासला था। दोनों की हेडलाइट में सड़क रोशनी में नहा रही थी। मधुर का बॉय ड्राइवर के बाजू में बैठा था। वो बार बार खुली खिड़की से बाहर झांक रहा था। तो क्या देख रहा है? ड्राइवर ने पूछा। हमने ऑडी को ओवरटेक किया था, पर वो पीछे सड़क पर दूर तक कहीं नजर नहीं आ रही है, जबकि वो हमारे पीछे पीछे मुश्किल से दस गज के फासले पर चली आ रही थी। अरे आ जाएंगे। उसका ड्राइवर गुलशन मेरा दोस्त है, मैं उसे फोन लगाता हूँ। बॉय ने गुलशन को फोन किया पर फोन नहीं लगा। अपना फोन देना, बॉय ने ड्राइवर से कहा। डैशबोर्ड में रखा है। बॉय ने उससे भी ट्राई किया पर फोन नहीं मिला। यार ये हमारे फोन काम क्यों नहीं कर रहे हैं? बॉय ने बेचैनी से पहलू बदलते हुए कहा। हो सकता है यहाँ टावर प्रॉब्लम हो। पता नहीं क्यों मेरे दिल की धड़कनें तेज हो रही हैं। ड्राइवर ने कोई जवाब नहीं दिया। गुलशन थोड़ी दूर तक तो दौड़ता रहा, फिर बुरी तरह हांफने लगा और धीमे धीमे चलने लगा। वो बार बार अपने फोन से कॉल मिला रहा था, कॉल नहीं लग रही थी। आसमान पर चांद निकल आया था। उसकी रोशनी में सड़क तो नजर आ रही थी, लेकिन दाएं बाएं घने जंगल और चट्टानें फैली हुई थी। वो जल्दी से जल्दी बैरियर तक पहुंच जाना चाहता था। उसके दिमाग में कुछ चल रहा था। चलते चलते अचानक उसे अपने पास आहट सी महसूस हुई। वो रुक गया। उसने दाएं बाएं देखा, फिर फुर्ती से पीछे मुड़ा। उसके ठीक पीछे पीछे चंद कदम के फासले पर एक भेड़िया था। भेड़िया भी रुक गया। उसकी चमकीली आंखें गुलशन पर टिकी थीं। अचानक भेड़िए ने मुंह उठाकर जोरदार आवाज निकाली। ये ऐसी ही आवाज थी जैसे कोई कुत्ता रो रहा हो। गुलशन ने इधर उधर देखा। वो किसी लाठी, डंडे या पत्थर को तलाश कर रहा था। सड़क के किनारे उसे कुछ पत्थर दिखाई दिए। उसने आगे बढ़कर एक पत्थर उठाकर भेड़िए पर खींच मारा। उसी पल भेड़िए ने भी उस पर छलांग लगा दी। पत्थर उसे नहीं लगा। गुलशन दौड़ पड़ा, लेकिन उसके पांव में अब जान नहीं थी। वो दौड़ते दौड़ते गिर पड़ा और फिर भेड़िया भी उस पर कूद गया।
गुलशन उसे लात घूंसे मारने लगा। वो भेड़िए को लुढ़का कर एक बार फिर उठा, पर वो बुरी तरह जख्मी हो गया था। भेड़िए ने एक बार फिर छलांग लगाई और गुलशन को दबोच लिया। गुलशन बुरी तरह चीखने चिल्लाने लगा, लेकिन वहां उसकी चीख पुकार सुनने वाला कोई नहीं था। दूर दूर तक वीराना फैला हुआ था। गुलशन को बैरियर दिखाई दिया। वो गिरकर भी उसी तरफ सरकने लगा। हालांकि ये भेड़िया कद्यावर नहीं था। गुलशन उसका मुकाबला कर सकता था, बशर्ते कि वो दौड़ते दौड़ते थक ना गया होता और उसकी सांस पहले से फूली नहीं होती। भेड़िया ने अपने तेज धारदार नाखूनों से उसका सीना चीर डाला और उसके बाद गुलशन की आखिरी चीख गूंज उठी और उसका जिस्म ढीला पड़ गया। उसका संघर्ष खत्म हो चुका था। अब जो कुछ करना था भेड़िया को करना था। गुलशन का काम तमाम करने के बाद भेड़िया उसके सीने से हट गया और फिर वो हुआ जिसे अगर गुलशन देख लेता तो वैसे ही मर जाता। एकाएक भेड़िया पिछले दोनों पैरों पर खड़ा हुआ और देखते ही देखते इंसानी रूप में आ गया। वो छोटे कद का इंसान था। वो कोई और नहीं, वही बौना था जिसने बैरियर खोला था। उसकी पीठ पर एक बैग फिक्स था। फिर वो तेजी से दौड़ता हुआ सड़क से अलग एक दूसरे पहाड़ी रास्ते पर आ गया और कुलांचे मारता आगे बढ़ने लगा। वो शॉर्टकट से उसी तरफ जा रहा था जिधर से गुलशन दौड़ता आया था। हीरोइन के वैनिटी से कुछ फासले पर बीएमडब्ल्यू चल रही थी, जिसकी बैक लाइट को वैनिटी का ड्राइवर फॉलो कर रहा था। उसके बराबर की सीट पर विलाशा का बॉडीगार्ड बैठा हुआ था। विलाशा का बॉय भी वहीं बैठा था। उन्हें इस बात से कोई सरोकार नहीं था कि वैनिटी के बेडरूम में क्या हो रहा है। वो म्यूजिक सुनने में मस्त थे, किसी को भी टेंशन नहीं थी। उधर बीएमडब्ल्यू मर्सिडीज जो फॉलो कर रही थी, जिसमें खन्ना, पायल, विपुल मौजूद थे, पहाड़ी सड़क पर और रात का सफर। यूं तो चांदनी रात थी, सपाट पहाड़ मुंह बाएं खड़े नजर आ रहे थे। वैनिटी को मोड़ काटने में दिक्कत हो रही थी, लेकिन ड्राइवर बहुत एक्सपर्ट थे। सड़क इतनी संकीर्ण भी नहीं थी कि वैनिटी को मुश्किलें पेश आती, फिर भी बहुत सावधानी के साथ ड्राइविंग की जा रही थी। ठक ठक तड़ाक तड़ाक, तभी ऐसी आवाजें वातावरण में गूंज उठी। आगे कुछ हुआ है, वैनिटी के ड्राइवर ने कहा। आगे जो कुछ हुआ है वो बड़ा खौफनाक था। बीएमडब्ल्यू के सामने से पत्थरों की बरसात गाड़ी पर हो रही थी। पत्थर विंडस्क्रीन से टकरा रहे थे। फिर एक झाड़ भी पत्थरों के साथ आया और बीएमडब्ल्यू के ड्राइवर का हाथ स्टीयरिंग से बहक गया। एक तरफ खाई थी, दूसरी तरफ नुकीली चट्टानें थी। ड्राइवर को एक ड्राइविंग सेंस होती है, वो कोशिश करता है कि गाड़ी को लेफ्ट में दाब कर रखे।
भुवन ने लेफ्ट में ही स्टीयरिंग काटा। लेफ्ट में चट्टाने थी। गाड़ी एक जोरदार धमाके के साथ चट्टानों से टकरा गई। हालांकि उसने ब्रेक भी लगा दिया था, पर तब तक कबाड़ा हो चुका था। गाड़ी की विंड स्क्रीन चकनाचूर हो गई थी। एक नोकीली चट्टान विंड स्क्रीन तोड़कर अंदर घुस आई थी और कैमरामैन हरीश पाठक के चेहरे से कुछ ही इंच फासले पर थी। हरीश की चीख निकल गई। अब्बास का सिर गाड़ी की अगली सीट से टकराया। बासु अपनी सीट से उछलकर कार के दरवाजे से टकराया। फिर बड़े बड़े पत्थर टूटकर गाड़ी पर गिरने लगे। फौरन नीचे उतरिए सर, ड्राइवर भुवन चीखा और खुद भी ड्राइविंग सीट खोलकर नीचे कूद पड़ा। कैमरामैन की साइड वाला दरवाजा एक चट्टान से चिपक गया था। वो उस दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रहा था। इस तरफ से भुवन चीख कर बोला। भुवन ने फुर्ती से पिछली सीट का दरवाजा भी खोल दिया। अबे ये क्या कर दिया तूने? डायरेक्टर अब्बास जोर से चीखा तो उसे खांसी का धसका उठ गया। वो बुरी तरह खांसने लगा। मजबूरी थी सर, अगर मैं लेफ्ट में नहीं काटता तो हम खाई में होते। सामने से पथराव हो रहा था। उसने अब्बास को नीचे उतारा, फिर डॉक्टर वासु को उतारा। उसके बाद ड्राइवर उनका जरूरी सामान, बैग वगैरह उतारने लगा। उसे शंका थी कि कोई बड़ी चट्टान गाड़ी को चकनाचूर कर सकती है। उसने जल्दी से स्टेपनी खोली और उससे भी सूटकेस बाहर निकालने लगा। आप लोग पीछे हट जाएं, पीछे, भुवन चिल्लाया। वो एक बड़ी चट्टान को अपनी जगह से खिसकते देख रहा था। वो न सिर्फ पीछे हटे बल्कि उल्टे पैरों भागने लगे। पीछे से वैनिटी आ रही थी। वो चीखते चिल्लाते हाथ उठाकर वैनिटी की तरफ बढ़े। जोर से वैनिटी के ब्रेक चीखे और वो रुक गई। बड़ी चट्टान ने डीएम बीएमडब्ल्यू को तहस नहस कर दिया था। उनके चेहरों से हवाइयां उड़ रही थी। गाड़ी का इंजन बंद हो गया और उसकी हेडलाइट भी ऑफ हो गई। विलाशा की वैनिटी के पीछे मधुर वाली वैनिटी थी, वो भी आकर रुक गई। सब धाड़ धाड़ नीचे उतर गए, लेकिन विलाशा और मधुर नहीं उतरे, वे वैनिटी में ही थे। ऐसा लगता है बाहर कुछ गड़बड़ है, चीख पुकार की आवाजें आ रही हैं, विलाशा ने कहा। वैनिटी का बेडरूम अंदर से बंद था। सब लोग बीएमडब्ल्यू के पास खड़े थे। अब वैनिटी भी आगे नहीं बढ़ सकती थी। वो चूंकि मोड़ काट कर रुकी थी और अचानक सामने हादसा हो गया था, इसलिए वो तिरछी हो गई, वरना वो भी बीएमडब्ल्यू से जा टकराती। उसका अगला हिस्सा खाई की तरफ था। अगर तीन फुट आगे जाती तो सीधा खाई में समा जाती। जरूरी सामान भुवन ने पहले ही गाड़ी से निकाल लिया था।
अब्बास दूसरी वैनिटी के पास आया। वो पहली वैनिटी के ठीक पीछे रुकी हुई थी। ड्राइवर अभी भी अपनी जगह पर था। ये मधुर क्या सो रहा है अंदर? अब्बास ने ड्राइवर से पूछा। साहब वैनिटी में नहीं है, ड्राइवर ने जवाब दिया। फिर कहाँ है? वो अगली वैनिटी में है, ड्राइवर ने जवाब दिया। अब्बास समझ गया, उसने आगे पूछताछ नहीं की। और वो तीसरी ऑडी कार वही है जो हमारी गाड़ी के पीछे थी। उसे हमने ओवरटेक कर दिया। वो बहुत सुस्त ड्राइवर है, बहुत धीमे ड्राइव कर रहा है। ड्राइवर ने जवाब दिया, आती ही होगी। तभी कैमरामैन हरीश ड्राइवर के पास आया। अब क्या किया जाए? अब गाड़ियां आगे नहीं जा सकती, सिर्फ एक गाड़ी पीछे है, उसे आने दो, फिर कोई फैसला करेंगे, अब्बास बोला। पर हमसे आगे खन्ना साहब की गाड़ी भी तो है और प्रोडक्शन ट्रक भी है जो सबसे आगे चल रहा है। पता नहीं क्या हो रहा है। अब्बास सड़क के किनारे एक पत्थर पर सिर थाम कर बैठ गया। फिर वो चीखा, अरे एक सिगरेट दो मुझे जलाकर। ड्राइवर जानता था कि अब्बास कौन सी सिगरेट मांग रहा है। मर्सिडीज एक झटके से रुक गई। खन्ना अगली सीट पर ड्राइवर के बराबर में बैठा था। दोनों ने एक दूसरे को देखा था। पिछली सीट पर जन्नत की सैर हो रही थी। विपुल के हाँफने की आवाज आ रही थी। पिछली लग्जरी सीट फैली हुई थी। उसने बेड का आकार धारण कर लिया था। मर्सिडीज की हेडलाइट एक पेड़ को दिखा रही थी। ये एक विशाल वृक्ष था जो सड़क पर गिरा हुआ था और आर पार तक फैला हुआ था। उसकी शाखाएं भी दाएं बाएं हवा के साथ हिल रही थी। न तो खन्ना ने ड्राइवर से कोई सवाल किया, न ड्राइवर ने कुछ पूछा। दोनों ही एक साथ गाड़ी से नीचे उतरे। मर्सिडीज की अंदर की लाइट पहले से ही ऑफ थी। दोनों दाएं बाएं से चलते हुए उस पेड़ के पास आए और पेड़ की एक शाखा पर बैठकर शून्य में निहारने लगे। क्या बात है, आप इतने खामोश क्यों हैं? ड्राइवर जितेश बोला। पता नहीं क्यों मेरा दिल तेज तेज धड़क रहा है। हमारे फोन ठप है, हम किसी से मदद भी नहीं मांग सकते और ना तो हम पीछे जा सकते हैं ना आगे बढ़ सकते हैं। इस पेड़ को दस पंद्रह मजदूर मिलकर भी नहीं हटा सकते। इसे काटा तो जा सकता है, हटाया नहीं जा सकता। लेकिन अगर ये पेड़ सड़क पर गिरा हुआ था तो हमसे आगे जाने वाला ट्रक क्यों नहीं रुका? यही तो मैं सोच रहा हूं। ट्रक के निकल जाने के बाद ये पेड़ यहां गिरा है। क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये गिरा नहीं गिराया गया है? और अगर गिराया गया है तो किसने गिराया और क्यों गिराया? बीएमडब्ल्यू आती होगी, हमें उसका वेट करना चाहिए। तभी उन्हें कुछ आवाजें सुनाई दी, जैसे पहाड़ टूटकर गिर रहे हों। खन्ना उछल पड़ा। पीछे कुछ हुआ है, उसने कहा। मुझे लगता है डाकुओं ने हमें घेरा।
खन्ना पीछे की तरफ जाने ही वाला था कि ड्राइवर जितेश चीखा, सर हमारी गाड़ी पर भी मलबा गिर रहा है। कब खन्ना लपक कर मर्सिडीज के पास आया। ड्राइविंग सीट का दरवाजा खोलकर उसने अंदर देखा। विपुल कुत्ते की तरह हाँफ रहा था। पायल की निगाह खन्ना पर पड़ी। नीचे उतरो कपड़े पहनकर, गाड़ी कब्र में समाने वाली है, क्या तुझको नजर नहीं आ रहा है? हरामखोरो, इतने पीते क्यों हो? एक तो चरस, ऊपर से शराब। खन्ना ने उन्हें दो चार गालियां सुनाई और दोनों ने जल्दी से कपड़े पहने, फिर गाड़ी से नीचे उतर गए। जितेश, गाड़ी से जरूरी सामान उतार ले। जी सर। मैं पीछे देखता हूँ, वहां कुछ हुआ है, तुम लोग जरूरी सामान के साथ पीछे आ जाओ। कैश भी है, विपुल बोला। वो सूटकेस जितेश पे आएगा। पर हमें जाना कहाँ है? पायल ने पूछा। पहाड़ टूटकर गिर सकता है, देख नहीं रहे हो? पीछे बीएमडब्ल्यू है, वैनिटी है, शायद वहां कुछ हुआ है। तब तक विलाशा और मधुर भी वैनिटी के नीचे उतर आए थे और दोनों वैनिटी के ड्राइवर, बॉय और विलाशा का गार्ड भी नीचे आ गए थे। सब उस जगह पहुंचे जहां बीएमडब्ल्यू फंस गई थी। किसी भी सूरत में वैनिटी उसे ओवरटेक नहीं कर सकती थी। मलबा अब भी गिर रहा था। तब तक खन्ना भी वहां पहुंच गया। और तुम यहां कैसे? अब्बास ने पूछा। हमारी गाड़ी भी तबाह हो गई है, खन्ना ने मायूसी से कहा। अब हम फंस गए हैं, हमारी गाड़ियां आगे नहीं जा सकती और ना ही पीछे। वैनिटी रिवर्स में जा सकती है, बड़ी सावधानी से चलना होगा, अब्बास बोला। क्यों, क्या कहते हो? उसने वैनिटी के दोनों ड्राइवर से पूछा। पीछे बैकलाइट में ये संभव नहीं है, हम यहाँ से यू टर्न नहीं ले सकते। पहाड़ी सड़क है और मोड़ भी खतरनाक है। अगर हमने बैक गियर का इस्तेमाल किया तो खतरा है। वैनिटी या तो खाई में गिर जाएगी या फिर चट्टानों से भिड़ जाएगी। मधुर की वैनिटी का ड्राइवर नायडू बोला, और वैनिटी अब आगे भी नहीं जा सकती। पीछे पीछे जितेश, पायल और विपुल भी वहां पहुंच गए। दो लोग सूटकेस उठाए थे। सब लोग एक जगह थमे थे और किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब कैसे हो गया और अब क्या किया जाए। तरह तरह के विचार रखे जा रहे थे। सब लोग दोनों वैनिटी में बैठ जाएं। थोड़ी देर में खन्ना ने ऐलान किया, सिर्फ मैं और अब्बास बाहर रहेंगे। सब लोग दोनों वैनिटी में बैठ गए। अब सब खामोश थे। सभी एक दूसरे की सूरत देखकर नकली मुस्कुराहट फेंक देते। क्या लगता है? खन्ना ने अब्बास से सवाल किया।
तुम्हारी मर्सिडीज के आगे प्रोडक्शन का ट्रक भी आ रहा था, पर तब कोई पेड़ नहीं गिरा था। इसका मतलब पेड़ को बाद में गिराया गया। हो सकता है उसे पहले से काट कर रखा गया हो और फिर गिराया गया हो। ये किसी एक का काम नहीं हो सकता। हमारी गाड़ी पर पथराव करने वाला भी कोई एक आदमी नहीं होगा। फिर ऊपर से चट्टान भी गिराई गई। मेरे ख्याल से ये किसी डाकू गिरोह का काम है जिसने हम सबको घेर लिया है। ट्रक को इसलिए जाने दिया क्योंकि उसमें उसके मतलब का सामान नहीं था। डाकुओं ने पूरी रेकी की है। हमारी ही यूनिट का कोई आदमी उनसे मिला हुआ है। मेरा यकीन है कि उनके निशाने पर producer, director, hero, heroine, financer होने चाहिए। बाकी लोग इसलिए फंस गए क्योंकि वो मेरे साथ हैं। मैं भी यही सोच रहा हूं, खन्ना बोला। अब क्या किया जाए? हमारे पास कुछ हथियार तो है ही। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि हम आगे सड़क पर पैदल पैदल निकल चलें? डाकू जब तब यहां पहुंचेंगे हम निकल चुके होंगे। इतना आसान नहीं है। जिन लोगों ने यहां अंबुश लगाकर हमें रोका है, क्या वो हमें आगे जाने देंगे? इस जगह ही कौन सा हम सेफ है? हमारे पास दो वैनिटी है। इसके अंदर जाने का लॉक भी रिमोट से खुलता है। हम उसमें सेफ रह सकते हैं। वो भी इसका इलाज जानते होंगे। ठहरो भाई, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है। मुझे कुछ सोचने का वक्त दो। साला फोन भी ठप है, शायद यहाँ टॉवर ही नहीं है। डाकू हमारा फोन ब्लॉक नहीं कर सकते। क्या मतलब? अब्बास चौंका। कोई दूसरा चक्कर भी हो सकता है, खन्ना ने स्वर कांप रहा था। अब्बास खामोश था, खन्ना भी खामोश हो गया। दोनों चांदनी रात को घूर रहे थे। उस वक्त रात के बारह बज रहे थे जब जोसेफ, डैनी और चोटी वाला पैदल मार्च करते हुए उस जगह पहुंच गए जहां दोनों वैनिटी और बीएमडब्ल्यू मौजूद थी। उस वक्त खन्ना परेशान सा सड़क पर टहल रहा था। वो खासा बेचैन था क्योंकि प्रोडक्शन तो उसी का था। पायल ने उसकी परेशानी भांपी तो वो उसके पास आ गया। वो सब लोग दोनों वैनिटी में मौजूद थे। वैनिटी ठीक हालत में थी। अगली वैनिटी की हेडलाइट्स ऑन थी। उसमें मधुर था, अब्बास था, ड्राइवर था। विपुल और डीओपी हरीश मौजूद था। मधुर का बॉय भी उसी में था। वो लोग जाग रहे थे। ऐसे में नींद भला किसे आती। वैनिटी का एसी चालू था। तभी वहां तीन आदमी नमूदार हुए। खन्ना ने उन्हें आते देख लिया था। रात चांदनी थी, उन्हें दूर से ही पहचान लिया था। वो दोनों जोसेफ, डैनी और चोटी वाला थे। जैसे ही पास आए, चोटी वाला जोर से चिल्लाया, नाड़ फेरे नरसिंह, बल तोड़े हनुमान, चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। इस बार किसी ने उसे नहीं टोका क्योंकि उसके दोनों साथी कुछ थके मांदे और सहमे हुए थे।
यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं है, खन्ना साहब, आप लोग क्यों रुक गए? चोटी वाला खन्ना से मुखातिब हुआ। तुम लोगों की गाड़ी कहाँ है? खन्ना ने पूछा। डैनी ने सारा हाल बयान कर दिया। और आप लोग? जोसेफ ने पूछा। खन्ना ने सारी रामायण सुना दी। मेरी बात मान लो, आप लोग, चोटी वाला लरचते स्वर में बोला। ये हादसे ऐसे ही हुए हैं, हमें इस आखिरी सड़क पर रोकने के लिए ही हुए हैं। अगर यहाँ कोई रुका तो एक के बाद एक सब मारे जाएंगे। वो हमें घेर रहे हैं। कौन? जवाब में चोटी वाला हनुमान चालीसा पढ़ने लगा। उनकी आवाजें सुनकर वैनिटी से कुछ लोग भी नीचे उतर आए। वहां तो तू कह रहा था गाड़ी में ही बैठे रहना, वरना मारे जाएंगे, डैनी ने चोटी वाला से कहा। उस वक्त मैं ध्यान लगाकर देखना चाहता था कि माजरा क्या है, लेकिन तुम लोगों ने ध्यान तोड़ दिया। अब रात के बारह बज चुके थे। शैतानी ताकतें बस जागने ही वाली है। वो सीधा इसी जगह अटैक करेंगी और फिर ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। मैं कहता हूं निकल चलो इस मनहूस जगह से। ये सारा काम शैतानी ताकतों का है। मेरे ख्याल से चोटी वाला ठीक ही कह रहा है, जोसेफ ने उसका समर्थन किया। हम सब एक साथ पैदल पैदल चलेंगे, चोटी वाला बोला। आगे मैं रहूंगा और पीछे जोसेफ। थोड़ी देर तक बहस चलती रही। वो किसी फैसले पर नहीं पहुंच पा रहे थे। अचानक विलाशा ने कहा, अब मेरी बात सुनो सब लोग। मैंने अब तक आप में से किसी को नहीं बताया था, इसलिए नहीं बताया कि कहीं आप लोग डर ना जाएं। चोटी वाला ठीक कह रहा है, इस जगह शैतानी चक्कर है। मैंने एक बोने को वैनिटी के आसपास मंडराते देखा, फिर वो गायब हो गया। वो शायद हमारा मुआयना कर रहा था। शायद वो कोई गंदी आत्मा है और वो अपने साथ दूसरी शैतानी आत्माओं को लेकर कभी भी यहाँ पहुंच सकता है। बेहतरी इसी में है कि हम लोग यहाँ कुछ लोगों को छोड़ दें जो सामान की हिफाजत करेंगे। उन्हें हिदायत कर दें कि वो वैनिटी से बाहर ना निकलें। मेरा बॉडीगार्ड बहुत दिलेर और हिम्मत वाला है, उसके पास गन भी है। वे अगली वैनिटी में लाइटें ऑफ करके चुपचाप से अंदर रहेंगे। हो सकता है मेरा वहम हो और चोर डाकू ताक में हो, बोना उनका साथी हो। ऐसा है तो हमें विलाशा की बात मान लेनी चाहिए, अब्बास ने फैसला किया। उसके बाद तैयारी शुरू हो गई। वहां जिन लोगों को रहना था उनमें दोनों वैनिटी के ड्राइवर थे, ताकि जरूरत पड़ने पर वो गाड़ी चला सकें। उनके साथ विलाशा का बॉडीगार्ड था। दोनों वैनिटी के बॉय थे। वो पांच लोग थे। मधुर का बॉय भी गन रखता था और निडर जवाब जनवान पट्टा था।
विलाशा ने अपनी पिस्टल अपने बॉय को थमा दी। उसके पास दो पिस्टल थी, एक उसने अपने शोल्डर बैग में रख ली। वो जरूर डाकुओं का ही गिरोह होगा, खन्ना बोला। ये लोग अक्सर बड़ी हस्तियों का किडनैप कर लेते हैं, फिर फिरौती की बड़ी रकम मांगते हैं। उन्होंने इसलिए ये जाल बिछाया है। यही मैं समझाना चाहती थी, विलाशा बोली। उनका आदमी रेकी करके गया है, वो आते ही होंगे। आगे कोई ना कोई आबादी या गांव जरूर होगा, हम वहां सुरक्षित रहेंगे। अब उन लोगों ने जल्दी जल्दी अपना सामान समेटा और चल पड़े। सबके कंधों पर एक एक बैग लटक रहा था। विपुल भाई के पास एक खोखा कैश था, उसके साथ में ले जाना ठीक नहीं था, रास्ते में लूटपाट हो सकती थी। उसे विलाशा के वैनिटी के सेफ्टी बॉक्स में रख दिया गया। ये बॉक्स बिना रिमोट के नहीं खुल सकता था। उसमें विलाशा की भी कुछ कैश और ज्वेलरी रखी हुई थी। वे लोग सड़क पर पैदल पैदल चलने लगे। विलाशा के वैनिटी में पांच लोग मौजूद थे। लाइट ऑफ कर दी गई थी। दरवाजों को लॉक कर दिया गया था। ये दरवाजे बहुत मजबूत थे और उनका लॉक भी रिमोट से खुलता था। वैनिटी का पूरा सिस्टम कंप्यूटराइज्ड था। वैनिटी की ड्राइविंग सीट की एक खिड़की को आधा खोलकर रखा गया था ताकि बाहर की हवा अंदर आती रहे। एसी बंद था। इस खिड़की के पास विलाशा का बॉडीगार्ड शंभू बैठा था। लगभग आधा पौना घंटा बीता होगा कि शंभू को बाहर सड़क पर कोई रोशनी चमकी। वो रोशनी हिल रही थी। रोशनी करीब आती जा रही थी। शंभू ने सबको खामोश रहने का इशारा किया। कोई सिगरेट पी रहा था, उसे तुरंत सिगरेट बुझाने को कहा। उसकी नजरें उसी पर टिकी थी। वो एक बोना था जिसके कंधे पर लालटेन झूल रही थी। वो विलाशा की वैनिटी के आगे निकलकर पिछली वैनिटी की तरफ चला गया जिसमें कोई नहीं था। अचानक पिछली वैनिटी का इंजन स्टार्ट हुआ और उसकी हेडलाइट ऑन हुई। वो वैनिटी तेज रफ्तार से विलाशा की वैनिटी पर बाज की तरह झपट पड़ी। वैनिटी सड़क पर पहले से ही तिरछी खड़ी थी और ठीक सामने गहरी खाई थी। नीचे उतरो सब, शंभू चीख पड़ा। पर उसके कहने से पहले ही पिछली वैनिटी ने विलाशा वाली वैनिटी पर जोरदार टक्कर मारी। फिर भी विलाशा की वैनिटी का ड्राइवर नीचे कूद पड़ा था, क्योंकि वो पहले से ड्राइविंग सीट पर दरवाजे के पास बैठा था और जैसे ही पिछली वैनिटी का इंजन स्टार्ट हुआ उसने छलांग लगा दी थी। वो छलांग उसने अंधेरे में लगाई। सड़क पर पैर फिसल गया और फिर उसकी चीख दूर तक फिजा में गूंजती चली गई। वो गहरी खाई की ओर अंतिम यात्रा तय कर रहा था।
बाकी लोग तो उतर नहीं पाए और वैनिटी खाई में चली गई। पीछे वाली वैनिटी ठीक खाई के सामने रुक गई। उसका इंजन चालू था। उसका दरवाजा खुला। वैनिटी अचानक स्टार्ट हो गई और पहले वाली वैनिटी के साथ खाई में जा गिरी। थोड़ी देर बाद वही बोना सड़क पर दिखाई दिया। उसके कंधे पर लालटेन लटक रही थी। उसने सीटी बजाई। वैनिटी वालों को हाथ हिलाकर विदा किया और आगे बढ़ गया। बोने के पैरों में फौजी किस्म के लॉन्ग बूट थे, जिनकी आवाज सड़क पर इस तरह गूंजने लगी जैसे कोई फौजी जवान मार्च करता हुआ आगे बढ़ रहा हो। वो एक ऊंची चट्टान पर चढ़कर बैठ गया। फिर उसने जेब से माउथ ऑर्गन निकाला और उस पर मुंह सटा दिया। अब वातावरण में माउथ ऑर्गन की खूबसूरत धुन से पूरी वादी गूंज रही थी। सबसे आगे चोटी वाला चल रहा था। सुनसान सड़क, चांदनी रात और हर तरफ वीराना था। वो हनुमान चालीसा जोर जोर से बोल रहा था। सबने अपना जरूरी सामान बैग में भर लिया था और सबके कंधों पर बैग लटक रहे थे। पीछे डैनी था, उसके बाद खन्ना, अब्बास थे, फिर मधुर और हरीश पाठक चल रहे थे। सब खामोश थे। डॉक्टर बासु के साथ विलाशा चल रही थी। सबसे अंत में जोसेफ चल रहा था। मंजिल का पता नहीं था, पर यकीन था कि वो पतली घाटी की तरफ ही बढ़ रहे थे। मोबाइल की टॉर्च रोशन थी। हम सुबह तक पतली घाटी पहुंच जाएंगे क्या? खन्ना बोला। हाँ, अब्बास ने जवाब दिया। विराट फिल्म्स यूनिट के वे पहले ऐसे दो इंसान थे जो आखिरी सड़क के अंतिम छोर पर सबसे पहले पहुंचे थे, शंकर और सुलेमान। सुलेमान लाल कुर्ता और नीला तहमद पहने हुए था। शंकर गैलिस की काली पतलून में था। ट्रक जल जाने के बाद उसके पास कोई विकल्प नहीं बचा था। पहले तो उन्होंने पीछे आने वाली गाड़ियों का इंतजार किया। करीब एक घंटा सड़क किनारे बैठे रहे। अपना कुछ जरूरी सामान उन्होंने जलने से बचा लिया था। एक एक बैग उनके पास था, जिनमें उनके कपड़े, टूथब्रश, तौलिया, साबुन था। शंकर के बैग में सिगरेट के पैकेट और एक गांजे का पाउडर भी था। इसके अलावा उसे जमा खर्च की डायरी भी थी। वो बैठे बैठे ऊँघने लगे और एक दूसरे से उनके सिर टकराने लगे। जब नशा थोड़ा ढीला हुआ था तो सुलेमान ने पटपटाकर आंखें खोली। चांद ढलान पर था। कभी कभी बादलों में भी सरक जाता था। तारे टिमटिमा रहे थे। झिंगरों की सीटियों की आवाज कानों में पड़ रही थी। दूर दूर तक वीराना ही वीराना था। शंकर बैठे बैठे सुलेमान की गोद में लुढ़क गया। सुलेमान अपने जले हुए ट्रक को देख रहा था। चल उठ, अब कुछ नहीं बचा। सुलेमान ने शंकर का सिर अपनी गोद से उठाया।
हम कहाँ हैं? शंकर आंखें मल कर बड़बड़ाया। नरक में नहीं है, इबे जिंदा हैंगे, सुलेमान ने जवाब दिया। यूं बोना अगर दोबारा दिखाई दिया तो इसकी नाट तोड़ दूंगा मैं। आग उसी साले ने लगाई। वो ट्रक के नीचे घुसा था। उसने किसी तरह फ्यूल टैंक तोड़कर उसमें अपनी लालटेन घुसेड़ दी होगी। पर अब क्या करें? मरता क्या ना करे और करवा क्या ना करे। शंकर उठ खड़ा हुआ। बैग संभाल अपना, सुलेमान ने अपना बैग भी कंधे पर लटकाए हुए कहा। शंकर ने भी बैग लटका लिया। दोनों पैदल पैदल उस दिशा में बढ़ गए जिधर वो जा रहे थे। शायद हम मंजिल के करीब हैं, शंकर बोला। मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि जो गाड़ियां हमारे पीछे आ रही थी वो क्यों नहीं आई, सुलेमान बोला। क्या पता उनके साथ भी ऐसा ही कोई हादसा हो गया हो जैसा हमारे साथ हुआ है। मुझे भी यही लग रहा है, सुलेमान बोला। इस बोने ने बैरियर खोल के हमें फंसा दिया। अगर बैरियर ना खोलता तो हम वहीं रुके रहते। यूं हादसा तो नहीं होता, मेरा ट्रक तो नहीं खाक होता। पर छोड़ूंगा नहीं बेटा, अब तुझे मैं छोड़ूंगा नहीं। सुलेमान, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम किसी गलत सड़क पर मुड़ गए और ये सड़क पतली घाटी की तरफ ना जाकर कहीं और जाती हो? मुझे भी यूं ही लागे है, पर जब मसलों में सिर दिया तो ओखली से काहे घबराना। अबे उल्टा मत बोल। क्या उल्टा बोला? अबे ओखली में सिर दिया तो मुसलों से क्या घबराना, ये है सही मुहावरा। तेल लेने गया तेरा सही मुहावरा। ये सोच कि अगर हम पतली घाटी ना पहुंचे तो कहां पहुंचेंगे। मेरा बाप ज्योतिषी नहीं था, शंकर बोला। इसी तरह की बातें करते पैदल पैदल सड़क नापते हुए दोनों आखिरी सड़क के आखिरी छोर पर पहुंचे। एक गेट आया जिस पर लिखा था विक्रमगढ़। गेट के नीचे एक चबूतरा बना था और पीछे कुछ घर नजर आ रहे थे, जहां वो विक्रमगढ़ के चबूतरे पर बैठ गए। फिर उन्हें नींद आ गई। दोनों वहीं लुढ़क गए। टीकमगढ़ पुलिस स्टेशन का एसएचओ देवेंद्र पांडे एक दबंग दिलेर ऑफिसर था। जब से वो टीकमगढ़ में पोस्टेड हुआ था तब से टीकमगढ़ में नाम मात्र के अपराध होते थे। ये देवेंद्र पांडे के काम करने का स्टाइल था। जब भी वो किसी पुलिस स्टेशन का चार्ज संभालता तो इलाके के जराइम पेशा लोगों की सूची मांगता था और फिर एनकाउंटर की बाढ़ सी आ जाती थी। कुछ मारे जाते, कुछ भाग जाते, पूरा इलाका जराइम से पाक साफ हो जाता था। टीकमगढ़ कोई बड़ा कस्बा नहीं था, इसलिए वहां एक ही पुलिस स्टेशन था जिसे कोतवाली कहा जाता था। ये इलाका रामगढ़ की सीमा में आता था। रामगढ़ जिला था। पुलिस कमिश्नर, एसएसपी वगैरह बड़े ऑफिसर रामगढ़ में थे। कमिश्नर ने एसएसपी को फोन किया कि कोई फिल्मी यूनिट रास्ता भटक कर आखिरी सड़क वाले क्षेत्र में एंटर हो गई है, वो वर्जित क्षेत्र में फंस सकती है, लिहाजा तुरंत फोर्स भेजकर उनकी मदद की जाए।
रामगढ़ के कंट्रोल रूम से देवेंद्र पांडे से संपर्क किया। नतीजतन दो पुलिस गाड़ियां मौके पर पहुंच गई थी, लेकिन ये गाड़ियां दोपहर एक बजे तक वहां पहुंची थी। उसकी वजह ये थी कि पांडे जी पहले से वांटेड कुछ मुजरिमों की तलाश में किसी दूसरी लोकेशन पर बिजी थे। दोनों गाड़ियां आगे पीछे बैरियर के सामने रुक गई। बैरियर अब भी बंद था। उस पर बोर्ड लटक रहा था, आखिरी सड़क। पांडे अपनी गाड़ी से उतरा। पिछली गाड़ी से भी जवान उतरे। पांडे के साथ दो सब इंस्पेक्टर मार्च करते हुए बैरियर के पास आ गए। पांडे ने इधर उधर देखा, फिर उसकी निगाह एक इंसानी जिस्म पर फोकस हो गई। ये जिस्म बैरियर से दूसरी तरफ सड़क पर औंधे मुंह पड़ा था। फिर पांडे की निगाह पैन हुई और कैबिन की तरफ घूम गई। कैबिन पर ताला पड़ा था। पांडे ने आगे बढ़कर बैरियर को चेक किया, फिर बैरियर पर चढ़ गया और दूसरी तरफ उतर गया। वो औंधे मुंह पड़े इंसान के पास पहुंचा। पहली ही नजर में वो समझ गया था कि वो इंसान जिंदा नहीं है। उसके आसपास खून फैला हुआ था। तब तक एक सब इंस्पेक्टर बैरियर के दूसरी साइड से पथरीले रास्ते पर चलता दूसरी तरफ पांडे के पास आ गया। इसे सीधा करो जसवंत, पांडे बोला। जसवंत ने लाश को पलटा। वो गुलशन था। उसका सीना बीच से किसी धारदार हथियार से चीर दिया गया था। उसकी आंतें बाहर निकल रही थी। सीने के ऊपरी भाग काफी फटा हुआ था और कलेजे का एक हिस्सा मौजूद था। किसी ने उसका कलेजा काट कर निकाल लिया था। वेरी डेंजरस मर्डर, पांडे बड़बड़ाया। ये मर्डर नहीं है सर, जसवंत ने कांपते स्वर में कहा। फिर क्या है? किसी जंगली जानवर का काम लगता है, जसवंत ने जवाब दिया। पांडे लाश पर झुक गया। इसकी तलाशी लो। सब इंस्पेक्टर ने उसकी तलाशी ली। तलाशी में उसकी आईडी, मोबाइल फोन और एक वॉलेट बरामद हुआ। वॉलेट में दो दो हजार के दस नोट पड़े थे। एक पांच सौ का नोट भी था। उसका ड्राइविंग लाइसेंस भी था। इसका नाम गुलशन कुमार था। सब इंस्पेक्टर ने फोटो से उसकी शक्ल मैच करते हुए कहा, किसी तरह बैरियर खोलने का प्रबंध करो, चाहे इसे तोड़ना ही क्यों ना पड़े, और एम्बुलेंस को फोन कर दो। बैरियर पर लटका ताला तोड़ दिया गया। बैरियर खोल दिया गया। कैबिन का ताला भी खोलो, पांडे बोला। तभी एक दीवान पांडे के पास आया। एक बात कहूं सर? हाँ कहो। बेहतर यही होगा कि हम यहीं से वापस लौट जाएं, लाश को यहीं पड़े रहने दें।
तुम जैसे लोगों की वजह से ही पुलिस महकमे की नाक कटती है, पांडे ने नागवार स्वर में कहा। पासवान ठीक कह रहा है सर, जसवंत ने दबी जबान में कहा। वजह क्या है? ये सड़क एक गांव में जाकर खत्म होती है। सुना है कि ये गांव भूत प्रेतों का गांव है। मैंने भी सुना है, पांडे ने कहा, लेकिन पुलिस वाले से बड़ा कोई भूत प्रेत नहीं होता। फिलहाल इसकी लाश कैबिन में डाल दो, उसका ताला भी तोड़ दो। हमें तहकीकात के लिए इसी आखिरी सड़क पर आगे बढ़ना है। एम्बुलेंस लाश ले जाएगी। मार्क करो यहाँ जहां लाश पड़ी है और इसका फोटो लो। किसी में हिम्मत नहीं थी जो पांडे का ऑर्डर मानने से इनकार कर देता। कैबिन का ताला भी तोड़ दिया गया। लाश के फोटो उतारे गए। निशान लगाकर लाश कैबिन में डाल दी। एक सिपाही यहां तैनात रहेगा, पांडे ने कहा। एक सिपाही की ड्यूटी वहां लगा दी गई। शेष सभी पुलिस वाले दोनों गाड़ियों में सवार होकर सड़क पर बढ़ चले। पुलिस की गाड़ियां आखिरी सड़क पर बढ़ती हुई ठीक उस जगह पर रुकी जहां एक ऑडी कार एक बड़े वृक्ष के नीचे पिचकी हुई थी। देखो, उसमें कोई लाश तो नहीं पड़ी, पांडे बोला। सब इंस्पेक्टर जसवंत ने गाड़ी से उतरकर उस गाड़ी को चेक किया और गाड़ी का पूरा मुआयना करके वापस लौट आया। कोई नहीं है सर, जसवंत बोला। दोनों पुलिस गाड़ियां आगे बढ़ गई। फिर एक जगह उन्हें फिर रुकना पड़ा। यहाँ पर दो वैनिटी गाड़ियां खाई में उल्टी पड़ी दिखाई दे रही थी और एक बीएमडब्ल्यू चट्टान के नीचे पिचकी हुई थी। अब सब नीचे उतर गए। थोड़ी दूर नीचे एक और गाड़ी खड़ी थी जिसके सामने एक पेड़ गिरा हुआ था। दूरबीन दो, पांडे ने जसवंत से कहा। जसवंत गाड़ी में रखी दूरबीन उठा लाया। सड़क के किनारे खड़े होकर पांडे ने दूरबीन से नीचे गहरी खाई में देखा। वैनिटी तो नजर आ रही थी, पर इंसान का कोई वजूद नहीं था। दोनों वैनिटी उल्टी पड़ी थी। मुमकिन है वे लोग उन दोनों वैनिटी में फंसे हों। सूचना मिली कि बीएमडब्ल्यू में कोई नहीं है। पुलिस वालों के चेहरों पर हवाइयां उड़ रही थीं। सबको मालूम था कि आखिरी सड़क पर जाने वाला जिंदा वापस नहीं लौटता। जरा रामगढ़ कंट्रोल रूम को फोन लगाकर पूछो कि इस यूनिट में कुल कितने आदमी हैं जो रास्ता भटक कर इस तरफ आ गए। जसवंत ने अपने मोबाइल फोन से रामगढ़ कंट्रोल रूम का फोन नंबर पंच किया, लेकिन फोन कॉल नहीं लगी। दो तीन बार कोशिश के बावजूद भी कॉल नहीं लगा। फोन नहीं मिल रहा, जसवंत बोला। वायरलेस सेट से बात करो, पांडे ने सपाट स्वर में कहा।
जसवंत ने वायरलेस सेट से ट्राई किया, परंतु वो भी ठप पड़ा था। उसने ये सूचना पांडे को दी। अजीब बात है, हमारी वायरलेस फ्रीक्वेंसी को कौन ब्लॉक कर सकता है? इम्पॉसिबल। फिर मर्सिडीज को भी तलाश किया गया। दोनों गाड़ियां तबाह हो चुकी थी। दीवान कुछ कहना चाहता था, पर फिर चुप हो गया। कुछ देर तक पांडे कुछ सोचता रहा। चलो वापस, अंत में उसने फैसला किया। यहां से गाड़ियां निकालना वन विभाग का काम है। रेस्क्यू रेस्क्यू ऑपरेशन होगा। रास्ते में पांडे ने जसवंत से अटपटा सवाल किया, क्या तुम भूत प्रेतों पर यकीन करते हो? सबूत हमारे सामने है सर, जसवंत ने जवाब दिया। मैं तो चाहता था हम उसी जगह से वापस लौट जाएं जहां पहली बार कार देखी थी। क्या पता हमारे साथ भी कोई हादसा हो जाता। पांडे ने कोई जवाब नहीं दिया। एम्बुलेंस आ गई। शव उसमें डाल दिया गया। टीकमगढ़ कोतवाली पहुंचकर उसने अपनी रिपोर्ट रामगढ़ के हेडक्वार्टर को भेज दी। गुलशन का शव पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया था। उन्हें केवल एक ही लाश मिली थी। जब वो जागे तो सुबह हो चुकी थी। पहले सुलेमान की आंख खुली, फिर उसने शंकर को जगाया। कुछ चीलें उन पर उड़ ऊपर उड़ रही थी, जो उन्हें मुर्दा समझकर नीचे उतरने की तैयारी में थी। कुछ गिद्ध पेड़ों की शाख पर बैठे इशारों इशारों में एक दूसरे को कुछ बता रहे थे। शंकर थोड़ी देर तक आंखें मलता रहा, फिर इधर उधर देखने लगा। हम कहाँ आ गए? शंकर ने सुलेमान से पूछा। विक्रमगढ़, सुलेमान ने जवाब दिया। विक्रमगढ़, ये कौन सी जगह है? ये वो जगह है जहां पर खुदा नहीं, सुलेमान ने शायराना अंदाज में कहा। खुदा होता तो हमारा ट्रक नहीं जलता, सुलेमान रोने लगा। अब रो मत, मैं नया ट्रक खरीद खरीदवा दूंगा। चुप साले, चरसी यार किसके, दम लगाए और खिसके। अरे हम विक्रमगढ़ कैसे पहुंच गए? हमें एक पतली घाटी जाना था। सुलेमान थोड़ी देर रोता रहा, फिर उसने अपने आंसू दाएं हाथ की आस्तीन से पोंछे। एक बार वो बोना मुझे नजर आ जाए, बस एक बार। सुन तो, शंकर ने सुलेमान का कंधा थपथपाया। सुन रहा हूं, सुलेमान ने भर्राए स्वर में कहा। इधर कुछ मकान दिख रहे हैं, वही तो विक्रमगढ़ है। चल चलते हैं, वहां हमें मदद मिल जाएगी। दोनों उठ खड़े हुए। सड़क का अंतिम छोर लोहे के एक बड़े गेट पर जाकर समाप्त हो गया। गेट के दाएं बाएं दो कच्ची सड़कें मुड़ गई थी, पर वो जिस तरह लोहे के विशाल गेट पर पहुंचे वो एक हवेली का गेट था। हवेली के चारों तरफ बुलंद चार दीवारी थी। गेट खुला हुआ था, पर कोई इंसान नजर नहीं आ रहा था।
सुलेमान ने गेट बजाया। क्या कोई है? उसने जोर से आवाज दी। आवाज इको होकर वापस लौट आई, पर जवाब नहीं मिला। जब उन्हें कुछ भी जवाब नहीं मिला तो दोनों गेट में दाखिल हो गए। गेट से कंक्रीट की सड़क आगे गई थी, जो इमारत के मेन गेट तक गई थी। इस सड़क के दोनों तरफ खरपतवार, झाड़ झंखाड़ और जंगली घास उगी हुई थी। कुछ सूखे वृक्षों के ठूंठ भी नजर आ रहे थे। हवेली चारों तरफ से चार दीवारी से घिरी हुई थी। चार दीवारी खासी बुलंद थी, जैसे आमतौर पर पुराने जमाने के किलों की होती है। दोनों कंक्रीट की सड़क पर आगे बढ़ते हुए हवेली के मुख्य द्वार तक पहुंच गए। बड़ा दरवाजा जिसका रंग रोगन फीका पड़ गया था और उस पर धूल जमी थी, वो खुला हुआ था। उस पर कोई ताला नहीं था। सुलेमान ने भारी दरवाजा धकेला तो दरवाजा चढ़-मर करता हुआ खुल गया। ऐसा लगता था जैसे वो काफी अरसे बाद खोला गया हो। दोनों धीरे धीरे हवेली में दाखिल हो गए। एक गलियारे से गुजरकर वो हॉल नुमा कमरे में पहुंचे जिसमें फर्नीचर थी। कालीन शानदार था, लेकिन उस पर धूल जमी हुई थी। अब वो दोनों हवेली का मुआयना करने लगे। कई जगह जाले पड़े थे। सुलेमान और शंकर हवेली के ग्राउंड फ्लोर पर थे और वो एक दरवाजा चेक कर रहे थे। ऐसा लगता था जैसे बरसों से उस हवेली में कोई नहीं रहता, वरना कालीन पर धूल नहीं जमी होती और जाले भी नहीं पड़े होते। हॉल एक ड्राइंग रूम जैसा था। बराबर बराबर दो दरवाजे थे। एक को सुलेमान ने खोला, दूसरे को शंकर ने। शंकर एक बड़े किचन में आ गया जहां गैस सिलेंडर और खाना पकाने के बर्तन, चूल्हा वगैरह रखे थे। उन पर भी धूल जमी हुई थी। सुलेमान ने जो दरवाजा खोला वो एक बड़ा बाथरूम था। उसने टोटी जलाई और पानी आ गया। नलके के पानी से उसने मुंह पर छपाके मारे और प्यास भी बुझाई। शंकर किचन से निकलकर एक राहदारी में बढ़ने लगा। सुलेमान भी पीछे पीछे आ गया। राहदारी में सबसे पहले एक कमरे का दरवाजा नजर आया। उस पर ताला पड़ा हुआ था। उसके बाद एक बड़ा स्टोर रूम था जिसमें कुछ सामान बोरों और संदूकों में बंद पड़ा था। अगला दरवाजा अंदर से बंद था। शंकर की हार्ट बीट बढ़ गई। उसने दरवाजे पर हाथ रखा। दरवाजा अंदर से बंद था। वो सुलेमान के आने का इंतजार कर रहा था। सुलेमान भी वहां पहुंच गया। सुलेमान ने कुछ पूछना चाहा तो शंकर ने उसे खामोश रहने का इशारा किया। फिर उन्होंने अपने बैग एक जगह रख दिए। अंदर कोई है, वो फुसफुसाकर बोला। कहीं वही बोना तो नहीं? सुलेमान के नथुने फड़कने लगे। अबे तू डर क्यों रहा है? जो भी होगा देख लेंगे, क्या पता हवेली का मालिक हो। सुलेमान ने दरवाजा नॉक कर दिया। क्या कोई है? उसने पूछा। दरवाजा खोलो।
थोड़ी देर में अंदर से आहट सुनाई दी। सुलेमान ने दरवाजे से कान लगा दिए। आहट दरवाजे की तरफ आ रही थी। दरवाजा खुला तो सामने पायल खड़ी झूम रही थी। वो या तो नींद की झोंक में थी या नशे में। सुलेमान उसे देखकर उछल पड़ा। शंकर की आंखें चौड़ी हो गई। क्या है सुलेमान, सोने दे। इतना कहकर पायल ने दरवाजा बंद कर दिया। लेकिन सुलेमान ने देख लिया था कि अंदर बेड पर विलाशा भी लेटी है। ये तो साला खोदी चूहिया निकला पहाड़, सुलेमान बोला। अबे खोदी चूहिया निकला पहाड़ नहीं, खोदा पहाड़ निकली चूहिया। अबे मुहावरा ठीक से बोला कर। चूहिया दो दो, मुहावरा गया तेल लेने। ये ससुरी हमसे पहले यहां कैसे पहुंच गई? पूछ ले, शंकर ने कहा। अबे नहीं यार, हीरोइन है अंदर, बिगड़ गई तो मेरी शामत आ जाएगी। चल आगे देखते हैं। या इल्लाही, ये माजरा क्या है? साला माजरा है भी तो इल्लाही कहाँ है? दूसरा दरवाजा अंदर से बंद नहीं था। शंकर ने धीरे से दरवाजा खोला तो हंस पड़ा। अबे यहाँ तो अपने ही यूनिट के लोग सो रहे हैं। खन्ना साहब और विपुल भाई खर्राटे ले रहे हैं। ये तो कमाल हो गया, ये तो हमसे पीछे थे। यही तो सोचने वाली बात है, ये यहाँ पहले कैसे पहुंच गई? मतलब ये हुआ कि सगली यूनिट आ ली यहाँ से। सबको एक साथ जगाता हूं, शंकर तीसरे दरवाजे के पास पहुंचकर बोला। उसने जेब से सीटी निकाली। ये सीटी एक डोरी से बंधी हुई थी। दरवाजे के पास खड़े होकर उसने सीटी बजानी शुरू कर दी। अभी वो तीसरी ही सीटी बजा पाया था कि दरवाजा खुला और एक हाथ बाहर आया। फिर शंकर के गाल पर एक जोरदार थप्पड़ पड़ा। शंकर कलाबाजी खाकर सुलेमान के कदमों में जा गिरा। शंकर की आंखें चौड़ी हो गई। वो नजरें उठाकर सामने देखने लगा। सामने आखिरी सड़क का हीरो मधुर खड़ा था। उसके जिस्म पर इस समय केवल अंडरवियर था। क्यों मारा सर? शंकर ने हकलाकर पूछा। हम लोग थके हारे यहां आकर सोए हैं और तू सीटी बजा बजा कर हमारी नींद में खलल डाल रहा है, मधुर गुर्राया। अबे हमने तो तुम दोनों की नींद में खलल नहीं डाला। पत्थर के गेट वाले चबूतरे पर सो रहे थे ना तुम दोनों? हाँ जी हाँ जी, सुलेमान ने सिर हिलाया। हमने तो तुम दोनों को नहीं जगाया। अब इससे पूछ, ये सीटी क्यों बजा रहा है? अभी इसका एक भैया भी है, वो भी सीटी बाज है। अगर वो मुझे दिख गया तो। उसने मेरे ट्रक में आग लगा दी थी सर जी। देखा था हमने, मधुर बोला। सड़क पर जल रहा खड़ा है, मधुर ने कहा। अब जाओ यहां से, तुम भी कोई अभी भी कोई कमरा तलाश करके सो जाओ। यहाँ ऊपरी मंजिल में कमरे ही कमरे हैं। इतना कहकर मधुर ने दरवाजा बंद कर दिया।
सुलेमान और शंकर ने फिर किसी का दरवाजा नहीं खटखटाया। अलबत्ता वो पूरी हवेली का निरीक्षण कर आई। हवेली दो मंजिला थी और पुरानी तर्ज बनी थी। छतें ऊंची थी, ऊपर एक गुंबद जैसी गुमटी भी थी जिस पर छत का दरवाजा था। छत में एक चबूतरे पर पानी की बड़ी टंकी भी लगी हुई थी। प्रत्येक फ्लोर पर तीन तीन बेडरूम और एक एक ड्राइंग रूम था, लेकिन ऊपर के फ्लोर के ड्राइंग रूम ग्राउंड फ्लोर के ड्राइंग रूम से छोटे थे। प्रत्येक फ्लोर पर किचन और फ्लोर भी थे। बिजली के स्विच बोर्ड भी थे। सुलेमान ने एक स्विच ऑन किया, लेकिन वो नहीं जला। इस तरह कहीं से भी बिजली की लाइन नहीं आ रही है। दूर दूर तक कहीं भी बिजली के तार नहीं दिख रहे। सुलेमान बोला, फिर ये बल्ब और स्विच बोर्ड का यहाँ क्या काम है? अबे घन चक्कर, हवेली में जनरेटर होगा। सुलेमान छत की दीवार से लगी एक मोटर पर झुक गया। मेरे को नहीं लगता ये मोटर पानी ऊपर टंकी में चढ़ाने के लिए लगी है। शंकर ने कोई जवाब नहीं दिया। वो छत की मुंडेर से गांव देख रहा था। छत काफी बड़ी थी और चार फुट की चार दीवारी से घिरी हुई थी। सुलेमान छत का पूरा राउंड लगाकर शंकर के पास आकर खड़ा हो गया। गांव में कोई दिख नहीं रहा, सुलेमान बोला। अरे देख तो, उधर बरगद के पेड़ के नीचे कोई बैठा है, दिखा क्या? अबे वो मूर्ति है शंकर भगवान की, शंकर बोला। तू भगवान कब से हो गया? एक काम करते हैं, गांव का चक्कर लगाकर आते हैं, तब तक ये लोग भी आ जाएंगे। ऊपर देख, खेत है, सीधी नुमा खेत, और एक सोता भी दिख रहा। ससुरे कहीं डोर ढोर डार भी नहीं दिख रहे। चीले और गिद्ध पेड़ों पर बैठे दिख रहे हैं। आ, शंकर गुमटी की ओर बढ़ गया। दोनों ग्राउंड फ्लोर पर आए, फिर हवेली से बाहर निकल गए। लोहे का गेट पार करके वो एक कच्ची सड़क पर बढ़ने लगे। ये गांव की तरफ जा रही थी। हवेली की चार दीवारी खासी ऊंची थी। वो पुराने जमाने की किले जैसी दीवार थी, पच्चीस तीस फुट ऊंची। उस पर लाल रंग पुता हुआ था। कच्ची सड़क चार दीवारी के साथ साथ सटी हुई थी। आसपास कुछ टूटे फूटे खंडर नुमा घर नजर आए। सुलेमान ने आगे बढ़कर एक घर का दरवाजा खोला। दरवाजा टूटकर उसके ऊपर ही आ गिरा। अबे छेड़छाड़ मत कर, शंकर ने कहा। बस देखना है, करना कुछ नहीं। पर देखना क्या है, तने गांव के मकान नहीं देखे क्या? अबे देखना यह है कि यहां कौन कोई रहता है या नहीं।
बावली के, जब हवेली में ही कोई नहीं रहता तो इस गांव में क्या तेरा फूफा रहता होगा? कोई होता तो इबलो सामने नहीं आ जाता। चल वापस, खाने पीने का इंतजाम करें। दोनों हवेली में आ गए। यार एक आइडिया आ रहा है, शंकर बोला। क्या? जब यहाँ कोई रहता ही नहीं तो हवेली सहित सारे गांव पर कब्जा कर लें। इसे शूटिंग के लोकेशन के लिए किराए पर दिया करेंगे। भूल गया क्या रात को क्या हुआ और इनकी गाड़ियां कहाँ हैं? वे तो कहीं नजर नहीं आई, न मर्सिडीज, न बीएमडब्ल्यू, न वैनिटी। वो भी हमारी तरह पैदल पैदल चलकर आए होंगे। इसका मतलब उनकी गाड़ियों के साथ भी कोई हादसा हुआ, सुलेमान ने अनुमान लगाया। जब वो हवेली के ड्राइंग रूम में पहुंचे तो जितेश किचन के दरवाजे से बाहर निकला। उसने एक स्टील का गिलास पकड़ा हुआ था, पर शंकर उसे देखकर ठिठक गया। इस तरफ क्या देख रहा है? जितेश बोला। तुम दोनों बाहर गेट वाले चबूतरे पर सो रहे थे ना? हाँ, शंकर बोला। और रास्ते में तुम्हारा जला हुआ ट्रक खड़ा है। अरे वो तो ठीक है, पर तुम्हारी गाड़ियां कहाँ गई? जितेश ने सारांश में सारा वृतांत सुनाने के बाद कहा, चाय पियोगे क्या? क्या चाय का सामान है वहां? शंकर ने पूछा। हाँ, पाउडर वाला दूध भी है। मैं चाय बनाकर पी रहा हूं। उसके बाद लंच की तैयारी करेंगे। यहाँ स्टोर में बहुत सा खाने पीने का सामान पड़ा है, आटा, दाल, चावल सब कुछ, और कुछ मोमबत्तियों का भी स्टॉक है। दो लालटेन भी है, केरोसिन की केन भी है। मैं पहले चाय बनाता हूँ। तभी पायल अपने कमरे से निकलकर अंगड़ाई लेती अब ड्राइंग रूम में आ गई। गुड मॉर्निंग, उसने कहा। गुड मॉर्निंग डियर। चाय मैं बनाती हूँ, आप लोग दूसरे लोगों को जगा दो। पायल किचन की तरफ बढ़ गई। शंकर उसके पीछे पीछे किचन में आ गया। वो किचन में रखा सामान चेक करने लगा। एक कनस्तन में आटा था, एक अचार का मर्तबान भी था, घी तेल सब कुछ मौजूद था। सारा सामान चेक करने के बाद वो चूल्हे की तरफ पलटा। एक काम करते हैं, चाय के साथ नाश्ता भी तैयार कर लेते हैं, शंकर ने कहा। सब लोग रात से ही भूखे होंगे। हाँ, मैं भी यही सोच रही थी। तुम बाहर सफाई करवाओ, यहाँ का काम मैं संभाल लूंगी। ठीक है, शंकर बाहर आ गया। तब तक मधुर भी नहा धोकर ट्रैक सूट पहने ड्राइंग रूम में आ गया था। शंकर दूसरे लोगों को जगाने के लिए फर्स्ट फ्लोर पर पहुंच गया। उसने बारी बारी सब दरवाजे खुलवा दिए। सब लोग नहा धोकर ड्राइंग रूम में आ जाओ, शंकर बोला, नाश्ता तैयार हो रहा है।
फर्स्ट फ्लोर पर भुवन डैनी, डॉक्टर बासु, हरीश पाठक अलग अलग कमरों में मौजूद थे। सेकेंड फ्लोर डायरेक्टर अब्बास के बेडरूम का दरवाजा खुला था। अब्बास उस वक्त बाथरूम में था। अगले दरवाजे को नॉक किया तो चोटी वाला की आवाज सुनाई दी। जय बजरंग बली की, आ जाओ, दरवाजा खुला है। शंकर अंदर गया तो चोटी वाला फर्श पर बैठा योगा की एक्सरसाइज कर रहा था। बाथरूम में शॉवर चलने की आवाज आ रही थी। शंकर ने बाथरूम की तरफ देखा। आ गए तुम दोनों भी? चोटी वाला बोला। जोसेफ नहा रहा है। मैं स्नान कर चुका। ड्राइंग रूम में आ जाओ, नाश्ता तैयार हो रहा है। अब्बास साहब को भी लेते आना। इतना कहकर शंकर वापस चला गया। सभी जाग चुके थे। उसने नाश्ते की सीटी बजा दी। नाश्ता तैयार है। वो सीटी बजाता नीचे उतरने लगा। नीचे जितेश और सुलेमान सफाई में लगे हुए थे। मधुर किचन में जाकर अपने लिए चाय बना रहा था। पायल परांठे सेक रही थी। विलाशा अपने बेडरूम के वॉशरूम में थी। शंकर ग्राउंड फ्लोर पर आ गया। वो पायल का हाथ बटाने लगा। मधुर चाय लेकर बाहर ड्राइंग रूम में बैठ गया। ड्राइंग रूम में दो बड़े सोफे और चार कुर्सियां पड़ी थी। उनकी सफाई कर दी गई थी। वहां कोई सेंट्रल टेबल नहीं थी। किचन में शंकर ने सीटें निकाल ली। एक रैक में स्टील की थालियां, चम्मच इत्यादि सामान पड़ा था। जिसे अचार देना हो दे देना, मैं तो नहीं खाती, पायल बोली। शंकर दो प्लेटों के नाश्ता लगाकर किचन से बाहर निकला। उसने इधर उधर देखा, फिर बोला, क्या ये मुनासिब होगा सर कि सब लोग कालीन पर बैठ जाएं? उसकी जरूरत क्या है, सब अपनी प्लेटें लेकर अपने रूम में चले जाएं, मधुर बोला और उसने शंकर से एक प्लेट ली और अपने रूम की तरफ चला गया। उसकी देखा देखी सबने वैसा ही किया, लेकिन खन्ना और अब्बास वहां बैठे थे। अरे शंकर, अचानक सुलेमान बोला, दो आदमी नजर नहीं आए, जोसेफ और चोटी वाला। पर मैं उन्हें इन्फॉर्म कर आया था। देख के आ, कहीं फिर से सो गए हों, मैं सर्व करता हूं, साथ में जितेश भी है। शंकर ऊपर की घुमावदार सीढ़ियां चढ़ने लगा। वो सेकंड फ्लोर पर पहुंचा। चोटी वाला के कमरे का दरवाजा तो खुला था, पर वो दोनों कमरे में नदारत थे। शंकर को छत की तरफ से कुछ आवाजें सुनाई दी। वो छत के लिए सीढ़ियां चढ़ने लगा। चोटी वाला ने जोरदार नारा लगाया, नाड़ फेरे नरसिंह, बल तोड़े हनुमान। बाकी का मंत्र जोसेफ ने पूरा किया। चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। चोटी वाला की निगाहें गांव का निरीक्षण कर रही थी। चोटी वाला को एक टूटा फूटा मंदिर भी दिखाई दिया। हर तरफ वीराना ही वीराना था। जोसेफ उसके ठीक दाएं बाजू में पड़ा था। वो भी गांव की तरफ ही देख रहा था। बलि के बकरों को पहले खूब खिलाया पिलाया जाता है। चोटी वाला का स्वर खोया खोया सा था। वो छत पर खड़ा था। क्या बात है? जोसेफ ने कहा, क्या सोच रहे हो?
जोसेफ, ये गांव देख रहे हो? मुझे याद आ रहा है, मैंने किस अखबार या टीवी न्यूज में ऐसे गांव का जिक्र देखा है। गांव का नाम तो याद नहीं आ रहा, पर इतना जरूर याद है कि एक गांव जो अब गैर आबाद है, एक महामारी गांव में फैली थी और सब लोग मारे गए। फिर उस गांव में भूत प्रेतों का बसेरा हो गया। उस गांव में कोई नहीं आता, जो आता है वो लौटकर जिंदा नहीं जाता। अगर ऐसा है तो जिन लोगों ने गांव की रिपोर्टिंग की वे लोग जिंदा वापस कैसे लौट गए? जोसेफ का सवाल था। क्या बच्चों जैसी बातें कर रहे हो? आज ऐसे ऐसे कैमरे हैं जो मीलों दूर से तस्वीरें उतार सकते हैं। तुम कहना क्या चाहते हो? यही वो गांव है जिसकी न्यूज मैंने देखी थी। उसमें ऐसे ही किसी हवेली का जिक्र था। एक मिनट, मुझे याद करने दो। चोटी वाला एक जगह आलती पालती मारकर ध्यान मुद्रा में बैठ गया। थोड़ी देर बाद उसने आंखें खोली। नहीं, ध्यान में नहीं आ रहा है, पर हवेली का जिक्र जरूर था। चोटी वाला ये कहते हुए उठ खड़ा हुआ। जोसेफ भी गांव देखने लगा। हर तरफ अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था। हवा में खनक थी जो शीतलता लिए बह रही थी। गर्मी का मौसम था, लेकिन वहां लेश मात्र भी गर्मी नहीं थी। सवाल ये है कि हम पतली घाटी क्यों नहीं पहुंच पाए, जोसेफ बड़बड़ाया। दूसरा सवाल ये है कि हम इस सड़क पर कैसे आ गए। ये आवाज शंकर की थी। जोसेफ ने पलट कर देखा। और सवाल ये भी है कि खतरनाक बौना कौन है जिसने बैरियर खोला था और उसी ने हमारा ट्रक रोका था। क्या नाश्ता तैयार हो गया? चोटी वाला ने पूछा। हाँ, तैयार हो गया, शंकर ने जवाब दिया। तो चलो नीचे चलते हैं। सवालों में उलझने से कोई फायदा नहीं। अब आ ही गए हैं तो सवालों के जवाब भी मिलेंगे, चोटी वाला रहस्यमय अंदाज में बोला। सब लोग नाश्ता लेकर अपने अपने कमरों में चले गए। अलबत्ता खन्ना और अब्बास बैठक वाले हॉल में बैठे थे। शायद हम रास्ता भटक कर इस गांव में आ गए, अब्बास कह रहा था। हम लोकेशन पर नहीं पहुंच पाए और किसी को फोन भी नहीं कर सकते, खन्ना ने कहा। लेकिन वे लोग जरूर कुछ ना कुछ करेंगे और हमें तलाश कर लेंगे। अब्बास का इशारा लोकेशन पर मौजूद टीम की तरफ था। मैंने सुना है कि हम किसी गैर आबादी वाले गांव में आ गए हैं। सही सुना है, खन्ना ने जवाब दिया। क्यों ना हम किसी आदमी को भेजकर वैनिटी वाले को भी यहीं बुला लें। बेहतर तो ये होगा कि हम सभी वैनिटी तक पहुंच जाएं। सब लोग दोनों वैनिटी में बैठकर पास जा सकते हैं, खन्ना बोला। सबकी सलाह ले लेते हैं, अब्बास ने पूछा।
उसकी क्या जरूरत है? प्रोड्यूसर मैं हूँ, सब सबका पर डे चढ़ रहा है, पैकेज वालों का पेमेंट भी मुझे ही करना है, इसलिए जिधर हकूंगा उधर ही चलेंगे। और फिर you are the captain of the ship. बात तो ठीक है, ये जगह देखने में ही मनहूस लग रही है, अब्बास ने कहा। छोड़ो भी अब्बास, अब यहाँ घर तो बसाना नहीं है। खन्ना उठ खड़ा हुआ। मैं प्रोडक्शन वाले से बात करता हूँ। खन्ना शंकर के पास चला गया जो किचन में था। दोपहर का लंच क्या बनाए? शंकर बराबर में खड़ी पायल से पूछ रहा था। पहले ये बता, तूने कब से सुट्टा नहीं लिया? मेरा स्टॉक खत्म हो गया। दे दूंगा, उसकी फिक्र मत करो। वैसे यहाँ भांग के पौधे भी जंगल में हैं, मुझे उतारनी आती है। तभी खन्ना की एंट्री हुई। शंकर, खन्ना ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, सब लोगों को खबर कर दो कि सब पंद्रह मिनट के भीतर ड्राइंग रूम में आ जाएं। ओके बॉस। और पायल, तुम मेरे साथ आओ। खन्ना वापस मुड़ा। पायल भी उसके पीछे पीछे चल दी। हवेली के ड्राइंग रूम में सब आ चुके थे, केवल विलाशा नहीं आई थी। शंकर ने बताया कि उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। बासु एकदम उठा। मैं देखता हूं। नहीं, अभी इधर ही रुको, पांच मिनट बाद चले जाना। अब्बास ने उसे रोक दिया। खन्ना ने थोड़ा ऊंची आवाज में बात की। हम लोग रास्ता भटक कर गलत दिशा में आ गए हैं। इस गांव में इंसान नुमा कोई चीज दिखाई भी नहीं पड़ती। इस हवेली का मालिक कौन है हमें पता नहीं। यहाँ दीवारों पर ना किसी की तस्वीर है ना कोई रिकॉर्ड जिससे हम अंदाजा लगा सके। Don't disturb time, Abbas ने खन्ना को रोकते हुए कहा। सो गाइस, हमने फैसला किया है कि हम आधे घंटे बाद वापस उसी सड़क पर चल देंगे जिधर से हम आए थे। कोई सवाल नहीं, आप लोग तैयारी कर लो। हमारी गाड़ियां बेशक खराब हो गई हैं, पर हमारे पास दो वैनिटी वैन ठीक ठाक पोजीशन में हैं। हम वहां तक पैदल जाएंगे, फिर वैनिटी में बैठकर लोकेशन तक पहुंचेंगे। That's it. अब आप तैयारी कर लें। किसी ने कोई सवाल नहीं किया। आधे घंटे बाद वे लोग हवेली के मुख्य द्वार से बारी बारी आगे पीछे बाहर निकले। विलाशा को मधुर सहारा दिए था। उसे हैंगओवर भी था और वॉमिटिंग भी हुई थी। डॉक्टर बासु ने उसे दवा दे दी थी। सब लोग कंक्रीट की सड़क पर बढ़ते बढ़ते अचानक रुक गए। हवेली का मेन गेट बंद था। वो लोहे का मजबूत दरवाजा था। गेट किसने बंद किया? अब्बास ने पूछा। किसी ने कोई उत्तर नहीं दिया। थोड़ी देर बाद सुलेमान आगे बढ़कर बोला, क्या पता गेट खुला है, किसी ने ऐसे ही उसके पल्ले भेज दिए हैं।
तो देखकर आ, खन्ना ने कहा। सुलेमान गेट के पास पहुंचा। उसे खोलने की कोशिश की, पर वो इस तरह जाम था कि सूत भर भी नहीं हिलाया जा सकता था। वे लोग अब किसी भी तरीके से बाहर नहीं निकल सकते थे। सुलेमान चार दीवारी की ऊंचाई आंखों से नाप रहा था, पर उस चार दीवारी पर चढ़ने के कोई जुगाड़ समझ नहीं आ रहा था। उसका नहीं, सबके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था और उनका चेहरा जैसे मुरझा गया, जैसे सबके चिराग बुझ गए हों। सुलेमान वापस लौट आया। कुछ गड़बड़ है, खन्ना ने कहा। नाड़ फेरे नरसिंह, बाल तोड़े हनुमान, तभी चोटी वाला चिल्लाया। चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। चोटी वाला ने तेजी के साथ दौड़ लगाई। वो गेट की तरफ भागा जा रहा था। इसे क्या हो गया? अब्बास बड़बड़ाया। वो कल से ही अजीब अजीब हरकतें कर रहा है, डैनी बोला। चोटी वाला लोहे के गेट पर मुक्के बरसाने लगा। उस पार तू, इस पार मैं, खोल दरवाजा नहीं तो भस्म कर दूंगा। नार तोड़े नरसिंह, बल तोड़े हनुमान, चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। चोटी वाला मंत्र फूंकता रहा और गेट पर लात घुसे बरसाता रहा, पर गेट ज्यों का त्यों बंद था। चोटी वाला वहीं गेट के पास बैठ गया। क्या करें? खन्ना सहमे स्वर में बोला। सवाल उसने अब्बास से किया था। तभी विलाशा रोने चिल्लाने लगी। सबने रिएक्ट करके उसकी तरफ देखा। विलाशा को जैसे दौरा पड़ गया था। मधुर, उसे अंदर ले जाओ, खन्ना ने कहा। डॉक्टर बासु, तुम भी उनके साथ जाओ, उसकी तबीयत ठीक नहीं है। विलाशा की आंखें बंद होने लगी। वो मधुर पर झूल गई। मधुर ने उसे संभाला और हवेली के अंदर ले जाकर कालीन पर लिटा दिया। विलाशा के मुंह से झाग निकल रहा था। डॉक्टर बासु हमेशा अपने इमरजेंसी किट साथ रखता था। विलाशा शायद बेहोश हो गई थी। बासु ने उसका चेकअप किया, फिर एक इंजेक्शन लगा दिया। इसे बेडरूम में ले चलो, बासु बोला। मधुर ने विलाशा को कंधों पर उठा लिया और उसे कमरे में ले आया, जहां वो रात को ठहरी थी। उसने विलाशा को बेड पर लिटा दिया। विलाशा अभी भी बेहोश थी। इसे क्या हुआ डॉक्टर? मधुर ने पूछा। कुछ घबराने की बात नहीं है, डिप्रेशन में अक्सर ऐसा हो जाता है, या हो सकता है इस किस्म के दौरे पहले भी पड़ते रहे हों। कुछ दौरा नहीं, अचानक विलाशा बोल पड़ी। उसकी आंखें पट से खुल गई, आंखें ज्यादा ही फैल गई थी और उन, वो उन दोनों को बारी बारी घूर रही थी। बासु उस पर झुका हुआ था। अचानक उसने डॉक्टर बासु के सीने पर एक लात दे मारी। बासु लड़खड़ा गया। चल भाग यहां से, विलाशा गुर्राई, लेकिन उसके मुंह से जो फटी फटी आवाज निकल रही थी वो विलाशा की नहीं थी, ये एक अजनबी आवाज थी। विलाशा, मधुर ने प्यार से उसकी बिखरी जुल्फों को संवारने की कोशिश की। विलाशा ने तुरंत उसका हाथ काट खाया। मधुर बड़ी मुश्किल से अपना हाथ छुड़ा पाया। वो बेड पर ही बैठा था।
विलाशा ने दोबारा झपट्टा मारा तो मधुर उछलकर पीछे हटकर फर्श पर खड़ा हो गया। विलाशा, क्या हुआ तुम्हें? मधुर ने हिम्मत करके पूछा। मैं विलाशा नहीं हूं कुत्ते, वो नागिन की तरफ फुंकार कर बोली। सबको मार डालूंगी मैं। विलाशा बेड पर बैठकर झूमने लगी और हुंकारे भरने लगी। मधुर ने डॉक्टर बासु की तरफ देखा। डॉक्टर बासु ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। अपना किट उठाया और खौफजदा होकर दरवाजे से बाहर निकल गया। मधुर एक निडर इंसान था। उसने अपनी कलाई देखी जहां विलाशा ने काट खाया था। कलाई से अब खून टपकने लगा था। उसे विलाशा की ये हरकत देखकर गुस्सा आ गया और उसने विलाशा के गाल पर एक थप्पड़ जड़ दिया। एक्टिंग कर रही है, मधुर बोला। मैं तुझसे बड़े वाला हूं, मार मार के खाल में भूसा भर दूंगा। विशाला एकदम से विलाशा एकदम से विफरी शेरनी की तरह पलटी और मधुर पर मुंह से पिचकारी की शक्ल में वॉमिटिंग कर दी। मधुर पर शर्ट गंदी हो गई। विलाशा की आंखें खून के रंग जैसे सुर्ख हो रही थी। अचानक विलाशा ने अपने दोनों हाथ के पंजे फैलाए। ये एक्टिंग नहीं थी, वो बेहद भयानक लग रही थी। उसके हाथ में एक खंजर था। अब मधुर दो कदम पीछे हट गया। विलाशा किसी शेरनी के अंदाज में बेड पर बैठी तोल रही थी। जैसे ही उसने छलांग लगाई, मधुर उछलकर पीछे हटा और दरवाजे से बाहर हो गया। तुरंत ही उसने दरवाजा बंद कर दिया। डॉक्टर बासु हाफता कांपता हवेली के ड्राइंग रूम में आया। वे लोग अब भी बाहर थे। बासु ने किट एक तरफ फेंकी और बाहर आ गया। वो किसी से कुछ नहीं बोला, चुपचाप एक तरफ बैठ गया। उधर चोटी वाला गेट पर ही बैठ गया था। उसका सिर धीरे धीरे हिल रहा था। किसी के मुंह से अब कोई आवाज नहीं निकल रही थी। किसी को भी डरने की जरूरत नहीं है, अब्बास सबको खामोश देखकर बोला। डरने की जरूरत है, अचानक पीछे से आवाज आई। उन्होंने पलट कर देखा, मधुर खड़ा था। उसकी कलाई से खून टपक रहा था। डॉक्टर बासु, मधुर बोला। अ बासु चौंका। मधुर ने अपना हाथ आगे कर दिया। ठीक है, डॉक्टर बासु उठ खड़ा हुआ। फिर उसने मधुर के हाथ पर पट्टी कर दी। आप सब लोग हवेली के अंदर आ जाएं और सब एक जगह रहें, मधुर ने चेतावनी भरे अंदाज में कहा और खुद आगे बढ़ गया। वो सीधा लोहे के गेट के पास पहुंचा। जोर से बोला, नार फेड़े नरसिंह, बल तोड़े हनुमान। उसके बाद क्या है चोटी वाला? चोटी वाला ने गर्दन घुमाई। चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। मेरे साथ आओ, मधुर बोला। क्यों, मेकअप करना है क्या? हाँ, पर मेरा नहीं, विलाशा का करना है।
पर मेकअप का सामान तो है ही नहीं। सामान भी हो जाएगा, चलो तो सही। मधुर ने उसका हाथ पकड़ा। उसकी जख्मी कलाई देखकर चोटी वाला का रिएक्शन गया। तुम तंत्र मंत्र जानते हो क्या? मधुर ने पूछा। हाँ जानता हूँ, और ये भी जानता हूँ कि हमें भूत प्रेतों ने घेर लिया है, पर मेरी बात पर कोई यकीन ही नहीं करता। मैं करता हूँ, आओ मेरे साथ। चोटी वाला उठ खड़ा हुआ। सब लोग हवेली के ड्राइंग रूम में आ चुके थे। चोटी वाला अपने थैले को कंधे पर लटकाए हुए मधुर के साथ उस बेडरूम में बढ़ रहा था जिसमें विलाशा मौजूद थी। पीछे पीछे विराट खन्ना आ गया। दरवाजे पर पहुंचते ही चोटी वाला का रिएक्शन गया। आप लोगों में से कोई अंदर नहीं जाएगा, चोटी वाला ने कहा। किसी बदरू की गंध आ रही है। गंध? खन्ना चौंका। बदरू की गंध? वो गंध आप लोगों को महसूस नहीं हो सकती, चोटी वाला दरवाजे पर कान लगाकर बोला। हम तांत्रिक बदरूहों की गंध को महसूस कर लेते हैं, तभी तो मैंने सबको चेताया था। ये गंध रात को तेज हो जाती है, लेकिन बुरी आत्मा दिन में भी हमला कर सकती है। मैं हरगिज इस तरह नहीं आता। मुझे डैनी और जोसेफ खींच कर ले आए। मेरी बात को हर किसी ने मजाक में लिया। अब पीछे हट जाओ, कोई यहां नहीं आएगा, वो अंदर मौजूद है। पर वहां तो विलाशा है, खन्ना ने कहा। विलाशा नहीं, कोई और है। प्लीज मधुर आप भी। हाँ ठीक है, आइए खन्ना साहब। अब दो बातें होंगी होंगी, या तो आपको मेरी लाश मिलेगी या उस बदरू को यहां से जाना होगा। मधुर ने खन्ना के हाथ पकड़कर पीछे खींचा। आइए खन्ना साहब, मधुर जो अपना काम करने दे। पर माजरा क्या है? मैं बताता हूं, आइए। उसे अंदर जाने दो। हम। खन्ना की बात पूरी होने से पहले ही मधुर उसे ड्राइंग रूम में ले आया। चोटी वाला ने दरवाजा खोला और कमरे में दाखिल होकर दरवाजा अंदर से बंद कर दिया। थोड़ी देर में चोटी वाला की गर्जना सुनाई दी। बेडरूम ड्राइंग रूम से सटा हुआ था। नाड़ फेरे नरसिंह, बल तोड़े हनुमान, ये चोटी वाला की गर्जना थी। अब्बास ड्राइंग रूम में बेचैनी से टहल रहा था। उसकी बीएमडब्ल्यू का ड्राइवर भुवन उसके करीब आकर खड़ा हो गया। आप परेशान ना हो, जो होगा देखा जाएगा, भुवन ने अब्बास को ढांढस बंधाया। तभी चीख पुकार धमा चौकड़ी की आवाजें आने लगी। ये आवाजें विलाशा के बेडरूम से आने लगी। छोड़ दे उसे गौरी, चोटी वाला चीख कर बोला, मैं तुझे मुक्ति दिला दूंगा।
वरना बजरंग बली हनुमान तुझे सातवें आसमान पर पटक देंगे। मैं बजरंग बली का भक्त हूँ, तू मेरा बाल भी बांका नहीं कर सकती। फिर मार धाड़ की आवाजें आने लगी। कुछ लोगों ने उस तरफ बढ़ना चाहा। कोई वहां नहीं जाएगा। मधुर दीवार बनकर खड़ा हो गया। सब रुक गए। उनके चेहरे धुआं हो रहे थे। पायल तो थर थर कांपने लगी। क्या हो रहा है विलाशा के साथ? पायल कांपते स्वर में बोली और फिर रोने लगी। जितेश, उसे संभाल, खन्ना ने कहा। पायल खड़ी खड़ी कांप रही थी। मुझे विलाशा की मदद के लिए जाने दो, वो मुझे बुला रही है, पायल ने रोते हुए कहा। जितेश ने मजबूती से उसका हाथ पकड़ लिया। पायल का सिर घूमने लगा। जाना पड़ेगा सबको, वो बोली और हाथ छुड़ाकर उछलकर बेडरूम की तरफ भागी। उसे किसी बेडरूम में बंद कर दे, खन्ना जोर से चीखा। जितेश ने लपक कर पायल को दबोच लिया, फिर उसे कंधे पर उठा लिया और एक दूसरे बेडरूम में ले आया। उसने पायल को बेड पर लिटाया। जितेश, हम सब मारे जाएंगे, पायल रोते हुए बोली। कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं। जितेश उसके पास ही बेड पर बैठ गया। थोड़ी देर बाद विलाशा के कमरे से आवाजें आनी बंद हो गई। हर तरफ खामोशी का आलम पसर गया। कुछ देर बाद ही दरवाजा खुला और चोटी वाला बाहर आया। उसकी आंखें लाल सुर्ख हो रही थी। जो कुर्ता उसने पहना हुआ था वो तार तार हो रहा था। चोटी वाला ने दरवाजा बाहर से बंद किया और ड्राइंग रूम में आ गया। सब उसकी तरफ देख रहे थे। मधुर जी, थोड़ी देर में वो बोला, वो आपको बुला रही है। क कौन? विलाशा। मैं उसके कमरे में नहीं जाऊंगा, मधुर ने जवाब दिया। अब वो ठीक है, कोई बड़ा हंगामा होने से बच गया। मैंने गौरी से वादा कर लिया है कि उसे मुक्ति दिला दूंगा। गौरी कौन? खन्ना ने सवाल किया। वो गौरी की रूह थी जो विलाशा के अंदर आ गई। उसकी रूह इसका इस हवेली से पुराना रिश्ता है और यहाँ पूरी तरह उसका राज है। उसने मुझे सारांश में सब कुछ बताया। क्या बताया? सुलेमान ने पूछा। ये एक दर्द भरी दास्तान है, सब लोग बैठो मैं सुनाता हूँ, लेकिन विलाशा के कमरे में मधुर के अलावा कोई और नहीं जाएगा। ओके ओके, अब बताओ तो ये गौरी का क्या किस्सा है? अब्बास ने अपनी फ्रेंच कट दाढ़ी खुजाते हुए कहा। आज से चौदह साल पुराना वाकया है। गौरी चौदह बरस की थी, बहुत हसीन रही होगी, विलाशा जैसी। शादी के बाद वो दुल्हन बनकर इसी गांव में आई थी। एक बोना इंसान गोलू उसे बेहद प्यार करता था, जो उसी के गांव में कहीं से आकर बस गया था। लेकिन गौरी प्यार का अर्थ ही नहीं समझती थी।
चोटी वाला कुछ पल के लिए रुका, फिर गहरी सांस लेकर बोला, इस गांव में एक पुरानी प्रथा चल रही थी। गांव में कोई दुल्हन आती थी तो उसे पहली रात बिताने के लिए जमींदार के हवेली में भेजा जाता था। उस वक्त जमींदार अपने परिवार को दूसरी जगह शिफ्ट कर देता था। वो जानते थे कि क्या होगा, पर कोई विरोध नहीं कर सकता था। किसी में उसका विरोध करने की हिम्मत ही नहीं थी। उस समय हवेली में उसके पास खास लठैत भी रहते थे। चौदह बरस की गौरी को यहाँ लाया गया और फिर जो हुआ वो बहुत भयानक था। वो चीखती चिल्लाती रही, बहुत खून बह गया था। जमींदार उसे बेरहमी से सारी रात रौंदता रहा और गौरी मर गई। जमींदार ने उसकी लाश इसी हवेली के प्रांगण में गाड़ दी। बाद में ये अफवाह उड़ा दी गई कि गौरी अपने किसी पूर्व प्रेमी के साथ भाग गई। उसका पूर्व प्रेमी बोना गोलू भी उसी गांव में आ बसा था। उसे गौरी की मौत का पता चला तो उसने बड़ा भयानक इंतकाम लिया। चोटी वाला कुछ रुका, गहरी गहरी सांसें लेने लगा। गोलू गौरी की मौत का जिम्मेदार पूरे गांव वालों को मानता था। उसने एक दिन पानी की सप्लाई करने वाली टंकी में, जो इस गांव के एक सोते में बनी है और वहीं से पूरे गांव को पानी की सप्लाई जाती है, गोलू ने उसमें जहर घोल दिया और जहर की वजह से गांव में सब लोग मारे गए, जिसे बाद में महामारी का रूप दिया गया। गोलू ने भी जान दे दी, उसने आत्महत्या कर ली। तो, तो, तो क्या वो बोना? सुलेमान कुछ कहते कहते रुक गया। हाँ, जब उसने बैरियर खोला तो मुझे गंध महसूस हो गई थी। वो जिंदा शख्स नहीं है, एक रूह है, गंदी रूह। ओ गॉड! जोसेफ ने अपने क्रॉस को माथे से लगाया। डीओपी हरीश की पतलून भी गीली हो गई। वैसे ही वो हार्ट पेशेंट था, उसका दिल बैठने लगा और सुलेमान की तो फूंक ही सरक गई। फिर गौरी और गोलू ने किसी को भी इस गांव में नहीं आने दिया, चोटी वाला बोला, और ये गांव भूतों के गांव के रूप में मशहूर हो गया। यहाँ जो भी आता है जिंदा वापस नहीं लौटता। बहुत से लोग तो हवेली में दबे खजाने की वजह से यहाँ आते हैं। मैंने इस किस्म की न्यूज पहले भी देखी थी। इतना कहकर चोटी वाला खामोश हो गया। उसने अपनी खुली चोटी की गांठ बांध दी। मधुर सर, विलाशा को इस वक्त आपकी जरूरत है, अकेली नहीं रहनी चाहिए। आप घबराइए मत, सब ठीक है। मधुर उठ खड़ा हुआ और विलाशा के बेडरूम में चला गया। फिलहाल विलाशा से कोई कुछ पूछताछ नहीं करेगा, उन्हें पता ही नहीं है कि क्या हुआ, और मैं अकेला सेकंड फ्लोर के बेडरूम में रहूंगा। जोसेफ, तुम डैनी के साथ एडजस्ट हो जाना। अब सवाल यह है कि क्या हम लोग यहाँ सेफ हैं? खन्ना ने सवाल किया।
मैं आप लोगों को बचाने के लिए जान की बाजी लगा दूंगा। वो बोना अब भी हवेली के बाहर हम सब पर नजर रखे हैं। लोहे का गेट उसी ने बंद किया है। अब अगर वो दिखाई दिया तो मैं उसे गोली से उड़ा दूंगा। डैनी होलेस्टर में टंगी अदनी रिवॉल्वर थपथपाते हुए बोला, जो मर चुका है उसे तोप भी नहीं मार सकती। अब आप मेरी बात सुनिए, हवेली के बाहर कोई भी शख्स कदम नहीं रखेगा। मैं इस हवेली को चारों तरफ से बांधता हूँ। शायद स्टोर में मुझे कुछ लोहे के कीले मिल जाएं। मैं हवेली को कीलक दूंगा, फिर कोई गंदी रूह अंदर नहीं आ पाएगी। नाड़ फेरे नरसिंह, बल तोड़े हनुमान, चार भुजा रक्षा करे बजरंग बली हनुमान। जब तक मैं जिंदा हूँ किसी को डरने की जरूरत नहीं। इतना कहकर चोटी वाला हवेली की राहदारी में मुड़ गया। चलो हम लंच की तैयारी करते हैं। शंकर ने डर के माहौल को खत्म करने की कोशिश की। सुलेमान, तुम मेरे साथ आ, हम किचन का काम देखते हैं। पहले सबको एक एक कप चाय पिलाते हैं। सुलेमान खामोशी के साथ उठ खड़ा हुआ। दोनों किचन में चले गए। मुझसे शादी कर ले जितेश, मैं फिल्म इंडस्ट्री छोड़ दूंगी। ये बहुत ही गंदी दुनिया है, यहाँ सब ड्रगिस्ट हैं। हजारों लड़कियां बर्बाद होकर कोठे पर पहुंच गई हैं। कुछ होटलों में सप्लाई होती हैं। न जाने क्या क्या सपने देखकर वो भागकर मुंबई आ जाती हैं। मैं भी ऐसे ही आई थी हीरोइन बनने। बहुतों ने मुझे खराब किया, फिर खन्ना को मुझ पर तरस आ गया। उसने मुझे अपना मैनेजर बना दिया, लेकिन गंदगी फिर भी खत्म नहीं हुई। पायल रोते रोते कह रही थी। उसका सिर जितेश की गोद में था। जितेश उसकी जुल्फों को संवार रहा था। उसने कोई जवाब नहीं दिया। बोल ना जीतू, मुझे निकाल इस गंदगी से। मैं खुद कौन सा पाक साफ हूं, जितेश बोला। मैं भी तो हीरो बनने आया था, फिर इसी इंडस्ट्री में कॉल बॉय बन गया। इस इंडस्ट्री की जो हीरोइन बूढ़ी हो चुकी है वो तक मुझे कॉल करती है। अच्छे पैसे मिल जाते हैं। फिर मेरी इस इंडस्ट्री में जान पहचान हो गई। मैंने विलाशा को भी एक फिल्म दिलवाई थी। वो मेरे पसंद की हीरोइन आज भी है, लेकिन अभी मधुर और अब्बास उसकी बजा रहे हैं। वो बहुत हॉट हीरोइन है। अरे छोड़ ना ये बातें, पायल ने कहा। हम दोनों इंडस्ट्री छोड़कर घर बसा लेंगे। तुम बहुत अच्छी हो पायल। जितेश ने पायल को बाहों में ले लिया। आज के बाद चरस गांजा सुट्टा सब बंद। हाँ बंद, तेरी कसम बंद। पायल ने जितेश के होंठों पर अपने कांपते अधर चिपका दिए। पहले अधरों अधरों में बात होती है, फिर जिस्म मुलाकात करते हैं और इश्क का सारा बुखार उतर जाता है।
पति पत्नी बनने के लिए एक दूसरे पर विश्वास, एक दूसरे के प्रति समर्पण, एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत। तू मेरी दुनिया है, मैं तेरी दुनिया, इसके सिवा कुछ नहीं। बेलौस मोहब्बत ही हंसते खेलते उम्र के आखिरी पड़ाव तक का सफर करती है और फिर रूह इस फानी दुनिया से चंद दिनों की चांदनी में नहाकर न जाने किस दुनिया में चली जाती है। पर अब ये बेलौस मोहब्बत खोजे नहीं मिलती, सब छलावा सा बन गया है। न पति वफादार है, न पत्नी वफादार है, और इस इंडस्ट्री में तो वफा नाम की कोई चीज ही नहीं है। कितनी शादियां, कितने तलाक रोज होते हैं। सिजोफ्रेनिया की शिकार परवीन को क्या मिला? सिर्फ तयती मौत। बीएमडब्ल्यू का ड्राइवर भुवन पहले पुलिस महकमे था, में था। एक एनकाउंटर केस में वो सस्पेंड हो गया था। उसके बाद उसने पुलिस की नौकरी में वापसी नहीं की। उसने कुछ फाइनेंस का जुगाड़ करके एक फिल्म बनाई थी जिसमें विलाशा को ही हीरोइन लिया था। फिल्म का डायरेक्टर भी अब्बास ही था। उसकी फिल्म बुरी तरह फ्लॉप हो गई और वो सड़क पर आ गया। उसके बाद से अब तक वो अब्बास का ड्राइवर था। ड्राइंग रूम में छाई खामोशी उसे अखर रही थी। भुवन चुटकले और दो अर्थी शायरी सुनाने में पारंगत था। उसने माहौल को हल्का करने के लिए एक चुटकुला सुनाया। शराबियों की कितनी किस्में होती हैं, कोई गिनती नहीं कर पाया। शराबी कुछ भी कर सकता है, भुवन ने कहा। उसके बाजू में डैनी बैठा हुआ था। डैनी भाई सुनो, एक बार क्या हुआ, दो शराबी फुल टुल्ली होकर बाहर से निकले। दोनों दोस्त थे। एक शराबी बोला, यार जब भी हम पीकर सड़क पर आते हैं तो कोई ना कोई लफड़ा जरूर होता है। दूसरा शराबी बोला, वो इसलिए होता है क्योंकि हम तो नशे में होते हैं, सामने से कोई आ रहा होता है तो उससे टकरा जाते हैं और पंगा हो जाता है। दोनों ने तय किया कि आज कोई पंगा नहीं होना चाहिए, किसी ऐसी सड़क पर चलते हैं जिसमें पूरी तरह वीराना हो, कोई आता जाता ना हो, जैसे आखिरी सड़क। डैनी बोला, समझ वो आखिरी सड़क ही है। अब होता यह है कि दोनों शराबी सुनसान सड़क पर चले जा रहे थे। उन्हें खुशी थी कि आज कोई नहीं टकराएगा, आज कोई पंगा नहीं होगा। फिर एक शराबी चलते चलते सड़क की साइड में आ जाता है और सीधा एक दरख्त से टकरा जाता है। तब वो बड़बड़ाता है, हो गया पंगा, साला यहाँ भी कोई टकरा गया। उसने चुटकुला सुना तो दिया पर कोई हंसा नहीं, सिर्फ डैनी मुस्कुराकर रह गया। भुवन ने आगे कोई चुटकुला नहीं सुनाया। डैनी भाई, आप फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले क्या करते थे? मैं आर्मी सीक्रेट सर्विस में था। पेंटिंग और आर्ट डायरेक्शन का शौक था, इसलिए मैंने आर्मी से रिटायरमेंट ले लिया और इंडस्ट्री में आ गया।
मैं पुलिस क्राइम ब्रांच में था, भुवन बोला। पता है। जब लंच की प्लेट उन्हें शंकर ने थमाई तो भुवन बोला, डैनी भाई, चलो छत पर चलकर लंच करते हैं। डैनी का रिएक्शन गया। कुछ खास बातें भी कर लेंगे। चलें। चलो। दोनों अपनी लंच प्लेटें लेकर हवेली की छत पर आ गए। कुछ चिड़ियां वहां चहक रही थी। भुवन ने रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करके उन्हें फेंक दिया। मैं चिड़ियों को खूब दाना पानी देता हूँ, भुवन ने कहा। ये बहुत शुभ होता है। मैं तो बांद्रा में चला जाता हूँ, वहां स्टेशन के पास एक तालाब है। जानता हूँ, बहुत से लोग वहां परिंदों को दाना खिलाते हैं, भुवन उसकी बात काटकर बोला। कुछ देर की खामोशी के बाद उसने कहा, डैनी भाई, यहाँ पर गन सिर्फ दो आदमियों के पास है, या तो आपके पास या तो मेरे पास। नहीं, विलाशा के पास भी एक माउजर है, डैनी ने उसकी जानकारी ठीक की। आपको क्या लगता है, ये भूत प्रेत होते हैं क्या? भुवन ने पूछा। मैं नहीं मानता, सब दिमाग का वहम होता है। तो फिर यहां क्या चल रहा है? डैनी ने तुरंत कोई जवाब नहीं दिया। फिर उसने गहरी सांस लेकर कहा, पता नहीं, पर आर्मी का एक वाकया मुझे याद है जिसकी तफ्तीश मुझे ही करनी पड़ी थी, और मुझे अफसोस है कि मेरी रिपोर्ट के बाद एक फौजी लेफ्टिनेंट का कोर्ट मार्शल हो गया था। उसके बयान के कोई साक्ष्य नहीं थे सिवाय एक डेड बॉडी के, पर उसे उस आधार उसका आधार नहीं माना जा सकता था। पूरा किस्सा क्या था? भुवन ने पूछा। हुआ यूं कि पाकिस्तान के जम्मू सेक्टर की बॉर्डर पर सीज फायर था। वहां पहले गोलाबारी हुई थी, फिर सीज फायर कर दिया गया था। हमारे जवान अपनी पोजीशन पर अलर्ट थे। लेफ्टिनेंट रावत ने भी पोजीशन ली हुई थी। उसका बयान था कि आधी रात के समय उसने तीन कबाइलियों को अपनी तरफ आता देखा। उसने उन्हें रुकने की चेतावनी दी। जब वो नहीं रुके तो फायर खोल दिया। वो तीनों मारे गए, लेकिन वो अपने बयान के सबूत नहीं दे सका। जांच में वहां सिर्फ एक कबाइली का शव मिला और रावत ने इत्तेफाक से इसी कबाइली के शव पर पोजीशन ली हुई थी। उसके फायर खोलते ही दोनों तरफ से दोनों फायरिंग शुरू हो गई। इस तरह सीज फायर के उल्लंघन में उसका कोर्ट मार्शल हो गया। कुछ जवानों का मानना था कि वो तीनों कबाइली दरअसल कबाइलियों के भूत थे। इतना कहकर डैनी खामोश हो गया। इस तरह के कई मामले मेरी सर्विस के दौरान भी सामने आए हैं, पर वो फर्जी थे। भूत प्रेतों की आड़ लेकर क्राइम किया गया था। आमतौर पर तेली यही काम करते हैं। इन तेली तांत्रिकों का एक बड़ा नेटवर्क है जो तंत्र मंत्र की आड़ में अपराध करते हैं। कुछ देर तक दोनों खामोश रहे। फिर भुवन ने खामोशी तोड़ी। जो कुछ चोटी वाले ने हमें बताया वो क्या हो सकता है?
मेरे ख्याल से उसने मुझे डराने के लिए कोई मनगढ़ंत कहानी सुनाई है, डैनी ने जवाब दिया। Absolutely you are right, Bhuvan बोला, मैं भी इसी एंगल से सोच रहा हूं। हमने उठा लटक और तोड़ फोड़ चीख पुकार भी सुनी है, जिसमें औरत की आवाज भी शामिल है। चोटी वाला के कपड़े भी फटे हुए थे। सिजोफ्रेनिया, भुवन बोला, सिजोफ्रेनिया के पेशेंट को इस किस्म के दौरे पड़ते हैं, वो अपने आपे में नहीं रहता। परवीन बॉबी का किस्सा तो याद होगा, वो ऐसी ही हरकतें करती थी, मार पिटाई भी करती थी। विलाशा सिजोफ्रेनिया की पेशेंट हो सकती है। उसने मधुर पर भी हमला किया था, डॉक्टर पर भी, चोटी वाला भी पर भी किया होगा। अब सवाल यह है कि चोटी वाला ने इसे भूत प्रेत का रंग क्यों दिया? ये बात मेरे जहन में भी थी। मेरे ख्याल से वो अपना रुआब गांठना चाहता है, हमें डराना चाहता है। विलाशा ने उसके साथ भी मारपीट की होगी, सिर्फ उसका दौरा खत्म हो गया होगा और चोटी वाला को मौका मिल गया। उसने मनगढ़ंत कहानी क्यों सुनाई? एक मिनट, डैनी ने भुवन को आगे कुछ कहने से रोका। इसमें एक पेंच है। इस मनगढ़ंत कहानी का एक हिस्सा वो बोना भी है जिसने बैरियर खोला था और जिसने सुलेमान का ट्रक रोका था। हमारी थ्योरी के अनुसार भूत प्रेत का अस्तित्व होता ही नहीं, तो फिर वो बौना भी जिंदा इंसान है। उसे चोटी वाला से कैसे जोड़ा जा सकता है? मान लिया विलाशा सिजोफ्रे सिजोफ्रेनिया की पेशेंट है, जिसका फायदा चोटी वाला उठाना चाहता है। पर सवाल ये है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है? क्या वो सिजोफ्रेनिया का ट्रीटमेंट जानता है? हालांकि ये इन्वेस्टिगेशन की चीज है, भुवन ने जवाब दिया, पर मेरी सोच ये कहती है कि चोटी वाला जानता था कि विलाशा सिजोफ्रेनिया की पेशेंट है और वो ये भी जानता है कि इस किस्म के पेशेंट को कैसे काबू किया जाता है, लेकिन उसने अपनी मनगढ़ंत कहानी में उस बौने को भी भूत साबित करने की कोशिश क्यों की? इसी सवालों के जवाबों को तलाशने की कोशिश कर रहा हूं, डैनी ने उत्तर दिया। दोनों लंच करना तो भूल ही गए थे। फिर उन्होंने लंच किया और किसी नतीजे पर ना पहुंचकर नीचे आ गए। चोटी वाला लंच के बाद अपने बेडरूम में जा चुका था। मधुर भी विलाशा को बाहों में समेट चुका था। उसने लंच लेने से इनकार कर दिया था। शंकर और सुलेमान स्पॉट बॉय का काम कर रहे थे। इस समय हवेली में जितने लोग थे उनकी संख्या पंद्रह थी। Virat Khanna producer, Abbas director, Madhur hero, Vilasha heroine, पांचवा शंकर प्रोडक्शन वाला, छठा सुलेमान ड्राइवर, सातवां पायल खन्ना की मैनेजर, आठवां भुवन।
नौवां डैनी, आर्ट डायरेक्टर। दसवां जितेश, ड्राइवर। ग्यारहवां जोसफ, कोरियोग्राफर। बारहवां हरीश, डीओपी। तेरहवां डॉक्टर बासु। चौदहवां चोटीवाला, मेकअप। और पंद्रहवां विपुल भाई, फाइनेंसर। हवेली में कुल बेडरूम नौ थे। चोटीवाला सेकंड फ्लोर के एक बेडरूम में अकेला था। सेकंड फ्लोर पर ही दूसरे बेडरूम में सुलेमान और शंकर थे। सेकंड फ्लोर के तीसरे बेडरूम में डैनी और जोसेफ थे। वो पांच शख्स सेकंड फ्लोर पर थे। हवेली के फर्स्ट फ्लोर पर अब्बास अपने ड्राइवर भुवन के साथ था। दूसरे बेडरूम में डॉक्टर बासु के साथ कैमरामैन हरीश था। तीसरे बेडरूम में खन्ना और विपुल थे। ग्राउंड फ्लोर पर मधुर अकेला एक बेडरूम में था। दूसरे में विलाशा और पायल थी। तीसरे में जितेश था। जितेश वाले कमरे में सबका सामान रखा था। पायल इस वक्त जितेश वाले बेडरूम में थी। मधुर विलाशा वाले बेडरूम में था। उसने अपनी शर्ट चेंज कर ली थी। लंच हो चुका था और दोपहर के दो बज रहे थे। अब्बास अपने फोन पर फिर से ट्राई मार रहा था। समझ नहीं आ रहा भुवन, हम सबके फोन क्यों नहीं लग पा रहे? ना हम कॉल कर पा रहे हैं, ना कॉल आ रही है। इमरजेंसी सिस्टम भी काम नहीं कर रहा है। नेट सर्विस भी ठप है। बहुत से संस्थानों में जंपर लगा होता है, वहां भी ऐसा होता है, भुवन ने जवाब दिया। तो क्या यहाँ जंपर लगे हैं? अंदाजा है मेरा। रोड पर भी हो सकता है, अगर कोई बहुत बड़ा प्लान हो तो यह टावर नहीं है। प्लान मीन्स? अब्बास चौंक पड़ा। हो सकता है इस इलाके में डाकुओं का कोई गिरोह हो और एडवांस टेक्निक से लैस हो और उसने पूरी प्लानिंग के तहत हम सबका किडनैप कर लिया हो। अब्बास भुवन को घूरने लगा। हम तो अपनी गलती से रास्ता भटक कर इस तरफ आ गए, फिर ये किडनैपिंग कैसे हो सकती है? ऐसे ही बहुत से सवाल हैं जिनका जवाब मुझे नहीं मिल पा रहा है। कड़ियां बिखरी हुई हैं, एक बार ठीक से जुड़ जाएं तो कोई सॉल्यूशन निकल सकता है। रात को जनरेटर ऑन कर दिया गया। वे लोग तेल का कम से कम इस्तेमाल करना चाहते थे। डिनर में सब इकट्ठा हो गए। विलाशा अब ठीक थी और हंस हंस कर बात कर रही थी। उसे किसी ने नहीं बताया था कि उसे दौरा पड़ा था। भुवन, डैनी और चोटी वाला के अतिरिक्त सबके चेहरे उतरे हुए थे। चोटी वाला ने हिदायत दी कि किसी भी सूरत में कोई भी हवेली से बाहर नहीं निकलेगा। हवेली के दरवाजे को हम अंदर से बंद कर लेंगे। उसके बाद सब एक दूसरे को गुड नाइट कहकर अपने अपने बेडरूम में चले गए। रात के लगभग दो बजे होंगे जब माउथ ऑर्गन की एक धुन बजने लगी। जो जाग रहे थे उन्होंने सुनी। सोने वालों में खन्ना, विपुल, अब्बास, जोसफ वगैरह थे। जो जाग रहे थे वो थे डैनी, सुलेमान, चोटी वाला।
विलाशा मधुर की बातों में थी। दोनों एक ही लिहाफ में थे और नग्न अवस्था में थे। यही आलम पायल और जितेश का था। सबसे पहले सुलेमान उठ बैठा। उसने शंकर को जगाया। क्या है, सोने दो, बहुत थका हूं। मर साले, सुलेमान हड़बड़ाया। वो उठकर बेडरूम के खिड़की के पास आ गया। उसने खिड़की खोलकर बाहर देखा। बाहर चांदनी रात थी। सुलेमान हवेली के बाहर देख रहा था। तभी उसे वही बोना दिखाई दिया जो माउथ ऑर्गन बजाता हुआ धीरे धीरे चल रहा था। उसके कंधे पर रोशन लालटेन लटक रही थी। उसे देखकर सुलेमान का खून खौल गया। उसे ये ध्यान ही नहीं रहा कि चोटी वाला ने बौने के बारे में क्या कहा था। सुलेमान अपने कमरे से बाहर निकला। उसने किचन से चाकू उठा लिया और हवेली के सदर दरवाजे की तरफ चल पड़ा। हवेली का ड्राइंग रूम रोशन था। सुलेमान सदर दरवाजा खोलकर बाहर आ गया। वो एक निडर इंसान था। वो किसी को साथ नहीं ले गया, अकेला ही बाहर गया। माउथ ऑर्गन की धुन बजना बंद हो गई। जब शंकर उठा तो उसने सुलेमान को गायब पाया। सुबह हो चुकी थी। उसे सबके लिए बेड टी बनानी थी। उसने सुलेमान को आवाज दी, पर कोई जवाब नहीं मिला। तब शंकर ग्राउंड फ्लोर पर आया। तो अभी तक सब अपने कमरों में सो रहे थे, लेकिन भुवन ड्राइंग रूम में बैठा था और हवेली का दरवाजा खुला था। शंकर ठिठक गया। अब शंकर को शक हुआ कि सुलेमान शायद बाहर गया है। क्या तुमने सुलेमान को देखा? उसने भुवन से पूछा। सॉरी, अब वो जिंदा नहीं है। मैं उसे बचा लेता, पर उस तक पहुंचने में मुझे देर हो गई। उसकी लाश हवेली के पिछले हिस्से में एक पेड़ के नीचे पड़ी है। व्हाट? शंकर बड़बड़ाया। ममा मगर बाकी तो मुझे कुछ नहीं मालूम, भुवन ने उसकी बात काटकर कहा। जितना मालूम है बता देता हूँ। मैं रात भर सोया नहीं। करीब दो तीन बजे मैंने माउथ ऑर्गन की धुन सुनी। ये धुन बाहर से आ रही थी। मैं हवेली के ड्राइंग रूम में आया तो उसका दरवाजा पहले से खुला था। मैं बाहर आ गया। चांदनी रात थी। मैंने ये जानने के लिए कि माउथ ऑर्गन कौन बजा रहा है, हवेली का एक राउंड लिया। फिर मुझे पिछले हिस्से में सुलेमान नजर आ गया, जो औंधे मुंह पड़ा था और उसकी गर्दन काट दी गई थी। वो मर चुका था। शंकर कांपने लगा। सुलेमान उसका जिगरी यार था। शंकर लड़खड़ाते कदमों से बाहर निकला। भुवन उसके साथ साथ निकल पड़ा। दोनों उस जगह पहुंचे जहां सुलेमान की लाश पड़ी थी। शंकर उसकी लाश देखकर रोने लगा। भुवन ने उसका कंधा थपथपाया। आओ चलें, अभी किसी को मत बताना। वो शंकर को लेकर वापिस आ गया। चाय बनाने में मैं तुम्हारा साथ दूंगा, भुवन बोला और दोनों किचन में चले गए। मगर वो बाहर निकला क्यों? शंकर ने पूछा।
मुझे नहीं मालूम, भुवन ने जवाब दिया। दूसरी लाश हवेली में ही बरामद हुई। वो चोटी वाला की लाश थी। चोटी वाला अपने कमरे में फर्श पर पड़ा हुआ था। किसी ने उसका पूरा सीना चीर फाड़ दिया था, जैसे किसी जंगली जानवर का काम हो। सबसे पहले ये लाश भुवन ने ही देखी थी। बाकी लोग तो चाय पीने ड्राइंग रूम में आ गए थे। भुवन ने उन्हें जगाकर बुला लिया था। फिर जब वो चोटी वाला के कमरे में पहुंचा तो दरवाजा खुला मिला और फर्श पर खून फैला हुआ था। चोटी वाला चित पड़ा था। उसका बदन अर्धनग्नावस्था में था और उसका सीना चीर फाड़ दिया गया था। मारने वाला उसका कलेजा भी काट कर ले गया था। भुवन तेजी से वापस पलट पड़ा। अब किसी से कुछ छुपाना मुनासिब नहीं था। दो कत्ल हो चुके थे। विलाशा और मधुर के अलावा सब लोग ड्राइंग रूम में आ गए थे। शंकर ने उनकी चाय पहुंचा दी थी। आप लोगों को ये बताना जरूरी है कि हम सब किसी मुसीबत में फंस गए हैं, भुवन बोला। दो लोगों का कत्ल कर दिया गया है। उसके इन शब्दों ने बम के धमाके के काम किए। सब उछल पड़े। विपुल और खन्ना के हाथ से चाय के कप भी छूटकर कालीन पर बिखर गए। जोसेफ के हाथ में जो कप था उसकी प्लेट कांपने लगी। अब्बास ने कप एक सांस में खाली कर दिया। शंकर तो चाय सर्व करने के बाद किचन में बैठा रो रहा था। मुश्किल से उसने चाय बनाकर सर्व की थी। चोटीवाला की लाश उसके रूम में पड़ी है। दूसरी लाश सुलेमान की है जो बाहर पड़ी है। भुवन ने सारी जानकारी दी। मैं आप लोगों को अच्छी तरह समझाना चाहता हूँ कि आप हिम्मत ना हारें। ये काम भूत प्रेतों का नहीं है। यहाँ कोई गैंग है जिसने हम सबका अपहरण कर लिया है और इसकी जानकारी हमें दो आदमियों से मिल सकती थी। उन दोनों का ही कत्ल कर दिया गया है। क, क्या मतलब? खन्ना ने थूक निगलते हुए कहा। उसकी आवाज गले में फंस फंस कर आ रही थी। चोटी वाला वो शख्स था जिस पर सबसे पहले मेरा शक गया, क्योंकि उसने भूत प्रेतों की मनगढ़ंत कहानी सुनाकर हमें डराने की कोशिश की, ताकि अगर कोई मारा जाता है तो हम यही समझें कि वो भूतों का काम है। मेरा दूसरा शक सुलेमान पर गया। वजह साफ है, प्रोडक्शन का ट्रक सबसे आगे था और बाकी गाड़ियां उसी को फॉलो कर रही थी। फिर वो इस सड़क पर क्यों मुड़ गया और हम सबको इस तरफ क्यों ले आया? तत तो वो गैंग क्या चाहता है? मुमकिन है इस अपहरण के बाद फिरौती की शक्ल में मोटी रकम वसूल की जाए। प्रमुख रूप से ये मोटी रकम चार लोगों के घरों से मिल सकती है। मैं तो अकेला रहता हूँ, शादी नहीं की, ना ही मेरा परिवार अमीर है। वे किसान लोग हैं और गांव में खेती बाड़ी करते हैं। किसी को जानकारी भी नहीं होगी। शंकर प्रोडक्शन वाला है, कोई अमीर आदमी नहीं।
डैनी, जोसेफ और हरीश भी मोटी आसामी नहीं है। सिर्फ विराट खन्ना, विपुल भाई, विलाशा, मधुर, इन चार लोगों की फिरौती में मोटी रकम वसूल की जा सकती है। इनका प्लान यही होगा, सबूत ना रहे इसके एवज में वो बाकी सबको ठिकाने लगाने की कोशिश करेंगे। अगर उस गिरोह को ऐसा करना है, डीओपी हरीश ने कहा, तो भूत प्रेतों का ड्रामा रचने की क्या जरूरत है? अब तो हम फंस ही गए हैं, वो सामने भी आ सकते हैं। किसी का कत्ल करने की जरूरत भी नहीं थी। अगर वे दोनों इस प्लान में शामिल थे तो उन्हें पैसा मिलना तय होगा। नहीं, वो सामने नहीं आ सकते, क्योंकि इस गांव के बारे में तो अफवाह फैलाई गई है। वो समाप्त हो जाएगी और उनका आगे का कारोबार ठप हो जाएगा। वो नहीं चाहते कि यहाँ मारे गए लोगों की तफ्तीश पुलिस इस नजरिए से करे, भुवन ने उत्तर दिया। फिरौती के बाद जब वो हमें छोड़ देंगे तो क्या तब पता नहीं चलेगा कि यहाँ डाकू रहते हैं? हम उन्हें एक्सपोज भी कर सकते हैं। फिरौती का सारा भेद भी खुल जाएगा, भले ही वो हमें मार दें। ये बात अब्बास ने कही। नहीं भुवन, तुम्हारे इस नजरिए में दम नहीं है। यदि ये कोई गिरोह है तो हमारी गाड़ियां तबाह नहीं होती, हम सीधे यहां पहुंच जाते। और दूसरी बात यह है कि मैंने विलाशा का वो रूप देखा है जब उसने मुझे लात मारी थी। उसने मधुर का हाथ भी काटा। उसे एक्टिंग करने की क्या जरूरत थी? क्या वो भी डाकुओं के गिरोह में शामिल है? भुवन ने इन एंगल से नहीं सोचा था, उसे जवाब नहीं देते बना। अब जो हो चुका उससे आगे की सोचे तो बेहतर होगा, डैनी बोला। हम ये मानकर चलें कि हम सबकी जान खतरे में है और हमें खुद को बचाना है। थोड़ी देर के लिए खामोशी छा गई। फिर खन्ना ने खामोशी तोड़ी। सबसे पहले तो उन लोगों को दफनाने का इंतजाम करो। यहाँ कुदाल फावड़े भी होंगे। वे जैसे भी थे हमारे यूनिट के सदस्य थे। कुदाल फावड़े मिल गए जो हवेली के बाहर जनरेटर वाले स्टोर में रखे हुए थे। चोटी वाले की लाश को एक बोरे में डालकर लाया गया, क्योंकि लाश बहुत विभत्स थी। दोनों लाशों को हवेली के पीछे वाले हिस्से में दफना दिया गया। दिन में कोई उल्लेखनीय घटना नहीं घटी थी। शाम ढलते ही भुवन और डैनी छत पर आ गए। इन लोगों का अब भी यही ख्याल है कि भूत प्रेतों का चक्कर है। भुवन बोला, कल हम चोटी वाला पर शक कर रहे थे। वैसे तुम्हारी बात में ये तो वजन है कि चोटी वाला और सुलेमान जरूर कुछ जानते थे, पर कोई फिरौती के लिए हमारी किडनैपिंग करेगा ये नहीं हो सकता। वैसे ये भी हो सकता है कि सुलेमान से अनजाने में ये गलती हो गई हो जो हम इधर आ गए।
तो उसे क्यों मारा गया? भुवन ने सवाल उठाया। रुको, अभी कोई फैसला करना ठीक नहीं होगा, डैनी बोला। खन्ना साहब ने रात को पहरा लगाने की बात की है। आज पहरे पर शंकर और जितेश हैं, पर हमें उनके भरोसे नहीं रहना चाहिए। हम भी रात को चौकस रहेंगे। मैं छत से निगरानी रखूंगा और तुम? मैं हवेली से बाहर रहूंगा और ये बात किसी को पता नहीं लगनी चाहिए। अगर आज रात कुछ नहीं हुआ तो तुम्हारी बात बात का वजन बढ़ जाएगा। दोनों नीचे उतर आए, वरना ये लोग तुम पर ही शक करने लगेंगे, डैनी ने कहा। साईं, भुवन मेरे पास भी आया था, हमको बोला था उसका फिल्म फाइनेंस के वास्ते हमने उसको मना कर दिया। विपुल भाई खन्ना से कह रहा था और तुमको फाइनेंस दिया। तुम्हारी बात में दम है भाई, लाशें भी सबसे पहले उसी ने देखी। और हाँ, मुझे ध्यान आ गया, ये लोकेशन भी तो उसी ने सजेस्ट की थी। वो अपनी फिल्म की शूटिंग यहाँ कर चुका था। बस तो सारा मामला ही साफ है, विपुल ने कहा। उसने डाकुओं की कहानी इसलिए गढ़ी ताकि हम यही समझे कि हमें डाकुओं ने किडनैप कर लिया है और फिरौती मांगने वाले डाकू ही हैं। असल में पैसे की जरूरत उसे खुद को है, क्योंकि वो पहले प्रोड्यूसर ही था। वो खुद सामने फ्रेम में नहीं आना चाहता। खन्ना और विपुल अपने कमरे में डिस्कस कर रहे थे, लेकिन इसने सुलेमान और चोटीवाला का कत्ल क्यों कर दिया? शायद वो दोनों इसके राजदार रहे हों, क्योंकि सुलेमान ही तो हमें इस सड़क पर लेकर आया। जरा सोचो तो, हम यहाँ फंस गए। क्या हमारी यूनिट के दूसरे लोगों ने जो लोकेशन पर हैं, पुलिस को सूचना नहीं दी होगी? बराबर दी होगी, खन्ना बोला। तो पुलिस अब तक यहाँ क्यों नहीं आई? वही तो मैं भी सोच रहा हूं, क्या इसने पुलिस से भी सेटिंग की होगी? खन्ना सोच में पड़ गया। नहीं, इस तरह पुलिस आती ही नहीं होगी। यहाँ ऐसी घटनाएं घटती रहती होंगी, तभी तो बैरियर लगाया गया है। प्रशासन और पुलिस ने तो पहले ही चेतावनी दी हुई है। इस तरफ आने वालों के साथ पहले जरूर कुछ हादसे हुए होंगे। ये बात भुवन की जानकारी में थी। हो सकता है यहाँ डाकुओं का गिरोह भी हो जो उसे सपोर्ट कर रहा हो, विपुल भाई ने जवाब दिया। सवाल ये है कि अब हम क्या करें? कुछ करना ही नहीं साईं, इसे अपना खेल तो पूरा करने दो। हम एक बार यहाँ से सही सलामत निकल जाएं, चाहे फिरौती देकर निकलें। कंप्लेन तो बाद में भी हो सकती है, इसकी हम बैंड बजा देंगे। दोनों का डर काफी हद तक कम हो गया था।
छत पर खड़े डैनी ने भुवन को एक झाड़ी में छुपते हुए देखा। वो कुछ सोच रहा था। उसके दिमाग में भारी हलचल थी। वो पूरे घटनाक्रम के तार जोड़ रहा था। फिर उसने कुछ फैसला किया और छत से नीचे उतरने के लिए सीढ़ियां तय करने लगा। हवेली में गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। बल्ब रोशन थे। डैनी ग्राउंड फ्लोर पर आ गया। ड्राइंग रूम में जितेश और शंकर कालीन पर बैठे ताश खेल रहे थे। आहट सुनते ही दोनों ने रिएक्ट किया। डानी डैनी सामने खड़ा था। उसके हॉलेस्टर में रिवॉल्वर झूल रहा था। मैं बाहर जा रहा हूं, डैनी ने कहा। बाहर तो भुवन मौजूद है, जितेश बोला। डैनी ने कोई जवाब नहीं दिया और हवेली के मुख्य द्वार से बाहर निकल गया। हवेली का मुख्य द्वार पहले से खुला था क्योंकि भुवन बाहर था और कभी भी अंदर आ सकता था। उस वक्त रात के साढ़े बारह बज रहे थे। डैनी बाहर निकलकर चलता हुआ भुवन के पास पहुंचा। भुवन ने उसे आते देख लिया था। जब वो पास आया तो भुवन ने उसे धीमी आवाज में पूछा, तुम नीचे क्यों आ गए? सौदा करना है, डैनी ने कहा। सौदा? कैसा सौदा? भुवन झाड़ी से बाहर आ गया। जो खेल तुमने खेला है उसमें फिफ्टी परसेंट मेरा भी होगा। क्या मतलब? देख, तू भी पुलिस वाला रह चुका है और मैं आर्मी सीक्रेट सर्विस में, यही बताने आया है, भुवन ने उसकी बात काटकर कहा। मुझको बहकाने की कोशिश मत कर। सुलेमान चो और चोटी वाला तेरे ही आदमी थे जो तेरे प्लान के बारे में जानते थे। चोटी वाला को तुमने ही विराट प्रोडक्शन में काम दिलाया था। तो और सुलेमान तेरे प्रोडक्शन में काम कर चुका है, डैनी ने तल्ख स्वर में कहा। तू कहना क्या चाहता है? इस गेम का आधा हिस्सा चाहिए मुझे। फिरौती के लिए तूने कितनी रकम फिक्स की है? तेरा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है? वरना तेरा खेल खत्म कर दूंगा मैं। डैनी ने अपनी गन होलेस्टर से निकाल ली। भुवन के हाथ में तो गन पहले से थी। खेल खत्म करने से तेरा क्या मतलब है? भुवन का रिएक्शन आया। गोली मार दूंगा तुझे, बोल हाँ कि ना। तेरा शक बेबुनियाद है डैनी, गन रख ले और सुन, मैं भी एनकाउंटर स्पेशलिस्ट रहा हूं। दोनों ने एक दूसरे पर गन तान दी। बोल हाँ कि ना, डैनी गुर्राया। भुवन ने कुछ सोचा। देख डैनी, जो तू सोच रहा है अगर वो बात सच निकली मैं तो, तो तुझे आधा हिस्सा जरूर दूंगा। इस सिचुएशन में आकर हम वो आपस में ना लड़े तो बेहतर होगा।
ठीक है, अब मैं तेरे साथ हूं, डैनी ने कहा और वहां से पलट पड़ा। अभी ऊपर से चौकसी रखना, भुवन ने कहा। डैनी ने कोई जवाब नहीं दिया। वो पुनः हवेली की छत पर चढ़ गया। वो देखना चाहता था कि यहाँ भुवन के मददगार कौन कौन है। हो सकता है किसी और का भी कत्ल होने जा रहा हो। हो सकता है उसका कोई और भी राजदार हो। वो छत पर आ गया। ड्राइंग रूम में जितेश और शंकर ताश खेल रहे थे। भुवन की निगाह गेट पर ही जमी हुई थी। वो अब भी उसी झाड़ी में दुबका हुआ था। डैनी ने उसका मूड ऑफ कर दिया था। उसने जेब से सिगरेट का पैकेट निकाला और लाइटर से उसे सुलगा दिया। अब वो गहरे सिगरेट के कश खींच रहा था, परंतु निगाह बदस्तूर गेट पर जमी हुई थी। इससे पहले वो हवेली की चार दीवारी का अच्छी प्रकार मुआयना कर चुका था। अंदर आने का कोई दूसरा रास्ता नहीं था। वो श्योर था कि अगर कोई हवेली में दाखिल होगा तो इसी लोहे के गेट से अंदर आएगा। उसने घड़ी में वक्त देखा, रात का एक बज रहा था। अचानक उसे दूर से माउथ ऑर्गन पर बजती धुन सुनाई दी। धुन बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम बज रही थी। उसी समय भुवन ने लोहे के गेट को खुलते देखा और उसके दिल की धड़कनें तेज हो गई। गन उसके हाथ में आ गई। गेट ने गेट से उसने किसी को अंदर आते देखा। वो वही बोना था जिसका जिक्र चोटी वाला ने किया था। बोने के कंधे पर लालटेन लटक रही थी। वो माउथ ऑर्गन बजा रहा था। गेट बंद हो गया। बोना धीरे धीरे छोटे छोटे कदम रखता बढ़ रहा था। भुवन अब उसे जिंदा ही पकड़ने को ठान चुका था। बोना एक जगह आकर ठिठक कर रुका। धुन बजनी बंद हो गई थी। बोने के पैरों में आर्मी बूट थे जिनका ऊपरी हिस्सा उसके घुटनों तक फंसा हुआ था। बोना अपनी जगह से मुड़ गया और हवेली के पिछले हिस्से की तरफ जाने लगा। भुवन झाड़ी से बाहर निकला और उसने बोने का पीछा करना शुरू कर दिया। बोना चलता हुआ एक वृक्ष के नीचे चला गया। फिर अचानक उसकी लालटेन बुझ गई। फिर वो कहाँ गया भुवन को नजर नहीं आया। भुवन तेजी से उस पेड़ के नीचे आ गया। हाथ में गन थामे वो इधर उधर देखने लगा। बोना कहीं नजर नहीं आया। भुवन पेड़ के नीचे ही खड़ा था। अचानक कोई चीज उसके सिर पर आ गिरी। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाता, एक रस्सी का फंदा उसके गले में फिक्स हो चुका था, जो एक झटके में ही कस गया। भुवन की गन हाथ से छूट गई। वो दोनों हाथों से रस्से को पकड़कर उसकी गांठ ढीली करने लगा, लेकिन गांठ पूरी तरह कस गई थी। फिर रस्सा ऊपर खींचने लगा और भुवन के पांव ने जमीन छोड़ दी। वो चीखना चाहता था, लेकिन गले से आवाज नहीं निकल पा रही थी। वो छटपटाने लगा, पर अब कुछ नहीं हो सकता था।
विलाशा गहरी नींद में थी, जबकि मधुर विंडो के पास खड़ा था। उसने गेट में एंटर होते बोने को देख लिया था और फिर भुवन को उसके पीछे मूव करते देखा। मधुर निडर इंसान था। वो समझ गया कि भुवन उस बोने को जिंदा पकड़ना चाहता है। बोना माउथ ऑर्गन पर एक धुन बजाता हुआ अंदर आया था। इसी धुन को सुनकर मधुर विंडो पर आ गया था। बेडरूम की लाइट ऑफ थी। भुवन उस बोने का पीछा दबे कदमों से कर रहा था। रात चांदनी थी। अचानक चांद बादलों की ओट में हो गया था। उस वक्त बोना एक पेड़ के नीचे मूव कर चुका था और उसकी लालटेन गुल हो गई थी। आगे का दृश्य मधुर नहीं देख पाया कि वहां क्या हुआ। उसकी समझ में यह भी नहीं आया कि भुवन वहां क्या कर रहा था। मधुर अब बाहर जाने के लिए दरवाजे की तरफ बढ़ा। उसी समय विलाशा के कराहने की आवाज सुनाई दी। वो ठिठक गया। लाइट ऑन कर दो मधुर, वो कराती हुई बोली, मुझे डर लग रहा है। मधुर वापस पलटकर विलाशा के पास आ गया। मधुर ने लाइट ऑन कर दी। विलाशा उठकर बैठ गई। यहाँ मेरे पास आकर बैठ जाओ। तुम खिड़की से क्या देख रहे थे? कुछ नहीं, बाहर चांदनी रात है ना। मैंने कोई संगीत सुना था, जैसे कोई माउथ ऑर्गन बजा रहा हो। क्या बाहर कुछ है? अरे नहीं, तुम्हारा वहम होगा। मधुर बेड पर आकर बैठ गया। विलाशा ने अपना सिर उसकी गोद में रख दिया। मधुर उसकी जुल्फों से खेलने लगा। लाइट ऑफ कर दूं क्या? हाँ, लाइट ऑफ करके मेरे पास आ जाओ। मधुर लाइट ऑफ करके विलाशा के पास आ गया। दोनों लेटकर एक दूसरे की बाहों में समा गए। दोनों की सांसें एक दूसरे की सांसों से टकराने लगी और फिर वो तूफान की जद में आते चले गए। मधुर ने उसे बाहों में कस लिया। वो सब कुछ भूलकर विलाशा में गुम हो गया। ताश खेलते खेलते शंकर चौंका। मुझे गैस की बू आ रही है, कहीं गैस सिलेंडर लीकेज तो नहीं कर रहा? देख कर आ, बू तो मुझे भी महसूस हो रही है। शंकर उठकर किचन की तरफ बढ़ गया। किचन में शंकर ने अभी रोशनी जलाई नहीं थी कि किचन का दरवाजा बंद हो गया। जितेश ने उस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। करीब दस मिनट तक जब शंकर बाहर नहीं आया तो वो उठ खड़ा हुआ और किचन की तरफ बढ़ा। ठीक उसी समय बाथरूम में शॉवर चलने की आवाज सुनाई दी। जितेश बाथरूम की तरफ बढ़ गया। वो बाथरूम में दाखिल हुआ, पर उसके अंदर पहुंचने से पहले ही शॉवर बंद हो गया था। उसने बाथरूम की रोशनी अभी तक ऑन नहीं की थी। उसमें ड्राइंग रूम की रोशनी आ रही थी। ये कॉमन बाथरूम था। अचानक उसने आहट महसूस की। उसके पीछे कोई बाथरूम में आ गया था।
उसका मुंह खुला का खुला और आंखें फटी की फटी रह गई। उसने चीखना चाहा पर आवाज गले में ही फंसकर रह गई। जोसेफ बेडरूम में अकेला था। उसके बेडरूम का साथी डैनी था, जो कब वहां नहीं था। जोसेफ की आंखों में नींद नहीं थी। वो जाग रहा था और बार बार क्रॉस को माथे पर लगा रहा था। कमरे में रोशनी थी। उसने लाइट ऑफ नहीं की थी, पर कमरे का दरवाजा अंदर से बंद किया हुआ था। ठक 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 दरवाजे पर दस्तक हुई। जोसेफ एकदम चौंक कर उठ बैठा और दरवाजे को घूरने लगा। कक कौन? उसने हकलाकर पूछा। डैनी, बाहर से भर्राई सी आवाज आई। उस वक्त उसे इस बात का जरा भी ख्याल नहीं आया कि वो डैनी की आवाज थी। वो बेडरूम से उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया और फिर उसने दरवाजा खुला ही था कि एक खंजर उसके सीने में पेवस्त हो गया। जोसेफ चीख भी नहीं पाया और लड़खड़ाकर खुले दरवाजे में गिर गया। डैनी टेरेस पर टहल रहा था। उसने भी माउथ ऑर्गन की धुन सुन ली थी। फिर उस बोने को भी देख लिया जो गेट के अंदर आ रहा था। बोने की मूवमेंट पर उसकी निगाह जमी थी। बोना पेड़ के नीचे चला गया और उनकी लालटेन बुझ गई। पेड़ के नीचे घना अंधेरा था। डैनी ने भुवन को उस तरफ जाते देखा और फिर भुवन उसी लेट के घने साए में गड़बड़ हो गया। डैनी को लगा वहां कुछ गड़बड़ होने वाली है। वो देखता रहा पर उसे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। उस वक्त चांद भी बादलों की ओट में चला गया था और हर तरफ अंधेरा फैल चुका था। अब डैनी को भी कुछ नजर नहीं आ रहा था। डैनी इंतजार करता रहा कि शायद कुछ नजर आए, पर कुछ नजर नहीं आया। वो खामोशी के साथ टेरेस के मुंडेर पर खड़ा रहा। अचानक उसे अपने पीछे सरसराहट का एहसास हुआ। वो चौंक कर पलटा, पर तब तक देर हो चुकी थी। किसी ने उसे टांगों से पकड़कर मुंडेर की दूसरी तरफ उछाल दिया था। डैनी की चीख गूंजी जो फिजा में विलीन होती चली गई। हवेली में सनसनी फैल गई। एक ही रात में पांच पांच लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया था। किसी को कुछ भी नहीं सूझ रहा था कि क्या करे। ये खबर सुनते ही कैमरामैन डीओपी हरीश को दिल का दौरा पड़ गया था। डॉक्टर बासु उसका चेकअप कर रहा था, हालांकि उसके भी हाथ कांप रहे थे। विपुल बेहोश हो गया, उसे भी बेडरूम पहुंचा दिया गया। दो लाशें बाहर पड़ी थी। सबसे पहले मधु ने जनरेटर ऑफ किया। भुवन एक पेड़ पर फांसी झूल रहा था। फंदा उसके गले में लगा था और जुबान बाहर निकली हुई थी। आंखें पूरी खुली थी। उसकी गन कदमों तले बेजान पड़ी थी। दूसरी लाश डैनी की थी, जो हवेली के पिछले हिस्से में औंधे मुंह पड़ी थी। उसका सिर तरबूज की तरफ फट गया था। एक गन अब भी उसके हाथ के गिरफ्त में थी, ऐसे जैसे मरने के पूर्व उसने गन निकाली हो, पर कोई फायर नहीं कर पाया हो।
तीसरी लाश किचन में थी। वो शंकर की लाश थी, जिसका सिर काटकर गैस चूल्हे के पास ऐसे रखा गया था जैसे उसका भेजा निकालकर कोई डिश बनाने की तैयारी हो। सिर एक स्टील की प्लेट में रखा हुआ था जिसमें खून जमा हुआ था। इसे देखकर ही हरीश की उबकाई आई थी। उसके बाद उसे हार्ट अटैक का दौरा पड़ गया। चौथी लाश जितेश की थी, जो कॉमन बाथरूम में पड़ी थी। उसका पूरा सीना चीर दिया गया था और उसका कलेजा काट लिया गया था। ये भी विभत्स दृश्य था। उन सब के रोंगटे खड़े हो गए थे। सबकी जुबान तालू से चिपक गई थी। पांचवी लाश जोसेफ की थी, जिसके सीने में खंजर पैवस्त था और वो दरवाजे पर औंधे मुंह पड़ा था। अब जो लोग हवेली में जिंदा बचे थे उनकी हालत मुर्दे से भी बदतर हो गई थी। खन्ना ड्राइंग रूम में गुमसुम बैठा था। अलबत्ता पायल जितेश की लाश देखकर चीखे मारती अपने बेडरूम में घुस गई थी और उसने बेडरूम का दरवाजा अंदर से बंद कर लिया था। विलाशा ने मधुर को कमरे से बाहर नहीं आने दिया। जिस वक्त खन्ना ने दस्तक देकर दरवाजा खुलवाया था, विलाशा सो रही थी, लेकिन मधुर जाग गया था। खन्ना ने उसे इशारे से बाहर बुलाया। फिर खन्ना के कहने पर ही मधुर ने बेडरूम का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया था। हमें लोहे के गेट को मुकम्मल तौर से बंद करना है। क्या मतलब? मैंने अपने तौर पर बहुत सी बातों का पता लगाया है। कल जब यहाँ दो मर्डर हुए तो मेरा पूरा दिन इसी छानबीन में गुजरा। सबसे पहले तो मैंने ये मालूम किया कि क्या इस गेट के अतिरिक्त भी अंदर आने का कोई रास्ता है, पर ऐसा कोई जरिया नहीं है। इसका मतलब सिर्फ इसी गेट से अंदर बाहर आया जाया जा सकता है। कत्ल करने वाला इसी गेट से अंदर आता है और इसी से बाहर जाता है। वो रात को एक बजे के बाद आता है, जब हम गहरी नींद में होते हैं। इतना कहकर मधुर कुछ देर के लिए रुका और वो कोई और नहीं, वही बोना है जिसके बारे में चोटी वाला ने बताया था कि उसका नाम गोलू है। खास बात यह है कि लोहे का ये गेट इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम से काम करता है। इसे रिमोट कंट्रोल से खोला और बंद किया जाता है। तुम्हें कैसे मालूम? खन्ना ने पूछा। मैं फिल्मों में आने से पहले सॉफ्टवेयर इंजीनियर रह चुका हूं। मैंने गेट चेक किया था। इसका मतलब बौने के पास उसका रिमोट है। ये बोना बेहद खतरनाक, चालबाज और फुर्तीला है। मैं पिछली सारी रात जागता रहा। विलाशा सो गई थी। मैं खिड़की से बाहर देखता रहा। तब मुझे वो बोना गेट में दाखिल होता नजर आया। उसके कंधे पर लालटेन लटक रही थी और वो माउथ ऑर्गन बजा रहा था। उसके अंदर आते ही गेट बंद हो गया। फिर चूंकि उसके मूवमेंट का एंगल बदल गया, इसलिए मैं उसे नहीं देख पाया, वरना मैं भुवन को मरने से बचा सकता था।
भुवन की गन इस वक्त मधुर के पास थी। डैनी की गन अब्बास ने अपने कब्जे में ले ली थी। हमारा दुश्मन हमारी पहचान में है और हमारे पास गन भी है। अब उसे बच निकलने का कोई चांस नहीं देंगे, जैसा भुवन ने किया। शायद भुवन उसे जिंदा पकड़ना चाहता था। अब हमें ऐसा काम करना है कि वो गेट ही ना खोल पाए। चलिए मेरे साथ। अब पूरी टीम का नेतृत्व मधुर ने संभाल लिया था। वो सबको लोहे के गेट तक ले गया। हमें इस गेट को पत्थरों से रोकना है, मधुर बोला। कैसे? हवेली में कुछ जगह पत्थर रखे हैं जिन्हें चबूतरा बनाने के लिए प्रयोग किया जाता होगा। हम उन पत्थरों को उठा उठाकर यहाँ रखेंगे और गेट पर एक दीवार खड़ी कर देंगे। गेट अंदर की तरफ खुलता है। जब कोई उसे बाहर से खोलने की कोशिश करेगा तो गेट नहीं खुल पाएगा। गुड आइडिया, खन्ना बोला। और जब बाहर से कोई आ नहीं पाएगा तो हमें मारेगा कौन? मान गए मधुर, तुम वाकई हीरो हो, अब्बास ने उसकी पीठ थपथपाई। काम तेजी से शुरू हो गया। पत्थरों की दीवार खड़ी करने में करीब दो घंटे लग गए। अब हमें एक काम और करना है, मधुर ने कहा। क्या? खन्ना ने पूछा। हवेली का चप्पा चप्पा छान मारना है, पहले बाहर फिर अंदर। मैं और अब्बास दाईं तरफ मूव करेंगे और खन्ना साहब आप बासु के साथ बाएं। एक मिनट, अब्बास ने उसे बीच में टोका। तुम बासु के साथ मूव करोगे और मैं खन्ना के साथ, क्योंकि गन तुम्हारे पास है या मेरे पास। ओके राइट, मधुर मुस्कुराया। हमें बारीकी से हर जगह की जांच करनी है। हवेली में अंदर आने का कोई रास्ता तो नहीं और यहाँ कोई छुपा हुआ तो नहीं है। दो दो के जोड़े में वो मूव कर गए। मधुर ने उनमें नया जोश भर दिया था। अब उनके चेहरों पर दहशत के कई चिन्ह नहीं थे। पतली घाटी शूटिंग लोकेशन का इंचार्ज दीपक था। बस तो आ गई थी, लेकिन वो लोग नहीं आए थे जो गाड़ियों में और वैनिटी में थे। दीपक के लिए ये बेहद परेशानी का सबब था। पुलिस ने जो जांच की थी उसकी रिपोर्ट दीपक को मिल गई थी। उनकी जांच के अनुसार वे सभी लोग मर चुके थे जो उस सड़क पर गए थे। दोनों वैनिटी खाई में गिरी पाई गई, लेकिन जांच दल खाई में नहीं उतरा। सिर्फ एक लाश उन्हें मिली थी जो ऑडी के ड्राइवर गुलशन की थी। वैनिटी के अलावा बीएमडब्ल्यू की भी रिपोर्ट थी कि वो एक चट्टान के नीचे कुचली पाई गई थी। मर्सिडीज की भी रिपोर्ट थी, लेकिन प्रोडक्शन का सामान लाने वाले ट्रक के बारे में कोई सूचना नहीं थी।
स्थानीय पुलिस का मानना था कि उस सड़क पर जाने वाला जिंदा वापस नहीं आता। इसी नजरिए से तफ्तीश की गई थी। अब स्थानीय पुलिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता था। दीपक ने यूनिट के प्रमुख लोगों को बुला लिया। उनमें शंकर का असिस्टेंट तौसीफ उसके पास ही बैठा था। फिर लाइटमैन का इंचार्ज जनार्दन आया। स्थानीय लोगों को दीपक ने इस मीटिंग में नहीं बुलाया था। कुछ आर्टिस्ट और असिस्टेंट डायरेक्टर गोपी भी आ गया। कैमरामैन का असिस्टेंट भी आ गया। सब लोग एक खंड के प्रांगण में बैठ गए, जिनमें चेयर्स पड़ी हुई थी। दोपहर का वक्त था। दीपक ने सबको वो रिपोर्ट सुनाई जो पुलिस महकमे की तरफ से उसे मेल पर आई थी। तो ये मान लिया जाए कि वो लोग खाई में, तौसीफ ने घबराए स्वर में कहा। नहीं, दीपक ने उसकी बात काटी। पुलिस को सिर्फ दोनों वैनिटी खाई में नजर आई थी। उन्होंने उसी में खाना पूर्ति कर दी और आगे जाने की हिम्मत नहीं दिखाई। उनकी रिपोर्ट में एक बीएमडब्ल्यू का एक्सीडेंट भी था, लेकिन गुलशन के अलावा किसी का भी वो बरामद नहीं कर सके। इसका मतलब वो सब लोग जिंदा हैं। अगर वो जिंदा हैं तो वापस क्यों नहीं लौटे? गोपी का सवाल था। पता नहीं उन पर क्या गुजरी। तुम कैसे श्योर हो कि वो लोग जिंदा हैं? एक आर्टिस्ट ने पूछा। सुनो, मैं सबूत के साथ बात करूंगा। सबसे आगे प्रोडक्शन का ट्रक था, उसके बारे में पुलिस रिपोर्ट में कुछ भी नहीं है। ऑडी में डैनी और जोसेफ थे, साथ में चोटी वाला। उनकी गाड़ी का भी एक्सीडेंट हुआ। सिर्फ गुलशन का शव मिला, जो शायद एक्सीडेंट के बाद वापस भाग आया होगा। बाकी तीनों लोग कहाँ गए? यकीनन वे सब आगे गए होंगे और वहां तक आए होंगे जहां इस सड़क का आखिरी छोर है। उस इलाके में इंटरनेट और मोबाइल फोन नेटवर्क नहीं है। अब हमें क्या करना चाहिए? तौसीफ ने पूछा। हमारे पास एक ही रास्ता बचा है। क्या? गोपी ने पूछा। मैं सभी एसोसिएशन को फोन लगाता हूं और उन्हें हालात से आगाह करता हूं। वो जरूर कुछ ना कुछ करेंगे। यही मैं सोच रहा था, तौसीफ ने कहा। दीपक ने अब मुंबई फोन लगाने शुरू कर दिए। प्रोड्यूसर्स इम्पा, वेस्टर्न इत्यादि को फोन किए। डायरेक्टर ऐसा और सबसे ऐसा सिन्हा को फोन किया। इसके अलावा कुछ नामचीन डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर को फोन करके सारी इंफॉर्मेशन दे दी। बॉलीवुड फिल्म नगरी मुंबई का दिल है। सारी दुनिया में उसका डंका बजता है और उनमें से बहुत से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी भी हैं। ये स्टार्स और ग्लैमर का संसार है और उनकी जायज मांग पर तुरंत सरकार एक्शन भी लेती है। सिन्हा की तरफ से बॉलीवुड के दिग्गजों की तुरंत ही अर्जेंट मीटिंग बुलाई गई। अभी फिल्मी संस्थाओं के पदाधिकारी उसमें उपस्थित हो गए।
सारा माजरा उनके सामने पेश कर दिया गया और तुरंत ही कार्यवाही शुरू हो गई। गृह मंत्रालय से लेकर पीएम हाउस तक उनके फोन घनघना उठे। इस पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए गृह मंत्रालय एक्शन में आ गया। तत्काल ही गृह सचिव का फोन टीकमगढ़ के पुलिस कमिश्नर को पहुंच गया। कमिश्नर दयाल के पास पहले से सारी रिपोर्ट थी। सर, उनमें से कोई जीवित नहीं बचा, सब गहरी खाई में समा गए। तो उनके शव क्यों नहीं खोजे गए? सचिव ने नाराजगी भरे स्वर में पूछा। ये वन विभाग का काम है सर, उन्हें सर्च ऑपरेशन चलाना चाहिए था। तो सर्च ऑपरेशन क्यों नहीं हुआ? सर, इसकी जवाब तलबी वन विभाग से लटनी चाहिए। शायद रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए उनके पास पर्याप्त सामान नहीं होगा। हम तो उनकी रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं। सचिव नव फोन काट कर वन विभाग के सीनियर पदाधिकारियों को फोन लगा दिया। Yes sir. जो फिल्म यूनिट आखिरी सड़क पर फंस गई है उसका क्या रहा? वो क, क, कौन सी सर? नॉनसेंस, आपको अभी सस्पेंड कर दिया जाएगा। सचिव ने बुरी तरह खड़खड़ाया। तुम लोग सरकारी दामाद हो ना, मुफ्त का वेतन लेते हो और अय्याशियां करते हो। जंगल के रिजोर्ट में तो तुम लोगों की खूब पार्टियां चलती हैं। स, सर, मुझे केस की डिटेल तो बताइए। क्या टीकमगढ़ के पुलिस कमिश्नर ने एक फिल्मी यूनिट के खाई में गिर जाने की रिपोर्ट तुम लोगों को नहीं दी? एक मिनट, मैं पता करता हूं। पता करके हमें फौरन रिपोर्ट दो। अब वो विभाग में हड़कंप मच गया। पुलिस कमिश्नर की रिपोर्ट उनकी फाइलों में दबी हुई थी, उसे खंगाला गया। रिपोर्ट पहली बार सीनियर अधिकारी की टेबल पर पहुंची। उसने जल्दी जल्दी रिपोर्ट पढ़ी और फिर गृह मंत्रालय को फोन लगा दिया। सचिव ने उसकी कॉल रिसीव की। रिपोर्ट मिल गई सर, उसने कहा। मिल गई का क्या मतलब हुआ? उस पर एक्शन क्यों नहीं हुआ? सर, उस घाटी में सर्च ऑपरेशन चलाने के लिए हमें हेलीकॉप्टर की जरूरत पड़ेगी। तो आपने डिमांड की क्या? नो सर, हमने अभी तक एक्शन ही नहीं लिया। अब मेरी बात गौर से सुनिए। सेंटर से एक टास्क फोर्स रवाना की जा रही है। वे लोग हेलीकॉप्टर से ही आएंगे और आपकी टीम से संपर्क कर लेंगे। हम दो हेलीकॉप्टर कल सुबह तक रवाना कर देंगे। तुम लोग अपनी टीम को रेडी रखो। तुम्हें उन लोगों की लिस्ट भी मिल जाएगी जो आखिरी सड़क की तरफ गए हैं। उनमें से हर कोई मिलना चाहिए, जिंदा या मुर्दा। शायद वे लोग बीस पच्चीस की तादाद में हैं।
Okay sir. उस पूरे इलाके का चप्पा चप्पा छान मारो और स्थानीय पुलिस से संपर्क बनाकर रखो। अगर उनकी जरूरत पड़ी तो साथ ले लो। रेस्क्यू ऑपरेशन में किसी तरह की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, समझे? जी सर। और सचिव ने फोन काट दिया। अगली सुबह दो हेलीकॉप्टर राजधानी से कूच करने का फरमान आ गया। उनमें आठ कमांडर सवार थे, जो इस तरह के ऑपरेशन के लिए एकदम फिट थे। उनके प्रत्येक कॉप्टर में चार चार कमांडो थे। पैराशूट इत्यादि की पूरी व्यवस्था कर दी गई थी। उन्हें टीकमगढ़ पहुंचना था। दीपक के पास मुंबई से फोन कॉल आ गई। सूचना दे दी गई है कि गृह मंत्रालय एक्शन में आ गई है। कमीने पुलिस वाले, दीपक पुलिस वालों को गालियां देने लगा। बिना पैसा खाए डकार ही नहीं लेते। ये भी नहीं देखा कि उसमें बॉलीवुड के स्टार्स भी हैं, नामचीन प्रोड्यूसर, डायरेक्टर हैं। इन सबको नौकरी से बर्खास्त कर देना चाहिए। पता नहीं उन लोगों पर क्या बीत रही होगी। दीपक का सारा क्रोध पुलिस वालों पर फट गया। हवेली की बाहरी दीवारें पत्थरों को तराश कर बनाई गई थी। दाईं तरफ उसी दीवार से जुड़े दो कमरे थे जो शायद नौकरों के लिए बनाए गए थे। हवेली की मुख्य द्वार ही उन कमरों की पिछली दीवार थी। इनमें छत की जगह टीन शेड पड़े हुए थे जो ढलुआ थे, ताकि बारिश का पानी ना रुक सके। दोनों कमरों के दरवाजे खुले हुए थे। खन्ना एक कमरे में दाखिल हुआ। बराबर में दूसरा कमरा भी था। बासु दूसरे कमरे को देखने लगा। इन दोनों कमरों में कबाड़ भरा पड़ा था। कमरों की पिछली दीवार पर सामान रखने के लिए लकड़ी के फट्टों को रखकर खांचे बनाए गए थे और इन खांचों में सामान पड़ा हुआ था। एक में तो बिल्डिंग मटेरियल का सामान था। सीमेंट के कट्टे, बजरी वगैरह बोरों में भरकर रखी गई थी। खन्ना ने उन पर सरसरी निगाह डाली। कमरे में एक चारपाई भी पड़ी थी जिस पर एक गठरी रखी हुई थी। खन्ना ने गठरी को टटोल कर देखा। वो बिस्तर था। दीवार पर एक लालटेन भी रखी हुई थी। एक चीज जो खन्ना ने महसूस की वो ये कि वहां धूल नहीं जमी हुई थी। कमरा साफ सुथरा था और बिस्तर पर भी धूल नहीं थी, जबकि दूसरे वाले कमरे में धूल और जाले पड़े हुए थे। उस कमरे को बासु चेक कर रहा था। दोनों कमरे आजू बाजू में बने थे। डॉक्टर बासु जिस कमरे को देख रहा था, खन्ना ने भी वो कमरा देखा, लेकिन पहला वाला कमरा बासु ने नहीं देखा था। डॉक्टर बासु, आप इधर आओ, खन्ना ने कहा। बासु उस कमरे से बाहर आ गया। खन्ना उसे बराबर वाले कमरे में ले गया, लेकिन बासु की समझ में नहीं आया कि खन्ना ने उसे यहां क्यों लाया है। क्या कुछ फर्क लगा?
किस बात में? दोनों कमरों में, खन्ना ने कहा। नहीं, दोनों कमरे एक जैसे हैं। दोनों में कबाड़ और दूसरी जरूरत का सामान पड़ा है। शायद इनमें निर्माण करने वाले मजदूर रहते होंगे। सो तो है, मैं ये नहीं पूछ रहा। तो फिर? एक कमरा तो धूल मिट्टी से अटा पड़ा है, दूसरा एकदम साफ सुथरा है, जैसे इसे अब भी कोई यूज करता हो। यहाँ एक लालटेन भी रोशनी के लिए टंगी है, जबकि दूसरे कमरे में नहीं है। इन कमरों में जनरेटर का कनेक्शन नहीं है। अलबत्ता कमरों के सामने झाड़ झंकाड़ जरूर उगे हुए हैं। इन झाड़ों ने कमरे को सामने से ढक दिया है। इसी वजह से ये अभी तक किसी को नजर नहीं आए। आप कहना क्या चाहते हैं? यहां कोई रहता है। रहने वाला अब कहां है? पता नहीं। कहीं आप ये तो नहीं कहना चाहते कि वो बोना इसी कमरे में रहता है? खन्ना ने झुककर चारपाई के नीचे देखा। नीचे एक संदूक पड़ा था। संदूक पर बड़ा सा ताला लटक रहा था। फिर उसे चारपाई के नीचे रखा कुछ और सामान भी नजर आया। एक बोरा और रखा था। खन्ना ने बोरा बाहर खींच लिया। इस बोरे पर सुर्खी जमी हुई थी और दुर्गंध आ रही थी। जो चीजें पहले नजर नहीं आई थी, अब नजर आ रही थी। कभी कभी सामने रखी चीज भी नजर नहीं आती। साइड की दीवार पर एक पर्दा खींचा हुआ था। बासु ने वो पर्दा हटाया तो दीवार पर कुछ चीजें टंगी नजर आई। ये हथियार किस्म की चीजें थी। तलवार, खंजर, तीर कमान, चाकू, छुरी, सबको दीवार पर बड़े करीने से फिक्स किया गया था। उनमें एक कोड़ा भी था। जरा देखना तो, बासु ने कहा। खन्ना उस बोरे को खोल रहा था जिससे दुर्गंध आ रही थी और फिर उसे उबकाई सी आ गई। उसने फौरन बोरी बंद करके खाट के नीचे सरका दिया। ये कमरे शायद पहले किसी ने नहीं देखे थे, या संभव है इनके दरवाजों पर ताले पड़े हों और इसे खोलने की जरूरत महसूस ना की गई हो। खन्ना ने उठकर जब दीवारों पर टंगे हथियार देखे तो वो फिर से चौंक पड़ा। अब इस बात में कोई शक नहीं रहा कि जिस बोने का जिक्र बार बार आ रहा है वो इसी में रहता है। लेकिन इस वक्त वो कहाँ है? बासु ने प्रश्न किया। वो मेन गेट के रास्ते बाहर भी आता जाता होगा, खन्ना ने अंदाजा लगाया। मुमकिन है दिन में बाहर रहता हो और रात को यहां। इसका मतलब वो इस वक्त बाहर है, बासु ने कहा। और अब चूंकि गेट पर पत्थरों की दीवार चिन दी गई है, इसलिए वो अंदर नहीं आ पाएगा।
बोरे में इंसानी कलेजे रखे हुए हैं, खन्ना बोला। आओ अब्बास और मधुर को खबर कर दें कि हमें एक सफलता मिल गई है। और दोनों कमरे से बाहर आ गए। मधुर और अब्बास जनरेटर वाले रूम में पहुंचे। उन्होंने उसकी दीवारें अच्छी तरह चेक की। वहां से हवेली के अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं था। उस कमरे में कुदाल फावड़े जरूर पड़े थे और कुछ पेंट्स के डिब्बे भी पड़े थे। आगे झाड़ झंकार के कटीले पौधे उगाए थे, फिर भी वो उनमें रास्ता बनाते हुए आगे बढ़ते रहे। हवेली की बाहरी दीवार का हर हिस्सा उन्होंने चेक किया। उन्हें कोई ऐसी जगह नहीं मिली जहां से हवेली के अंदर जाया जा सके। सवाल इस बात का है कि जब इमारत में दाखिल होने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है तो फिर वो अंदर कैसे पहुंचता है? अब्बास ने पूछा। वही रास्ता तो तलाश करना है। पिछली रात माना कि भुवन हवेली के बाहर था, पर अंदर तो जितेश और शंकर पहरा दे रहे थे और दोनों ड्राइंग रूम में मौजूद थे। मेरे ख्याल से वो हवेली के मुख्य द्वार से ही अंदर आता जाता है। अब्बास को अपने सवाल का जवाब खुद ही मिल गया। कैसे? अब सुनो, सुलेमान और चोटी वाला का कत्ल हुआ तो सुलेमान मेन डोर खोलकर बाहर आ गया था। शायद ये उस बोने की चाल थी कि कोई हवेली का दरवाजा भीतर से खोले। उसने सुलेमान खुलवा लिया और पिछली रात को दरवाजा खुला ही था। भुवन खुद बाहर था। उसने पहले भुवन का कत्ल किया, फिर अंदर चला गया। दोनों बातें करते हुए आगे बढ़ रहे थे। हवेली के पिछले हिस्से में नीम का एक बड़ा सा वृक्ष था, जिसके नीचे चबूतरा बना हुआ था। दोनों थके हारे से चबूतरे पर आकर बैठ गए। पहले हमें यह फैसला करना पड़ेगा कि अब तक जितने भी कत्ल हुए हैं वो इसी बोने ने किए हैं, अब्बास ने सवाल खड़ा किया। और किसी का अस्तित्व हमें नजर भी तो नहीं आया, मधुर ने जवाब दिया। लेकिन बौने का अस्तित्व हर जगह है, बैरियर खोलने से लेकर पिछली रात गेट में एंटर होने तक। तुम भी ये कहते हो कि गेट इलेक्ट्रॉनिक है, तो क्या बोने के पास रिमोट है? यकीनन। अब ये फैसला भी कर लेते हैं कि बोना जिंदा इंसान है या मुर्दा। रूहों को गेट के उस पार निकलने के लिए रिमोट की जरूरत नहीं पड़ती, मधुर बोला। इसका मतलब वो जिंदा इंसान है। नहीं, मैं तुम्हारे तर्क से सहमत नहीं हूं। शैतानी रूहें दो किस्म की होती हैं। मसलन अगर ड्रैकुला को हम हवेली में आना होगा और इस पर इलेक्ट्रॉनिक लॉक है तो उसे भी रिमोट की ही जरूरत पड़ेगी। शरीर आर पार नहीं निकल सकता। बिना शरीर वाली आत्मा आर पार जा सकती है। जो रूहें किसी कारणवश अपना शरीर फिर से भौतिक रूप में हासिल कर लेती हैं, जैसे ड्रैकुला।
वो इंसानी खून पीकर अपने शरीर को जिंदा रखता है। दूसरी रूह वो है जो इंसानी खाके में नजर तो आ सकती है पर उसे छुआ नहीं जा सकता, जबकि ड्रैकुला को छुआ जा सकता है। इतना कहकर अब्बास खामोश हुआ। अब क्या कहते हो? उसने मधुर से सवाल किया। मेरे ख्याल से बोना ड्रैकुला की नस्ल का प्रेत है, मधुर बोला। थोड़ी देर पहले तो तुम कह रहे थे कि वो जिंदा इंसान है। दोनों ही बातें हो सकती हैं, मधुर ने जवाब दिया। इसका मतलब हम कंफ्यूज हैं और इसी वजह से हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पा रहे हैं। फिर खामोशी छा गई। ड्रैकुला किस्म की रूहें वो रात को ही जागती हैं, दिन का उजाला उन्हें लुंज पुंज कर देता है। सूर्यास्त होते ही उनका शरीर जाग जाता है, अब्बास ने जवाब दिया। इनमें से कुछ ऐसी ताकतवर रूहें भी होती हैं जो दिन में भी काम कर सकती हैं। ये अलग बात है कि दिन में उनकी ताकत कुछ कम होती है। अगर वो बोना प्रेत है तो उसका मकसद साफ है। वो सब लोग जिन्हें उसने मारा है उसे वो कब्र खोदकर अपनी तरह बना सकता है। उसने पहले भी ऐसा किया होगा। हम लोग उसके पहले शिकार नहीं हो सकते। यहाँ और भी ऐसी गंदी रूहें होंगी। हो सकता है उनके लिए हवेली में आना मना हो, वरना हमें चट करने में उन्हें एक ही रात लगती और हमारी गोलियां उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाती। क्या वजह है जो इस तरफ कोई नहीं आता? दीपक चुप तो नहीं बैठा होगा। फिर पुलिस हमें तलाश करते हुए यहां तक क्यों नहीं आई? इसका मतलब इस किस्म के हादसे यहां पहले भी हो चुके हैं, इसलिए तो वो सड़क ब्लॉक की गई और उस पर चेतावनी लिख दी गई। मेरा यकीन कहता है कि बोना यहां अकेला नहीं होगा। और अगर ये मान लिया जाए कि बोना कोई प्रेत नहीं है तो? मधुर ने प्रश्न किया। तो उसकी हमसे क्या दुश्मनी है जो उसने हमें यहां घेर लिया और सबको मारे जा रहा है? उसका जो भी प्रयोजन है वो अब तक तो सामने आ जाना चाहिए। मसलन अगर हमारा किडनैप फिरौती के लिए किया गया है तो वो सामने आ जाता, वो हमारे फोटो खींचता या वीडियो बनाकर उन लोगों को भेजता जहां से उसे फिरौती की रकम मिल जाती। किसी को मारने से उसे क्या हासिल होने वाला है? मेरे ख्याल से तो फिरौती इसकी वजह नहीं हो सकती, मधुर बोला। तो फिर किसी ने हम सबको खत्म करने का प्लान बनाया है। यहाँ पहले कुछ हादसे हुए होंगे, जैसे हमारी गाड़ियां तबाह हो गई, कुछ लोग मरे होंगे, कुछ अफवाहों ने हवा बनाई होगी कि इस गांव में भूत प्रेत हैं। सड़क ब्लॉक कर दी गई। कातिल ने इसी का लाभ उठाया।
क्या तुम ये कहना चाहते हो कि कातिल ने इतना तगड़ा इंतजाम किया, फोन लॉक करने के लिए जंपर लगवाए, फोन का नेटवर्क जाम कर दिया और इस गांव को भी खरीद लिया? हवेली में उसने हासिल कर ली। चट्टान जो बीएमडब्ल्यू पर गिरी वो उसी ने गिराई, पेड़ भी उसी ने काट कर डाला, ऑडी पर गिरने वाला पेड़ भी उसी ने गिराया, और वो भी सिर्फ एक आदमी ने। आदमी भी तीन फुट का। पगला गए हैं क्या? ये सारा नेटवर्क बनाने में महीनों लगते हैं। हाँ तो लंबे प्लान के लिए लंबी तैयारी होती है, कई बरस भी लग सकते हैं। और अगर हम इस लोकेशन पर ना आते तो क्या वो हमारे आने का इंतजार में यहाँ बरसों बरस बिताता? ये भी तो हो सकता है कि पूरी योजना बनाने के बाद उसी ने हमें यहाँ पहुंचने पर मजबूर किया हो। एक काम करो, ये एक्टिंग वैक्टिंग छोड़ो, उपन्यास लिखना शुरू कर दो। लिख कर बताओ कि ये प्लान कैसे बन सकता है। शायद मैं लिखने में कामयाबी हासिल कर लूं। चले। अब्बास उठ खड़ा हुआ। फिर दोनों किसी नतीजे पर ना पहुंचकर आगे बढ़ गए। खन्ना और बासु से सामना हुआ। वो दूसरी तरफ से चक्कर काटकर आ गई। तुम्हें इतनी देर कैसे हो गई? अब्बास ने पूछा। हम तो नीम के चबूतरे पर बैठे तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। खन्ना ने सारी बात बता दी। अब्बास ने मधुर की तरफ देखा। मधुर ने सहमति हिलाई और फिर वो उसी दिशा में चल पड़े जहां से खन्ना और बासु आए थे। खन्ना उन्हें उसी कमरे में ले गया जो उसने देखा था। अब्बास और मधुर ने कमरे का निरीक्षण किया। जब बोरे में रखे इंसानी मांस के लोथड़े देखे तो वो नाक बंद करके बाहर आ गए। ये शैतानी रूहों का भोजन है, अब्बास बोला, जिसे वो यहां जमा कर रहा है। आ गई बात समझ में? वो बाहर अपने साथियों को ये भोजन परोसेगा और मेरा यकीन है कि उसने कब्रें जो हमने बनाई हैं उन्हें भी खोदा होगा और सबके कलेजे निकाले होंगे। अर्थात अब्बास ने मोहर लगा दी थी कि बोना प्रेत है, लेकिन मधुर का दिल अब भी ये मानने को तैयार नहीं था। वो मन ही मन सारे घटनाक्रम के तार जोड़ रहा था। अब वो काम समाप्त करके हवेली के द्वार पर आ गए, लेकिन हवेली का दरवाजा अंदर से बंद था। बारी बारी सबके रिएक्शन गए। किसने बंद किया इसे अंदर से? मधुर हड़बड़ाया। दरवाजा इतना भारी था कि उसे थपथपाकर बजाने से कोई लाभ नहीं होता। अगर उसे नॉक किया जाता तो आवाज अंदर तक नहीं जाती। पहले वहां एक सांकल रही होगी जिसका कुंडा था, पर सांकल नहीं थी। अंदर चार लोग हैं, अब्बास बोला। विलाशा, पायल, हरीश और विपुल भाई। दरवाजा इनमें से ही किसी ने बंद किया है।
पांचवां भी हो सकता है, मधुर बड़बड़ाया, फिर वो दौड़ पड़ा। मधुर विलाशा वाले कमरे के बाहर पहुंच गया। इस वक्त उसके जहन में एक ही बात थी, कोई हम में से है जो सबको मार डालना चाहता है और बोना उसी का साथी है। वो केवल विलाशा पर भरोसा कर रहा था और वो ठीक उस बेडरूम के नीचे आकर रुका जिसमें वो विलाशा के साथ था। उसी बेडरूम की खिड़की से उसने रात का मंजर देखा था, लेकिन खिड़की पर लोहे की ग्रिल थी, इसलिए वो खिड़की के अंदर नहीं जा सकता था। उसने एक जंप मारा और खिड़की की ग्रिल को पकड़कर खुद को ऊपर उठाया। खिड़की बंद थी। एक हाथ से बैलेंस बनाकर उसने खिड़की को जोर जोर से नॉक किया। एक मिनट बाद ही खिड़की खुल गई और विलाशा का चेहरा नमूदार हुआ। विली, उसने हांफते हुए कहा, हवेली का दरवाजा किसी ने अंदर से बंद कर दिया है। अ, किसने? विलाशा ने हैरानी से पूछा। पता नहीं, तुम उसे खोल सकती हो, खोलो। एक मिनट, और अपना माउजर ले लो। कोई भी तुम्हें रोकने की कोशिश करे तो गोली चला देना। Okay, don't worry. विलाशा खिड़की से मुड़ गई। मधुर नीचे उतर गया। मधुर के पीछे अब्बास और खन्ना भी वहीं आ गए थे। डॉक्टर बासु दरवाजे के बाहर ही खड़ा था। खन्ना ने उसे वहीं रहने की हिदायत दी थी। कुछ देर में ही विलाशा खिड़की पर दिखाई दी। दरवाजे पर अंदर से एक बड़ा ताला पड़ा है, उसे खोला नहीं जा सकता। वहां हरीश, विपुल और पायल भी हैं, उनकी मदद लो। वेट। विलाशा फ्रेम से आउट हो गई। वो दोबारा वापस आई। वो बेहद घबराई हुई थी। चेहरे पर दहशत बरस रही थी। वो कुछ बोलना चाहती थी पर बोल नहीं पा रही थी। क्या हुआ? मधुर ने चीख कर पूछा। दो ततो मरे पड़े हैं और पायल दरवाजा नहीं खोल रही है। क्या हुआ उनको? मर गए, विलाशा ने हकलाकर कहा। शायद पायल भी। उन सबकी कंपकपी छूट गई। क, क, किसी ने उन्हें मार डाला? अपने कमरे का दरवाजा बंद रखो। हाँ, वो बंद है, विलाशा ने कांपते स्वर में कहा। ओ गॉड, अब खन्ना की टांगे कांपी और अब्बास ने अगर उसे संभाल ना लिया होता तो वो धड़ाम से नीचे गिर पड़ता। वो पसीने पसीने हो रहा था। विलाशा की जान खतरे में है, मधुर ने कहा। हमें किसी भी सूरत में अंदर जाना होगा। मगर कैसे? अब्बास ने पूछा। दरवाजा तोड़कर। पर दरवाजा बहुत भारी है, उसे कैसे तोड़ा जा सकता है?
यहां कुछ कुदालें पड़ी हैं, अब्बास मेरे साथ आओ। खन्ना तो कांप रहा है। अब्बास खन्ना को संभाले हुए था। इन्हें नीम के चबूतरे पर लिटा देते हैं। अब्बास और मधुर ने मिलकर खन्ना को उठाया और नीम के चबूतरे पर लाकर लिटा दिया। उसके बाद उन्होंने जनरेटर रूम से दो कुदालें उठा ली। मैं कहता हूं ये भूत प्रेतों का काम नहीं है, मधुर ने चीखते हुए कहा। बौना अंदर ही है। दोनों हवेली के मुख्य द्वार पर आ गए। तभी हवेली के अंदर से माउथ ऑर्गन बजने की आवाज सुनाई दी। धुन बज रही थी, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम। दरवाजे पर कुदालों का प्रहार शुरू हो गया। रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हो गया। दोनों हेलीकॉप्टर टीकमगढ़ पहुंच चुके थे। वे गूगल मैप द्वारा आगे बढ़ रहे थे। दोनों कॉप्टर वन विभाग के कंपाउंड में लैंड हो गए। वहां से एक गाइड को साथ लिया। उन्होंने किसी प्रकार का विलंब नहीं किया। दोनों कॉप्टर एक दूसरे को फॉलो करते हुए उस खाई के ऊपर पहुंच गए जहां से नीचे पड़ी वैनिटी नजर आ रही थी, पर वहां कैप्टर लैंड करने की जगह नहीं थी। एक दो चक्कर मारकर वो ऐसी कोई जगह तलाश करते रहे, पर ऐसी कोई जगह नहीं दिखाई दी। अब दोनों कॉप्टर के कमांडोज रस्सियों के सहारे खाई में कूद गए। वन विभाग की दो गाड़ियां और दो पुलिस फोर्स की गाड़ियां सड़क पर इस जगह पहुंच गई थी जहां से वैनिटी खाई में गिरी थी। आगे जाने का रास्ता बीएमडब्ल्यू की वजह से ब्लॉक था। गाड़ियां आगे नहीं जा सकती थी। मलबे से बीएमडब्ल्यू को निकालो, टीम कमांडर ने कहा, ताकि आगे जाने का रास्ता खुल सके। गाड़ियों में पत्थर तोड़ने के लिए हथौड़े और कुदालें भी थी, फावड़े बेलचे भी थे। अधिकारी का आदेश पाते ही जवान नीचे उतरकर काम पर लग गया। कमांडोज रस्सी के सहारे नीचे उतर चुके थे। दोनों वैनिटी का कचूमर निकल गया था। कमांडो ने उनके बंद दरवाजे उखाड़ फेंके। एक वैनिटी बिल्कुल खाली थी। दूसरी वैनिटी में पांच लोगों के शव शत विक्षत हालत में पड़े हुए थे। लाशों को बाहर खींचने का काम शुरू हो गया। हेलीकॉप्टर वापस मुड़कर एक समतल मैदान में लैंड हो गया जो पहाड़ी के टॉप पर था। उन्हें जगह मिल गई थी। सभी कमांडोज के पास रेडियो सेट था जो उनके हेलमेट में फिक्स था। ये बिल्कुल आधुनिक किस्म की रेडियो फ्रिक्वेंसी वाले सेट थे जो यहाँ काम कर रहे थे। कमांडोज अपनी रिपोर्ट दे रहे थे। कमांडोज की सूचना के अनुसार वहां पांच लोगों के शव के अतिरिक्त कोई शव नहीं था। फिर भी वो आसपास तलाश कर रहे थे। धीरे धीरे शाम ढलने को आ गई और अंधेरे की चादर पसरने लगी। शवों को एक जगह रखकर उन्हें निकालने का काम अगले दिन के लिए छोड़ दिया गया। हेलीकॉप्टर कमांडोज को लेने के लिए पहुंच गए और रस्सियों के द्वारा ही उन्हें वापस कॉप्टर में चढ़ा लिया गया।
कुदालों के लगातार प्रहार से उन्हें कुछ कामयाबी मिल गई। दरवाजे में इतना बड़ा सुराग बन गया कि एक आदमी अंदर जा सके। ये दिलेरी मधुर ने ही दिखाई। चबूतरे पर रेस्ट करने के बाद खन्ना भी वहां आ गया। उसे अकेले में डर महसूस हो रहा था। मधुर के हाथ में गन थी। उसने ड्राइंग रूम का निरीक्षण किया। वो बेहद चौकन्ना था। जरा सी आहट पाते ही एकदम टर्न करके दोनों हाथों से गन तान देता। ड्राइंग रूम में कोई नहीं था। हर तरफ खामोशी थी। फिर अब्बास ने बाहर से आवाजें दी। मधुर ड्राइंग रूम का चक्कर काटकर विलाशा के बेडरूम तक दबे कदम आगे बढ़ा। उसे लगा जैसे कोई उसे देख रहा है। वो चौंक चौंक कर पलट जाता, पर वहां कोई नहीं था। उसने विलाशा के बेडरूम का दरवाजा नॉक किया। मैं मधुर, उसने कहा। अंदर आहट हुई। फिर विलाशा ने दरवाजा खोला। उसके हाथ में माउजर था। मधुर जल्दी से अंदर आ गया। साथ ही उसने दरवाजा बंद कर दिया। वो दोनों, विलाशा ने कांपते स्वर में कहा। डरो मत, मैं आ गया हूं। वो यही है, अंदर, विलाशा बोली। जानता हूं, मधुर बोला। हमें हिम्मत से काम लेना है। अब हम उसे हवेली से बाहर निकलने का मौका नहीं देंगे। तभी अब्बास की आवाज सुनाई दी, मधुर, मुझे अंदर खींचो, मैं फंस गया हूं। बासु और जगह बनाने के लिए कुदाल चलाने लगा। एक प्रहार अब्बास के सीने के पास लगा था। ए, रुको, मुझे चोट लग सकती है। मधुर और विलाशा दोनों ही वहां आ गए। मधुर ने ताले को देखा। पीछे हटो अब्बास, उसने कहा। अब्बास पीछे सरक गया। उसका सिर सुराख से अंदर आ गया था। मुझे एक कुदाल दो, मधुर ने कहा, मैं ताला तोड़ता हूं। अब्बास ने एक कुदाल अंदर सरका दी। मधुर ने कुदाल ले ली। विलाशा विलाशा स्टोर रूम में पहुंची। उसने एक ठोकर मारकर दरवाजा खोल दिया। माउजर उसके हाथ में था। उसने स्टोर रूम में एक सरसरी निगाह दौड़ाई। फिर उसकी निगाह एक हथौड़े पर पड़ गई। वो इस वक्त किसी की तौर पर खौफजदा नहीं था। ऐसा लग रहा था जैसे उस पर चंडी सवार हो गई हो। जब उसे अंदर कोई भी आहट महसूस नहीं हुई तो उसने अंदर कदम रखा और हथौड़ा उठा लिया। हथौड़ा उठाकर वो हवेली के ड्राइंग रूम में आ गई और ताले पर हथौड़े से प्रहार करने लगी। कुछ ही देर में ताला टूट गया। मधुर ने हवेली का दरवाजा खोल दिया। अब्बास, खन्ना और बासु लड़खड़ाते हुए अंदर आ गए। मधुर ने तुरंत हवेली का दरवाजा अंदर से बंद कर दिया। थोड़ी देर तक वो सब गहरी गहरी सांसें लेते रहे। विलाशा, तुम यहीं रहोगी। अगर वो बौना नजर आए तो बेधड़क उसे गोली मार देना। वो अंदर ही है। ये ताला उसी ने लगाया है ताकि हम लोग अंदर ना घुस सकें। अब्बास, हम दोनों हवेली का कोना कोना छान मारेंगे। आओ।
अब्बास मधुर के साथ चल पड़ा। खन्ना एक सोफे पर ढेर हो गया। बासु की हालत भी कुछ ठीक नहीं थी। सबसे पहले मधुर और अब्बास ने ग्राउंड फ्लोर के सर्चिंग ऑपरेशन शुरू किया। ग्राउंड फ्लोर पर तीन बेडरूम थे। तीनों बेडरूम से अटैच बाथरूम था। इसके अतिरिक्त एक कॉमन बाथरूम, एक किचन, दो स्टोर रूम थे। ग्राउंड फ्लोर पर एक बेडरूम में विपुल को रखा गया था। विपुल उस वक्त बेहोश हो गया था। पहले वो उसी बेडरूम में दाखिल हुए। विपुल बेड की बजाय फर्श पर पड़ा हुआ था। फर्श पर खून फैला हुआ था। विपुल का सिर तरबूज की तरफ फट गया था और उसके आसपास खून का तालाब सा बन गया था। विपुल उस वक्त भी सफेद सूट पहने हुए था, जो इस वक्त खून के धब्बों से सना हुआ था। क्या तुमने एक बात नोट की? अब्बास ने कहा। जिस हथौड़े से विलाशा ताले पर चोट कर रही थी, उस पर खून लगा हुआ था। मैंने बाहर से देखा था। क्या? पर मैं तो नहीं देख पाया, मधुर बोला। उस वक्त तुम ताला तोड़ने में बिजी थे और मैं उस सुराग से तुम दोनों को देख रहा था जिससे तुम अंदर आए थे। इसका मतलब उसी हथौड़े की चोट विपुल भाई के सिर पर मारी गई थी। यकीनन ऐसा ही हुआ होगा, अब्बास बोला। विपुल को बेड पर लिटाया गया था। हाँ, और हत्यारे ने पहला वार बेड पर ही किया था। ये देखो, बेड की चादर भी खून से रंगी हुई थी। बेड पर खून की लकीर भी बनी हुई थी। फिर उसने विपुल को नीचे खींचकर गिरा दिया और ताबड़तोड़ प्रहार करके उसका पूरा सिर चकनाचूर कर दिया। विपुल ऐसी पोजीशन में नहीं था जो उसका विरोध कर पाता। मधुर ने बेडरूम से अटैच बाथरूम चेक किया। बाथरूम खाली था। उसने वार करने के बाद हथौड़ा स्टोर रूम में रख दिया था, मधुर बोला। विलाशा हथौड़ा स्टोर से ही लेकर आई थी। दोनों बेडरूम से बाहर आ गए। फिर वो दूसरे बेडरूम के दरवाजे पर आए। आगे मधुर था। वो गन ताने हुए था। उसने धीरे से दरवाजा खोला और फुर्ती से अंदर दाखिल होकर वापस दरवाजे की तरफ देखा। दरवाजे की आड़ में कोई नहीं था। अब्बास अभी बाहर ही खड़ा था। वो राहदारी में इधर उधर देख रहा था। फिर वो भी अंदर दाखिल हो गया। यहाँ बेड पर हरीश चित पड़ा हुआ था। उसकी आंखें खुली थी, एकदम स्थिर, बाजू दोनों तरफ फैले हुए थे। उसके एक हाथ की मुट्ठी बंद थी। एक हाथ की उंगलियों में उसने दो अंगूठी पहनी हुई थी। गले में गणपति का लॉकेट था। उसकी जुबान बाहर निकली हुई थी। इसे गला घोंट कर मारा गया है, ये देखो, मधुर ने कहा। हरीश के गले में एक पतली नायलॉन की डोरी फंसी हुई थी, जो अब भी बंधी हुई थी। अब्बास ने बेडरूम का बाथरूम भी देख डाला। बाथरूम खाली था। क्या तुम्हें लगता है वो हवेली में अब भी मौजूद है?
सिवाय दरवाजे से बाहर निकलने का कोई रास्ता भी तो नहीं है। मुमकिन है कोई और भी रास्ता हो, अब्बास बोला, जो हमारी नजर में नहीं आ रहा है। पायल का कमरा देखते हैं। पायल फर्स्ट फ्लोर पर थी। ग्राउंड फ्लोर पर तीसरा बेडरूम विलाशा का था। दोनों फर्स्ट फ्लोर पर आ गए। पायल के बेडरूम का दरवाजा अंदर से बंद था। मधुर ने दरवाजा नॉक किया। अंदर से कोई जवाब नहीं मिला। पायल, मधुर जोर से चिल्लाया, मैं मधुर, दरवाजा खोलो। नहीं खोलूंगी, पायल ने अंदर से जवाब दिया। तुम लोगों ने मेरे जीतू को मार दिया। पागल हो गई हो, अब्बास बोला, दरवाजा खोलो। तुम सब कातिल हो, पायल चीखी, मैं दरवाजा नहीं खोलूंगी। मैं जीतू को वापस, मेरे जीतू को वापस लेकर आओ। मेरे ख्याल से उसे अकेला छोड़ देना ही ठीक रहेगा। उसे सदमा पहुंचा है, अभी वो ठीक है। जब उसे भूख प्यास लगेगी तो खुद ही दरवाजा खोलेगी। वो खन्ना की मैनेजर है, खन्ना के कहने पर दरवाजा खोल देगी, अब्बास ने कहा। हम दूसरे कमरे देखते हैं। दूसरे कमरों में अब कोई नहीं था, सब खाली पड़े थे। हर तरफ वीराना पसरा हुआ था। सेकंड फ्लोर पर एक बड़ा स्टोर और था, उसमें सामान भरा पड़ा था। एक एक कनस्तर बोरों को उठा उठाकर देखा गया, बोरों को खोला भी गया, पर यह दिल बहलाने की बात थी। भला इतना शातिर हत्यारा बोरों में क्यों छुपता। छत भी सुनसान पड़ी थी। दोनों छत पर आकर ताजी हवा फेफड़ों में भरने लगे। डॉक्टर बासु ने सोचा कुछ खाने पीने का बंदोबस्त कर लिया जाए, कुछ नहीं तो चाय ही बना ली जाए। बासु को खाना बनाना आता था, लेकिन अभी चाय की तलब महसूस हो रही थी। डॉक्टर बासु किचन में आ गया। हवेली के इस बड़े किचन में वो पहली बार आया था। आज सुबह से ही भागम भाग मची थी। किसी को भी खाने पीने की सुध नहीं थी। आज किसी ने चाय तक नहीं पी थी। बासु को ध्यान आया कि इसी किचन में शंकर को मारा गया था। उस वक्त जितेश ड्राइंग रूम में बैठा था। जब शंकर किचन में चाय बनाने आया होगा और फिर वो किचन से बाहर नहीं जा सका। इसी जगह उसकी तलाश, उसकी लाश मिली थी। हवेली के अंदर से अगर कोई किचन में आता तो उसे देख लिया जाता। तो क्या वो बोना बाहरी दीवार के रास्ते सीधा किचन में आया था? बासु सोच रहा था कि यह सवाल पहले किसी के दिमाग में क्यों नहीं आया कि शंकर को किचन में मारने वाला किस तरह किचन में आया। शंकर और जितेश पहरा दे रहे थे। अगर कोई हवेली के मुख्य द्वार से अंदर आया होता तो उनकी नजर में जरूर आ जाता। बौने ने पहले इन दोनों को ही ठिकाने लगाया होगा, उसके बाद उसने अंदर मूव किया होगा।
अचानक बासु की निगाह किचन के स्लैब के चार फुट ऊपर खुले रोशनदान पर टिक गई। किसी का भी ध्यान अब तक उस तरफ नहीं गया था कि इस रोशनदान पर ना तो कोई ग्रिल है और ना ही कोई पट है। वो पूरी तरह चौपट खुला हुआ था। कोई भी इंसान उसमें से अंदर बाहर जा सकता था। बासु चाय बनाना तो भूल गया और स्लैब पर चढ़कर रोशनदान से बाहर झांकने लगा। बाहर सन्नाटा पसरा हुआ था। उसने नीचे निगाह डाली। रोशनदान के ठीक नीचे पत्थरों का एक चबूतरा सा बना हुआ था, जिस पर चढ़कर कोई भी उस रोशनदान तक पहुंच सकता था। उसने निगाह घुमाई तो वैसा ही एक चबूतरा और दिखाई दिया। किचन की दीवार कॉमन बाथरूम से जुड़ी हुई थी। ये चबूतरा बाथरूम के नीचे बना हुआ था और वहां भी रोशनदान खुला हुआ था। अब बासु की समझ में आ गया था कि बौना हवेली के अंदर आने के लिए इन्हीं दो रास्तों के प्रयोग करता है। वो इस रास्ते से अंदर आया, फिर शंकर का कत्ल करके इसी रास्ते से बाहर निकला होगा और जितेश का कत्ल करने के लिए रोशनदान से बाथरूम में एंटर हो गया। शॉवर चलने के कारण उसकी आवाज बाहर तक नहीं सुनाई दे सकती थी। शॉवर चलने की आवाज बासु को भी सुनाई दे रही थी। बासु ये बात मधुर और अब्बास को बताने के लिए स्लैब से नीचे उतरा और किचन से बाहर आ गया। खन्ना अभी तक बाथरूम में ही था। मधुर मुंडेर के पास खड़ा वीरान पूरे गांव की तरफ देख रहा था। वो कुछ सोच रहा था। अब्बास एक तरफ बैठा योगा का प्राणायाम करने में व्यस्त था। वो अपने शरीर में ऑक्सीजन द्वारा एक नई एनर्जी का फ्लो बढ़ाना चाहता था। अचानक मधुर मुंडेर से हटकर अब्बास के पास आकर बैठ गया। विराट खन्ना, वो हड़बड़ाया। क्या हुआ विराट खन्ना को? अब्बास ने चौंकते हुए कहा। क्या तुमने ये सोचा कि हम सबको कत्ल करने से किसी को क्या फायदा हो सकता है? यही गुत्थी तो समझ नहीं आ रही। अगर ये पता चल जाए कि जुर्म करने की वजह क्या है तो मुजरिम की शिनाख्त बड़ी आसानी से हो जाती है। वो जो कोई भी है, उसने पूरा काम एक मास्टर प्लान बनाकर किया और वो मास्टरमाइंड हम में से कोई भी हो सकता है। ये यस, वो हम में से कोई है, मधुर बोला। बहुत सोच विचार के बाद मैं किसी नतीजे पर पहुंचा हूं। कौन है? विराट खन्ना, मधुर ने कहा। दिमाग तो ठीक है ना तुम्हारा? पहले मेरी दलील सुन लो, उसके बाद बहस करना।
अब्बास खामोश रहा। उसने प्राणायाम की प्रक्रिया रोक दी। विराट खन्ना की पिछली दो फ़िल्में लगातार फ्लॉप हुई थी और वो सड़क पर आ गया था। फिर विपुल भाई को उसने तैयार किया कि उसकी फ़िल्म आखिरी सड़क को फाइनेंस कर दे। विपुल कैसे तैयार हुआ, ये मेरी जानकारी में नहीं है। विपुल को विलाशा ने तैयार किया था कि वो खन्ना को फाइनेंस कर दे। ओके। उसके बावजूद भी खन्ना ने पूरी यूनिट के कुछ खास लोगों का इंश्योरेंस करवाया। आउटडोर जाने पर सभी करवाते हैं, अब्बास का उत्तर था। मेरी जानकारी के अनुसार ये इंश्योरेंस करीब एक हज़ार करोड़ का हुआ है। उसमें जूनियर आर्टिस्ट शामिल नहीं थे और ना ही असिस्टेंट शामिल थे। इंश्योरेंस यूनिट के प्रमुख लोगों का करवाया गया। Hero, heroine, director, cameraman, makeup वगैरह हम सबके साइन लिए गए थे। तुम कहना क्या चाहते हो? अगर हम सबका कत्ल हो जाए तो खन्ना को फ़िल्म बनाए बिना ही एक हज़ार करोड़ का क्लेम मिल जाएगा। दो सौ करोड़ तो मेरा ही है, सौ करोड़ तुम्हारा है। अब बोलो, क्या ये एक हज़ार करोड़ का गेम नहीं है? अब्बास सोच में पड़ गया। थोड़ी देर खामोश रहने के बाद वो बोला, लेकिन वो बोना बोना एक खतरनाक मुजरिम है, मधुर बोला। हो सकता है उसका यहाँ कोई गैंग भी हो, जो भूत प्रेतों की अफवाह फैलाकर यहाँ लूटपाट करता हो। जो भी इस आखिरी सड़क पर आता है, ये गैंग उसे ज़िंदा वापस नहीं जाने देता। अगर वो प्रेत होता तो यहाँ और भी आत्माएँ होती। रहा इस हवेली का सवाल। चूँकि हवेली के वारिस पहले ही मर चुके हैं, इसीलिए इसका कोई उत्तराधिकारी यहाँ नहीं आया होगा। कोई आया भी होगा तो उसे मार दिया गया होगा। खन्ना ने किसी तरह इस गैंग से सेटिंग करने के बाद ये लोकेशन फाइनल करनी होगी। वो किसी न किसी माध्यम से बोने को सारी जानकारी देता होगा, वरना बोने को अंदर मौजूद हर आदमी के बारे में कैसे जानकारी हो सकती है? जैसे कौन किस बेडरूम में अकेला है, उसने अकेले शख्स पर ही वार किया है। जो किचन में गिरा वो अकेला था, जो बाथरूम में अकेला था वो भी अकेला था, भुवन बाहर अकेला था, डैनी छत पर अकेला था, चोटी वाला अकेला था, जोसेफ अपने कमरे में अकेला था, हरीश अकेला था, विपुल अकेला था। उसे किसने ये जानकारी समय समय पर दी? और इस वक्त विलाशा और पायल भी अकेली हैं। विलाशा तो तब तक दरवाज़ा नहीं खोलेगी जब तक मैं उसे आवाज़ नहीं दूँगा। और फिर विलाशा के पास गन भी है, वो पूरी तरह चौकस है। रहा पायल का सवाल तो वो दरवाज़ा खोल ही नहीं रही है।
तुम्हारी बात में दम तो है मधुर, अब क्या किया जाए? हमें खन्ना को बंधक बनाना होगा, उसे किसी एक कमरे में बंद करना होगा ताकि वो किसी भी सूरत में बौने से संपर्क ना कर सके। हम खन्ना से पूछताछ करेंगे, दो चार हाथ पड़ते ही वो सब उगल देगा। क्या ऐसा करना मुनासिब होगा? अब्बास दुविधा में था। अगर हमें जान बचानी है तो ऐसा करना ही होगा। अभी वो कुछ निर्णय कर ही रहे थे कि किसी के ऊपर चढ़ने की आहट सुनाई दी। दोनों चौकस होकर गुमटी के पास आ गए और दाएं बाएं पोजीशन ले ली। हाथ में माउजर लिए विलाशा गुमटी के बाहर आकर इधर उधर देखने लगी। मधुर और अब्बास आड़ में छिपे हुए थे। अचानक आहट पाकर विलाशा पलटी। उसकी गन मधुर और अब्बास की तरफ तन गई। उसने दोनों हाथों से गन थामी हुई थी। गन तो अब्बास और मधुर ने भी तानी हुई थी, पर फिर हाथ नीचे करते हुए गहरी सांस ले ली। अरे ये तुम हो? मधुर ने गहरी सांस ली। ओ गॉड, मैंने उसे देखा था। किसे? अब्बास ने पूछा। शायद वो नीचे किसी कमरे में घुस गया है। पायल, पायल के कमरे में, विलाशा बोली। उसने पहले मेरा दरवाजा नॉक किया, पर मैंने दरवाजा नहीं खोला। फिर आर्मी के बूटों जैसी आवाज दूर जाती सुनी। वो सीढ़ियां चढ़कर फर्स्ट फ्लोर की तरफ जा रहा था। उसके बूटों की आवाज सुनकर मैं समझ गई कि वही बोना है। मैंने समझा वो ऊपर चढ़ गया है, इसलिए मैं यहां तक आई। पर कमोन अब्बास, मधुर ने कहा। वे लगभग दौड़ते हुए नीचे आए। उन्होंने धाड़ धाड़ करके सभी कमरे खोल डाले, फिर अचानक ठिठक गए। विलाशा उनके पीछे पीछे थी। पायल गुमसुम सी बेड पर लेटी थी। वो जाग रही थी और वो सूनी छत को निहार रही थी। अचानक अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। उसकी निगाहें दरवाजे की तरफ पैन हुई। कक कौन है? उसने पूछा। जितेश। उसे जितेश की आवाज सुनाई थी। पायल को ध्यान ही नहीं रहा कि जितेश मर चुका है। वो बेड से उठी और लपक कर दरवाजे पर आई। फिर उसने दरवाजा खोला ही था कि कोई भद्दी सी चीज उसके कंधों पर आ चिपकी और उसके मुंह पर एक टेप चिपक गया। उसने अपनी गर्दन पर कसी दो टांगों को देखा जिसमें आर्मी बूट थी। उसकी गर्दन उन्हीं टांगों की गिरफ्त में थी और फिर दरवाजा भी अंदर से बंद कर दिया गया। पायल लड़खड़ाकर गिर पड़ी। फिर उसने उस बौने को देखा और खौफ से चीखना चाहा, पर चीख मुंह में ही फंसी रह गई। बौने ने अपना एक पैर उसके सीने पर रखा, फिर अपने पीठ से एक केन उतारी। केन का तरल पायल पर छिड़कने लगा। पायल तो बुरी तरह कांप रही थी। उसे पेट्रोल की गंध महसूस हुई। पायल ने उस पैर को सीने से हटाना चाहा जो बोने का पैर था और उसमें आर्मी बूट था।
वो अंगद की पैर की तरह जमा हुआ था। बौने ने अपना पैर हटाया और एक ठोकर पायल के सिर पर मारी। पायल बेहोश हो गई, वो औंधी हो गई। बौने ने अपने कमर पर लटक रहे केन से एक रस्सी निकाली और पायल के हाथ पीछे की तरफ बांध दिए। फिर उसने पेट्रोल बेड पर छिड़का। दूसरे कंधे पर लटकी लालटेन को उसने पायल पर उलट दिया। पायल के जिस्म ने आग पकड़ ली। बेड ने भी आग पकड़ ली। बौना उसके बाद दरवाजे से बाहर निकलकर ग्राउंड फ्लोर पर आया। उस समय बासु किचन में चाय बना रहा था। बोना उस बाथरूम में दाखिल हो गया जहां शॉवर चल रहा था और खन्ना शॉवर के नीचे बेहोश पड़ा था। बौने ने बाथरूम का दरवाजा अंदर से बंद किया और रोशनदान से बाहर निकल गया। उन्हें आग की बू महसूस हुई। फिर वो तेजी के साथ फर्स्ट फ्लोर पर आए और उनके छक्के छूट गए। पायल वाले कमरे में आग के शोले बाहर तक दिखाई दे रहे थे। वे तेजी के साथ उसी कमरे के बाहर आ गए। कमरे से आग के शोले बुलंद हो रहे थे। पायल आग के शोलों में घिरी हुई थी। वो फर्श पर औंधे मुंह पड़ी थी। कमरे में बेड भी आग के शोलों में घिरा हुआ था। मधुर ने कमरे में दाखिल होना चाहा, पर विलाशा ने उसका हाथ पकड़कर रोक लिया। हो सकता है वो अब भी अंदर हो, विलाशा ने कांपते स्वर में कहा। ऐसी की तैसी मधुर पागलों की तरह फायर करता अंदर घुस गया। वो सीधा बेडरूम में पहुंचा और वहां से पानी की बाल्टी भरकर उसने आग बुझाने का प्रयास शुरू कर दिया। अब्बास तेजी के साथ मुड़ा। वो बेडरूम के दूसरे कमरे में गया और वहां बाथरूम से पानी की बाल्टी भरकर वापस लौटा। उसने भी आग बुझाने की कोशिश शुरू कर दी। अब वे दोनों कमरों में आग लगी बुझाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। विलाशा ने भी उसकी मदद की। वो तीसरे कमरे से पानी की बाल्टी भर लाई। तीनों आग बुझाने की कोशिश करने लगे, वरना ये आग पूरी हवेली में फैल सकती थी। तीनों की मेहनत से आग पर काबू पा लिया गया। फिर मधुर पायल के पास पहुंचा। आग तो बुझ चुकी थी, पर पायल बुरी तरह जल गई थी और अब उसमें जान बाकी नहीं थी। वो सिर्फ एक जली हुई लाश थी। ये बासु और खन्ना कहाँ हैं? अचानक अब्बास को उन दोनों का ख्याल आया। क्या उनको ऊपर नहीं आना चाहिए था? अगर वो ड्राइंग रूम से ऊपर आया तो वो दोनों क्या कर रहे थे? वो दौड़कर फर्स्ट फ्लोर से नीचे भागे। बासु किचन में खड़ा था। उसकी दोनों टांगे कांप रही थी। वो रोशनदान की तरफ देख रहा था, जहां एक काला चेहरा चला आ रहा था। मरने वाले की लिस्ट में तुम्हारा नाम नहीं है बासु, वो कह रहा था। ये वही बोना था। थोड़ी देर में ये पूरी हवेली जलकर राख हो जाएगी। जान बचानी है तो इसी रोशनदान से बाहर आ जाओ। अंदर गए तो आग में फंसकर भस्म हो जाओगे। सब जलकर मरने वाले हैं।
न न, नहीं। तुम्हें जिंदा रहना है, आओ दोस्त, बाहर आ जाओ। बासु ने आग की गंध महसूस की। वो किचन में फिर से चाय बनाने आया था। खन्ना का शॉवर अब भी चल रहा था। पता नहीं वो इतनी देर से बाथरूम में क्या कर रहा था। निकलो बाहर, बौने ने कहा, वरना मौत तुम्हारे सामने खड़ी है। तुम गलती से इन लोगों के साथ चले आए। मैं चाहूं तो अभी तुम्हें कत्ल कर सकता हूं, लेकिन तुम्हारा नाम मरने वालों की सूची में नहीं है, इसीलिए तुम अभी तक जिंदा हो। ऐसा लगा जैसे बासु को उसने हिप्नोटाइज कर दिया है। वो रोशनदान से हट गया। बासु ने अंदर से चीख पुकार की आवाज सुनी। कोई आग आग चिल्ला रहा था। बासु तुरंत स्नैप पर चढ़ गया। फिर उसने रोशनदान में अपना सिर डाला और बाहर निकलने की कोशिश करने लगा। जैसे ही उसने ये कोशिश की, उसे किसी ने पकड़कर बाहर खींच लिया और बासु अब बाहर आ गया। उसे बोने ने ही पकड़कर बाहर खींचा था। बौना चबूतरे पर खड़ा था। बासु ने कांपते हुए उसके सामने हाथ जोड़ दिए। मुझसे डरने की जरूरत नहीं। अगर तुम्हें मुझे कत्ल करना होता तो अब तक तुम्हारा सिर काट देता। मैं तुम्हें मौत की इस हवेली से आजाद करना चाहता हूं, क्योंकि तुम गुनहगार नहीं हो। इत्तेफाक से इन लोगों के साथ आ गई। आओ मेरे साथ। बासु उसके साथ साथ चल पड़ा। बौने की पीठ पर एक बैग फिक्स था। बासु को लेकर वो हवेली के गेट की तरफ बढ़ गया, जो लोहे का बना था। सबसे पहले ये पत्थर हटाने हैं, जिनकी दीवार चिन दी गई है। मैं अकेला ये काम करूंगा तो घंटों लग जाएंगे। चलो जल्दी करो, हमें पत्थर हटाने हैं, फिर मैं तुम्हें बाहर भेज दूंगा। दोनों तेजी से पत्थर हटाने लगे। बौने का डर बासु के मन में कुछ कम हो गया था। उस वक्त उसके पैरों में आर्मी के बूट थे और आर्मी जैसे ही ड्रेस पहने हुए था। उसका सिर तरबूज की तरह गोल और बड़ा था। नाक भी भद्दी थी, होंठ पतले पतले थे, आंखें छोटी छोटी थी। पर ये सब क्यों किया तुमने? क्या तुम भूत नहीं हो? बासु ने पत्थर हटाते हटाते पूछा। लंबी कहानी है दोस्त, बाहर चलकर सुनाऊंगा, बौने ने जवाब दिया। ये एक हैरत अंगेज लव स्टोरी है। मैं गौरी को बेहद प्यार करता था। ग ग गौरी? गौरी कौन? वो इस गांव में दुल्हन बनकर आई थी। जिस बस में बारात लौट रही थी, मैं उसकी छत पर चढ़ गया। उसका दूल्हा एक अठारह बीस साल का लड़का था, बहुत सीधा साधा, भोला भाला और मासूम। जब बारात आई तो वो गौरी के सहेलियों के साथ हंसी मजाक भी नहीं कर रहा था। बड़ा खामोश मिजाज था। गौरी को अच्छा दूल्हा मिला था, पर मैं नहीं चाहता था कि मेरे सिवाय कोई और उसका पति बने। वे पत्थर हटाते जा रहे थे।
पायल के हाथ पुश्त की तरफ बंधे हुए थे। जिस रस्सी से बंधे हुए थे वो भी जल चुकी थी, पर उसकी गांठें अभी नहीं जली थी। पायल के मुंह पर भी कुछ चिपका हुआ था, वो भी जल चुका था। वो कोयले की तरह काली पड़ी थी। करीब ही एक केन उल्टी पड़ी थी। मधुर ने उसे उठाकर सूंघा। उसमें पेट्रोल की बू आ रही थी। आग पर काबू पा लिया गया था, वरना ये आग पूरी हवेली में फैल सकती थी। अगर विलाशा अपने कमरे में साहस दिखाकर नहीं आती तो आग बेकाबू हो जाती और फिर ना जाने इसका क्या अंजाम होता। Thanks विलाशा, अब्बास ने उसका हाथ चूम लिया। तुमने कम से कम हमारी जान तो बचा ली, वरना आग पूरी हवेली में फैल जाती और मैं भी आग में भस्म हो जाती। पर यह सब क्यों हुआ? वो बोना हम सबको क्यों मारना चाहता था? विलाशा बोली। और पायल ने दरवाजा कैसे खोल दिया? जब किसी के कहने पर भी नहीं खोलती तो फिर कैसे खोल दिया? पायल खन्ना की मैनेजर थी, मधुर बोला। तो क्या खन्ना ने दरवाजा खुलवाया? यकीनन, और फिर उस बोने को रास्ता दिया। बोना पेट्रोल लेकर आया था या पेट्रोल पहले से यहां किसी स्टोर में रखा था। कमरे में घुसकर पहले तो पायल के हाथ पुश्त से बांधे गए। उसके मुंह पर मेडिकल टेप चिपका दिया गया ताकि वो चीख पुकार ना मचा सके। मधुर किसी जासूस की तरह टुकड़े जोड़ रहा था और ये काम खन्ना ने किया होगा। जब वो ये काम कर चुका तो उसने बौने को रास्ता दिया। एक मिनट, अब्बास ने टोका। अगर उसने पायल को बेबस कर दिया था तो पेट्रोल उठाकर आग लगाने के लिए बोने को क्या जरूरत थी? वो खुद भी ये काम कर सकता था। शायद बोना पेट्रोल की केन लेकर बाहर से अंदर आया था, लेकिन किस रास्ते अंदर आया? हो सकता है खन्ना ने हवेली का मुख्य द्वार खोलकर उसे अंदर बुला लिया हो, मधुर बोला। वो अकेला नहीं था मिस्टर मधुर, अब्बास ने कहा। उसके साथ डॉक्टर बासु भी था। यहां बहस करने की बजाय क्यों ना नीचे ड्राइंग रूम में चलकर देखें, विलाशा ने उन्हें टोका। हाँ, ये ठीक रहेगा। एक दो बाल्टी पानी और डाल दें, कहीं कहीं से आग अब भी सुलग रही है। उन्होंने कुछ पानी और डाला। फिर जब वो पूरी तरह संतुष्ट हो गए कि आग पूरी तरह बुझ चुकी है, वो नीचे की तरफ चल पड़े। तुम पत्थर हटाकर बाहर निकल जाना, गेट खुला है, मैं अभी आया, तुमसे बाहर मिलूंगा, बोने ने कहा और पलट पड़ा। बोना तेज तेज दौड़ रहा था। बासु ने पलट कर देखा, वो बहुत तेजी से उस तरफ चल रहा था, जैसे हवा में उड़ रहा हो। वो हवेली की इमारत की तरफ बढ़ गया। बासु पत्थर हटाने लगा।
बोना ठीक उस जगह पहुंचा जहां बाथरूम था। वो चबूतरे पर चढ़ गया। बाथरूम का रोशनदान भी खुला था। उसने झांक कर अंदर देखा। बाथरूम का शॉवर चल रहा था। खन्ना नंग धड़ंग उसके नीचे बैठा था, लेकिन कोई हरकत नहीं कर रहा था। पानी उसके सिर से होता पूरे बदन पर गिर रहा था। ऐसा लगता था जैसे खन्ना के जिस्म में जान ही नहीं है, या वो शॉवर चलाने के बाद बेहोश हो गया था। और हुआ भी यही था। नहाते समय उसका पांव फिसला और सिर दीवार से जा लगा। फिर वो चेतना शून्य होकर वहीं बैठा रहा। बाथरूम का दरवाजा उसने अंदर से बंद कर लिया था, जिस बौने ने अंदर आने के लिए खोला था। बोना रोशनदान के रास्ते दोबारा अंदर आ गया। वो धीरे धीरे चलता हुआ पहले बाथरूम के दरवाजे पर पहुंचा। दरवाजा अंदर से बंद देखकर वो संतुष्ट हो गया। उसके बाद उसने खन्ना को ठोकर मारी और फिर झुककर उसके गाल थपथपाए। बोने ने शॉवर बंद नहीं किया, बल्कि खन्ना को उसके नीचे से खींचकर चित लिटा दिया। उसके बाद वो खन्ना के सीने पर दाएं बाएं पैर करके बैठ गया और खन्ना को होश में लाने की कोशिश करने लगा। थोड़ी देर में खन्ना को होश आ गया। बोने को अपने सीने पर सवार देखकर उसकी घिग्गी बन गई। उसने चीखना चाहा पर चीख नहीं पाया। बोने के पतले होंठ मुस्कुराहट की शक्ल में फैल गई। अब तू सुनेगा और मैं बोलूंगा, बोने ने धीमे स्वर में कहा। विराट खन्ना है ना तेरा नाम? विराट ने सिर हिलाकर हामी भरी। चीख पुकार मत करना वरना। बोने ने पुश्त की तरफ बैग में हाथ सरकाकर एक खंजर निकाल लिया। खंजर खन्ना की गर्दन पर रख दिया। गन्ना खन्ना की आंखें फटी हुई थी, जुबान तालू से चिपक गई थी। अब तो सोच रहा होगा कि मैं तुम सबको यहां क्यों लाया और क्यों तुम सबको खत्म करने का प्लान बनाया। तो सुन, सबसे पहले मैंने ड्राइवर गुलशन की हत्या की क्योंकि वो वापस भाग रहा था। मेरा नाम गोलू है और मेरी डी कंपनी है। मुझे ऐसे लोगों से सख्त नफरत है जो लड़कियों के साथ उसकी इच्छा के बिना उसका यौन शोषण करते हैं। मेरी गौरी के साथ बलात्कार हुआ था, इसी हवेली में हुआ था। दहशत से पीले पड़े खन्ना की आंखें रहम की भीख मांग रही थी। गौरी की शादी एक मासूम नौजवान से हुई थी। इस गांव की एक बेरहम रस्म थी। हवेली का जमींदार विष्णु प्रताप बड़ा ही खूंखार इंसान था। सारा गांव उसके सामने बेबस था। गांव की सब जमीनें उसके पास गिरवी पड़ी थी। वो कभी भी गांव की गलियों में घुसकर अपने कारिंदों के साथ जाता और गलती करने वालों या उसके खिलाफ आवाज उठाने वालों को या तो सरेआम गोली मार देता या कोड़ों से उनकी खाल खींच लेता।
इतना कहकर बौना कुछ पल के लिए रुका। थोड़ी देर में ये हवेली आग में जलकर भस्म हो जाएगी और कोई नहीं जान पाएगा कि यहाँ क्या हुआ था। गोलू ने आगे कहा, हवेली के सामने सड़क का आखिरी छोर है। उसके बाद गांव के लिए दाएं बाएं रास्ते जाते हैं। मैं गौरी से प्यार करता था और बारातियों के बस में छत पर बैठा था। मैं गौरी से शादी करना चाहता था। काश कि ऐसा होता तो आज हम तुम तुम सब लोग जिंदा होते। हवेली के सामने बारात रुक गई। बाराती बस से उतरे, लेकिन अपने अपने घर को चले गए और जिस कार में दुल्हा दुल्हन थे वो कार हवेली में दाखिल हो गई। मैं बस से उतरकर उसकी तरफ आ गया। मैंने गांव के एक आदमी को रोककर पूछा कि क्या दुल्हा इसी हवेली में रहता है? जवाब में उसने मुझे रस्म के बारे में बताया। तब मैं हवेली की तरफ दौड़ पड़ा। शाम हो चुकी थी, अंधेरा फैलने लगा था। मैं छिपता छिपाता गेट के अंदर चला आया। मैंने देखा कि दुल्हन को वहीं उतार कर दुल्हा वापस लौट रहा है। वो बेहद उदास था और कुछ विरोध भी कर रहा था। बोने ने गहरी गहरी सांसें ली। उसकी आंखों में अंगारे से भर से गए थे, जैसे वो दृश्य उसके सामने साकार हो गया हो। कार उस दूल्हे को वापस ले जा रही थी, बोना कहने लगा। अचानक दुल्हा कार से उतर पड़ा और हवेली के मुख्य द्वार की तरफ भागा। दो लठैतों ने उसे रोक लिया। वो जोर से चीखा, गौरी बाहर आ जा, वो शैतान तेरी इज्जत लूट लेगा, बाहर लौट आ। गौरी, मैं तेरे साथ ये शैतानी खेल नहीं खेलने दूंगा। सच बताऊं, उस वक्त मेरी टांगें कांप गई। मेरे पास इतनी ताकत नहीं थी कि दूल्हे की मदद के लिए उनसे लड़ पड़ता। बहुत कमजोर था मैं। मैंने देखा गौरी वापस आ गई। वो दौड़ती हुई आई थी। वो दौड़कर दूल्हे के पास आई और उससे लिपटकर रोने लगी। तभी जमींदार विष्णु प्रताप प्रकट हुआ। वो लंबे चौड़े डील डोल का इंसान था। बड़ी बड़ी मूछें थी, रोबीले चेहरा था। वो अचकन पहने हुए था। गले में दो तीन हीरे मोती की मालाएं पड़ी थी। लठैत गोरी और दूल्हे को छुड़ाने की कोशिश कर रहे थे। इतना कहकर वो थोड़ी देर के लिए रुका। उसकी आंखों में आंसू डबडबा आए। उसने एक हाथ से आंसू पोंछे। जमींदार उन दोनों के पास आया। वो इस तरह से चिपके हुए थे कि लठैत उन्हें छुड़ा नहीं पा रहे थे। अलबत्ता दूल्हे पर लात घूंसे जरूर पड़ रहे थे। तभी जमींदार वहां पर आ गया। उसने अचकन की जेब में हाथ डालकर रिवॉल्वर निकाली और नौजवान को सटाकर गोली चला दी। नौजवान चीखे मारकर लहूलुहान होकर गिर पड़ा। उसका बंधन ढीला पड़ गया और वो गौरी के कदमों में गिर पड़ा।
जमींदार ने गौरी का हाथ पकड़ा और उसे घसीटता हुआ हवेली के अंदर ले गया। मैं नहीं जानता कि जमींदार सारी रात गौरी को कैसे रौंदता रहा। मैं कर भी क्या सकता था। मुझे लठैतों ने देख लिया और इसके पहले कि वो मुझे मार डालते, मैं हवेली के गेट से निकलकर बाहर भाग गया। उसके बाद मैंने गौरी को कभी नहीं देखा, सिर्फ अफवाहें ही सुनी। गौरी की तलाश में मैं भटकता रहा और इसी गांव में रहने लगा। तभी बाहर आहट सुनाई दी। मधुर और अब्बास खन्ना और बासु को तलाश कर रहे थे। अगर गौरी जिंदा हुई तो आगे की दास्तान। तभी बाथरूम का दरवाजा थपथपाया गया। दरवाजा खोलो, मधुर चिल्लाया। अब्बास ने किचन तोड़ डाला। विलाशा हवेली के मुख्य द्वार की तरफ बढ़ी। कौन है अंदर, बासु या खन्ना? मधुर दरवाजा बजा रहा था। बौने ने खंजर की धार खन्ना की गर्दन पर फेर दी, फिर उसका पूरा सिर काट डाला। उसने इतने पर ही सब्र नहीं किया, खन्ना का गुप्तांग भी काट डाला। खन्ना का सिर बालों से पकड़कर वो उछलकर रोशनदान पर चढ़ गया और बाहर चबूतरे पर कूदकर गायब हो गया। बौना सीधा डॉक्टर बासु के पास पहुंचा। उसने खन्ना का सिर रास्ते में ही फेंक दिया था। बासु अधिकांश पत्थर हटा चुका था। गोलू उसकी मदद करने लगा। मधुर ने दरवाजे पर टकरे मारनी शुरू कर दी। अब अब्बास भी उसका साथ देने आ गया। अंदर है कौन, बासु या खन्ना, या दोनों ही हैं? शॉवर चल रहा है और कोई रिप्लाई नहीं है, अब्बास बोला। अचानक विलाशा ने चिल्लाते हुए कहा, जरा इधर आओ। दरवाजे पर चोटें बरसाते मधुर और अब्बास छिटक गए। दोनों एक साथ पलटे। देखो इधर, विलाशा ने कहा। वो दरवाजे में बने उस सुराख से बाहर देख रही थी जो उन्होंने अंदर आने के लिए दरवाजा तोड़कर बनाया था। विलाशा की आंखें फटी फटी सी थी। वो सुराख के सामने से हट गई। अब सबसे पहले मधुर ने बाहर देखा। देखकर उसके चेहरे पर तरह तरह के रिएक्शन उभरे। लोहे के गेट पर उसे डॉक्टर बासु और बोना पत्थर हटाते दिखा दिख रहे थे। देखो अब्बास, मधुर सुराख से हट गया। अब्बास ने भी बाहर देखा, फिर मधुर की तरफ देखा। ये मौका हम हाथ से नहीं जाने देंगे, अब्बास ने कहा और फिर हवेली का दरवाजा खोल दिया। रुको तो, विलाशा ने उन्हें रोकना चाहा। तुम खन्ना को देखो, बाथरूम में खन्ना ही है।
लेकिन ये बासु बोने के साथ मधुर सोच में पड़ गया। इसका मतलब सारे गेम का मास्टरमाइंड बासु ही है। इन दोनों को गोलियों से छलनी करना है अभी। अब्बास दीवानों की तरह गेट की तरफ दौड़ पड़ा। पीछे पीछे मधुर भी था। उन पर इस कदर पागलपन सवार था कि बिना सोचे समझे दोनों ही गेट की तरफ गोलियां बरसा रहे थे। तभी गेट खुल गया और सबसे पहले बोना कूद कर बाहर भागा। बासु भी बाहर जाना चाहता था, पर उसी वक्त उसकी पुश्त में एक नहीं दो दो गोलियां पैबस्त हो गई और वो लड़खड़ाकर गेट के बीचों बीच गिर पड़ा। मधुर और अब्बास पगलाए से अब भी गोलियां चला रहे थे। डॉक्टर बासु का जिस्म गोलियों से छलनी हो गया था। वो बासु का शव लांग कर गेट से बाहर दौड़ पड़े, लेकिन बौना गोलू उन्हें कहीं नजर नहीं आया। वो काफी देर तक उसे तलाश करते रहे और फिर वापस गेट की तरफ आ गए। लेकिन जब वो गेट की तरफ पलटे तो उनके छक्के छूट गए। गेट लॉक हो चुका था। अब दोनों गेट के अंदर नहीं जा सकते थे और शाम ढलने लगी थी। उनकी मैगजीन भी खाली हो गई थी। अब वो किसी भी फायर पर नहीं कर सकते थे। वे जोर जोर से गेट पर लात घूंसे बरसाने लगे, पर गेट तस से मस नहीं हुआ। दोनों थक कर वहीं बैठ गए। थोड़ी देर बाद मधुर कांपते हुए बोला, विलाशा की जान खतरे में है। नहीं, बोना बाहर है और हम इसी गेट पर डटे रहेंगे, अब्बास बोला, उसे अंदर नहीं जाने देंगे। अब उन्होंने अपनी अपनी गन चेक की। गन की मैगजीन खाली हो चुकी थी। दोनों गहरी गहरी सांसें लेने लगे। अब दोनों ही निहत्थे थे। कभी कभी खाली गन से भी लोग डर जाते हैं, अब्बास ने धीमे स्वर में कहा। मैंने परशुराम शर्मा का एक novel पढ़ा है, पिस्तौल खाली है। इसके किरदार खाली पिस्तौल से ही एक गैस स्टेशन लूट लेते हैं। फालतू के ख्यालात दिमाग से उतार दो। novel और हकीकत में बहुत बड़ा फर्क होता है। हमारा यहाँ जिस फितने से पाला पड़ा है वो बेहद ही खतरनाक, लोमड़ी की तरह चालाक दिमाग वाला और जल्लाद किस्म का है। ये इंसान का काम नहीं हो सकता मधुर, जरूर वो कोई शैतानी रूह है। रात का अंधेरा फैलने लगा है। मुझे तो फिलाशा की फिक्र हो रही है। वो हवेली में अकेली है। जब तक हम इस गेट पर डटे हैं वो अंदर नहीं जा सकता। वो बाहर ही है और अंदर जाने का सिर्फ एक ही रास्ता है, अब्बास बोला। अगर वो यहाँ आया तो हम दोनों ही निहत्थे उसका मुकाबला करेंगे और उसे किसी भी सूरत में अंदर नहीं जाने देंगे।
हाँ, जंग होगी, आखिरी सड़क की जंग। मधुर की आवाज में हल्की सी गुर्राहट थी। अब्बास को महसूस हुआ कि मधुर का खौफ अब बिल्कुल खाक हो गया है। दोनों गेट से पीठ टिकाए बैठे थे और सामने सुनसान पड़ी सड़क को घूर रहे थे। थोड़ी देर में चांद निकल आएगा, अभी तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा। चांद नहीं निकलेगा, मधुर बोला, आज अमावस की रात है। तुम्हें कैसे पता? मेरी घड़ी में दोनों तरह के कैलेंडर है, मधुर ने जवाब दिया। उसके बाद दोनों खामोश हो गए। विलाशा हथौड़े से बाथरूम का दरवाजा तोड़ रही थी। हवेली के भीतर अंधेरा फैलने लगा था, जो तेजी के साथ गहरा होता जा रहा था। जब तक विलाशा ने हथौड़े का आखिरी प्रहार किया, तब तक अंधेरे ने अपना दामन फैला लिया था। विलाशा ने अपने मोबाइल फोन की टॉर्च ऑन की। वो स्विच बोर्ड के पास पहुंची। उसने ड्राइंग रूम में रोशनी करने के लिए स्विच ऑन किया, लेकिन रोशनी नहीं हुई। इसका सीधा सा मतलब था, या तो जनरेटर ऑन नहीं है या फिर उसका तेल खत्म हो गया है और वो ठप हो गया है। मोबाइल की टॉर्च जलाए विलाशा स्टोर रूम में आ गई थी। वहां रखा काट कबाड़ उलटने लगी। एक जगह उसे लालटेन रखी दिखाई दी। फिर उसे एक डिब्बे में कुछ मोमबत्तियां भी मिल गई। उसने जनरेटर चेक किया, जनरेटर ऑन किया, पर वो घर घर आकर खामोश हो गया। अब वो समझ गई कि जनरेटर का तेल खत्म हो गया है। वो खामोशी के साथ चलती हुई हवेली के उस गेट तक पहुंची जो लोहे का था और इस वक्त बंद था। वहां उसे बासु की लाश पड़ी दिखाई थी, जिसका जिस्म पर गोलियों के निशान थे। बासु पत्थरों के ढेर पर पड़ा था। विलाशा ने लालटेन एक पत्थर पर रख दी और उस गेट के पास आकर बाहर की आहटें सुनने लगी। बाहर से आने वाली धीमी धीमी आवाज उसके कानों में पड़ी। विलाशा ने एक पत्थर उठाकर लोहे के दरवाजे पर मारा ताकि बाहर तक आवाज चली जाए। फिर चिल्लाकर बोली, कौन है वहां? आवाज बाहर तक चली गई। बाहर से मधुर चिल्लाया, विलाशा। हाँ मैं हूं, वो चिल्लाई। तुम यहां क्यों आ गई? गेट नहीं खुल सकता, मैं अब्बास के साथ गेट पर बैठा हूं। किसी तरह चार दीवारी पर चढ़ने की कोशिश करो और अंदर आ जाओ, बाहर तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है। यह मुमकिन नहीं विलाशा, वैसे भी रात हो चुकी है। तुम वापस जाओ और अपने बेडरूम को अंदर से बंद कर लो। किसी भी सूरत में बाहर मत आना। जाओ प्लीज, हम उस बौने का खात्मा करके ही आएंगे। वो जरूर आएगा, बस उसके आने का इंतजार कर रहे हैं। जाओ तुम।
विलाशा जैसे ही पलटी, उसे माउथ ऑर्गन की वही चिर परिचित धुन सुनाई दी। बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम। विलाशा आगे बढ़ती गई और धुन दूर होती चली गई। धुन सुनते ही दोनों चौकस हो गए। उधर विलाशा अपने बेडरूम की बजाय हवेली की छत पर आ गई। यहाँ से वो बाहर का नजारा देख सकती थी, पर अंधेरे में कुछ नजर नहीं आ रहा था। वो चांद निकलने का इंतजार करने लगी। तभी कहीं दूर तुरही बजने लगी, ठीक उसी तरह जैसे पुराने जमाने में युद्ध के पहले तुरही बजाई जाती थी। विलाशा मुड़कर टेरेस की दूसरी तरफ आ गई। यहाँ से गांव की तरफ देखा जा सकता था। तुरही की आवाज उसी तरफ से आ रही थी। फिर एकाएक ढोल नगाड़े बजने लगे। ऐसा लगता था ये नगाड़े हर तरफ बज रहे हैं। फिर अचानक मशालें रोशन हो गई। गांव के घरों के दरवाजे धाड़ धाड़ खुलने लगे और मशालें लहराने लगी। ये आवाजें मधुर और अब्बास ने भी सुनी। उनके दिल तेज तेज धड़कने लगे। दोनों खड़े हो गए, ठीक उन योद्धाओं की तरह जो किसी भी सेना का मुकाबला करने के लिए तैयार खड़े हों। हमें किसी भी कीमत पर इस गेट से नहीं हटना है, मधुर बोला। पर यह हो क्या रहा है? तुरही, ढोल नगाड़े और अजीब सा शोर है। कुछ मशालें भी जल रही हैं। अब्बास के स्वर में कंपन था। जो कुछ भी होगा सामने आ जाएगा। गांव के विभिन्न गलियों से अजीबो-गरीब शक्ल के लोग बरामद हो रहे थे। वे एक जुलूस की शक्ल में आगे बढ़ रहे थे। सबसे आगे कुछ कंकाल नाचते हुए आ रहे थे। ऐसा लगता था जैसे वो कोई बारात हो, भूतों की बारात। नन्हे मुन्ने राही हैं, गांव के बाराती हैं, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद। ये आवाज किसी स्पीकर से सुनाई दे रही थी। कोरस के शक्ल में अनेक आवाजें उभर रही थी। जय हिंद जय हिंद जय हिंद। स्पीकर पर फिर आवाज आई, आज अमावस की रात है। कोरस, बात है क्या बात है। पुनः स्पीकर पर आवाज आई, आज मेरी बारात है। कोरस, बात है क्या बात है। स्पीकर, जमकर दावत होगी यारो। कोरस, इंसानों का मांस है मांस है। ये आवाजें निकट आती जा रही थी। अब वो जुलूस सड़क पर आ गया था। आगे कंकाल नाच रहे थे, पीछे मशाले लिए जुलूस चला आ रहा था और मशाल की रोशनी में उनके बेढंगे जिस्म नजर आ रहे थे। किसी के हाथ नहीं थे, किसी का सिर ही गायब था, किसी की जटाएं घुटनों तक फैली हुई थी। कोई पतला था, कोई मोटा, कोई ठिगना था, कोई लंबा था। किसी का एक पैर गायब था और वो एक पैर से ही चल रहा था।
उन्होंने अजीबो गरीब लिबास पहने हुए थे। कोई ओवरकोट पहने था, कोई सिर पर कैप लगाई था, किसी ने काला चश्मा पहना हुआ था तो किसी की आंखें ही गायब थी। कोई गंजा था, कोई बिल्कुल नंग धड़ंग था। ऐसी ऐसी शक्लें थी कि किसी भी जिंदा दिल इंसान को उन्हें देखते ही गश आ जाता। वो सड़क पर ढोल ताशे और तुरही बजाते पड़ रहे थे। अचानक वो बोना नजर आया जो घोड़ी पर सवार था और दूल्हा बना बैठा था। उसके सिर पर पगड़ी थी, गले में नोटों की माला थी। वो इस समय पूरी सज धज के साथ ठसके से घोड़ी पर बैठा था। उसी घोड़ी पर स्पीकर टंगा हुआ था और माइक बोने के हाथ में था। उसके आगे गाजे बाजे बजाने वाले थे और वे नाच रहे थे। फिर एक पालकी सी नजर आई जिस पर पर्दा सा पड़ा हुआ था। दो लोग पालकी उठाए हुए थे। अब्बास को तो जैसे सांप सूंघ गया। मधुर ने उसका हाथ मजबूती से थामा हुआ था। ये अजीबो गरीब बारात हवेली के फाटक से कुछ दूरी पर आकर रुक गई। मशालों की रोशनी अब मधुर और अब्बास पर पड़ रही थी। बौने ने हाथ उठाया और ढोल ताशे बजाने बंद हो गए। अब वो घोड़ी से नीचे उतरा। उसने इस समय भी फौजी बूट पहने हुए थे। वो फाटक की तरफ बढ़ने लगा। अब्बास की धड़कनें तेज होने लगी। बौना उन दोनों के पास आकर रुक गया। उसके हाथ में अब भी माइक था। शायद स्पीकर ब्लूटूथ से काम कर रहा था। दो दो जिंदा हैं, दोनों जिंदा हैं, उसने माइक पर कहा। दावत की रात है, दावत की रात है, कोरस गूंजा। दो दो इंसानों का जिंदा खून है, बोना माइक पर बोला। मधुर ने अपने जिस्म को कठोर बनाया और जोरदार घूंसा उस बौने के सिर पर ऊपर से ठोक मारा। बोना धड़ाम से गिरा। मधुर ने उसे ठोकरों पर ले लिया। बोना लड़खड़ाता हुआ पीछे लुढ़का और फिर उछलकर घोड़ी पर सवार हो गया। ये तो पृथ्वीराज चौहान वाली बात हो गई भाइयों, उसने माइक पर कहा। पृथ्वीराज चौहान ने युद्ध लड़कर ही संगीता को उठाया था। खून पी जाए इनका, एक भीम का स्वर गूंजा। बैठ जाओ सब, पहले बातचीत से मामला हल करते हैं, बोने ने कहा और सब बैठ गए। फिर बोना जोर से माइक पर बोला, ये मेरी पंचायत है, जिसका सरपंच भी मैं हूं और जल्लाद भी मैं हूं। सुनो सुनो दोनों शूरवीरों, लगता है तुम हमसे जंग लड़ने के मूड में हो, पर फैसला तो मुझे ही सुनाना है। कुछ कहना है तुमको, बोलो।
एक भी अगर उधर आया तो जिंदा नहीं छोड़ूंगा, मधुर ने खाली गन तान दी। अरे ये तो हमें बंदूक से डरा रहा है, बोने ने ठहाका लगाया। इसे पता नहीं होगा कि मुर्दा लोग गोलियों से नहीं मरते, चलाने दो ससुरे को गोली। मैं कहता हूं आगे मत बढ़ना, मधुर चीखा। अबे क्यों मेरी शादी में खलल डाल रहा है? मैं अपनी गौरी से शादी करने आया हूं, वो हवेली में मेरा इंतजार कर रही है। ये बेचारे तो सिर्फ अमावस की रात जागते हैं, वरना मुर्दों की तरह पड़े रहते हैं। इनकी दावत है आज। ये सिर्फ आदमी का मांस खाते हैं, आदमी का खून पीते हैं, फिर खा पी कर सो जाते हैं और फिर अगली अमावस को जागते हैं। हमें हवेली में जाने दो, रास्ते से हट जाओ। हटाकर देख, आओ कौन आता है, मधुर गरजा। ये कैसा आदमी है बॉस, एक बोला, हम भूत प्रेतों से भी नहीं डर रहा। अबे ये फिल्म का हीरो है, साला कुछ तो हाथ पैर मारेगा ही, देखा नहीं कैसे मुझ पर लात घूंसे चलाई। बोना बोला, देख हीरो, तुझे तो ये पता होगा कि तुम दोनों के अलावा मैंने सबको ठिकाने लगा दिया। मैं तुम दोनों को भी नहीं छोड़ता, पर तुम्हारी किस्मत ने मुझ तुम्हें बचा लिया। देखो रास्ते से हटो, मैं बारात लेकर आया हूं, दुल्हन को डोली में बिठाकर ले जाऊंगा और तुम दोनों को कुछ नहीं करना। कौन सी दुल्हन है हवेली में? गौरी, मेरी जान है वो। तुम लोग उसे विलाशा के नाम से जानते हो, पर वो मेरी गौरी है। मधुर को याद आया, विलाशा को एक बार दौरा पड़ा था तो चोटी वाला ने उसका नाम गौरी ही बताया था। तुम लोगों को मारने की दो वजह है, बोने ने कहा। पहली वजह तो ये है कि तुम सबको मारे बिना गौरी से मेरा, मेरा ब्याह नहीं हो पाता। तुम सब दीवार बनकर खड़े हो जाते, जैसे अब खड़े हो। दूसरी वजह यह है कि मुझे बारातियों को दावत भी देनी थी, और ये सब सिर्फ आदमी का मांस खाते हैं, आदमी का खून पीते हैं। बहुत से अपने दांत चमकाए, होठों पर जुबान फेरी। भाई लोगों, हम जिंदा इंसान नहीं हैं जो तुम हमें मार दोगे। हम तो सोन चिड़ैया हैं, कभी इस डाल कभी उस डाल। सिर्फ मेरे अंदर वो ताकत है जो मैं रात दिन काम कर सकता हूँ। ये सब सिर्फ अमावस को ही जागते हैं, वरना लुंज पुंज पड़े रहते हैं। कुछ भी हो, हम तुम्हें अंदर नहीं जाने देंगे। इस बार अब्बास में भी जोश भर गया। भूत कैसे भी हो, जिंदा इंसान से टक्कर नहीं ले सकता। इंशाअल्लाह हम टकराएंगे, और ऐसा टकराएंगे कि सदियों तक भूत हमसे खौफ खाते रहेंगे।
ये बात है, बौने ने इधर उधर देखा। चलो रे, शुरू हो जाओ। उसने अपने बारातियों को हुक्म दिया और बाराती दन दनाते हुए आगे दौड़ पड़े। उनके लंबे लंबे नाखून थे। उनके पास कोई हथियार नहीं था। उनके नाखून ही उनके हथियार थे। उनके पैने पैने नुकीले दांत चमकने लगे। जाहिर था उन पर गोली नहीं चलाई जा सकती थी। मधुर खौफनाक जंग लड़ रहा था। वो लात खूंसे बरसा रहा था। कुछ को उसने उठा उठा कर दूर उछाल दिया, पर वो पलट पलट कर फिर से हमलावर हो जाते। अचानक अब्बास का पांव लड़ते लड़ते फिसला और एक दो बारातियों ने उसकी टांगे पकड़कर खींच ली। वो अब्बास को घसीटते हुए बारातियों की भीड़ में ले गए। अब्बास का सिर पत्थर से भी टकरा गया था। वो बुरी तरह जख्मी हो गया था। मधुर अब्बास को बचाने आगे नहीं बढ़ा। वो किसी भी कीमत पर गेट नहीं छोड़ना चाहता था। वो सब अब्बास पर टूट पड़े और पैने पैने नाखूनों से अब्बास का सीना चाक करने लगे। फिर एक जत्था मधुर की तरफ आया, लेकिन मधुर ने उन्हें लात घूसे से मार मार कर पीछे धकेल दिया। अब मधुर ने आसपास से पत्थर उठाकर उन पर बरसाने शुरू कर दिए। अचानक बौने की घोड़ी तेजी से आगे की तरफ बढ़ी। बौने के हाथ में रस्सी का एक फंदा झूम रहा था। उसने वो फंदा मधुर पर उछाल दिया। फंदा मधुर की गर्दन पर अटक गया। मधुर ने उसे दोनों हाथों से पकड़ा, परंतु तभी फंदा कस गया और बोने की घोड़ी भी मुड़ गई। मधुर औंधे मुंह गिर पड़ा। अब बौना रस्सी के जरिए उसे खींचता हुआ जा रहा था। उसे रास्ता देने के लिए बाराती काट की तरफ फट पड़े और उसे रास्ता दे दिया। बौना मधुर को सड़क पर घसीटता काफी दूर तक ले गया। एक पत्थर से मधुर का सिर टकरा गया और वो बेहोश हो गया। बौना कुछ देर तक उसे सड़क पर खींचता रहा, फिर रुक गया। घोड़ी से उतरकर वो मधुर के पास पहुंचा। दो तीन मशालची पीछे पीछे भागते आ रहे थे। बौने ने मधुर को एक ठोकर जड़ दी। जब उसने कोई हरकत नहीं की तो बौने ने वही रस्सी फेंक दी। कुछ बाराती लपक झपक कर वहीं आ गए। जिंदा आदमी का खून है, एक नया नारा लगाया। रात को ना मून है, कोरस में कुछ बोल पड़े। ठहरो, बोना बोला, ये मेरा शिकार है, तुम सब लोग मेरे लिए कुछ छोड़ोगे या नहीं? पीछे हटो, पीछे हटो, एक नए ने नारा लगाया। ये दूल्हे राजा का भोजन है, कोरस में सब बोले। फिर मधुर की तरफ बढ़ने वाले रुक गए और पीछे हटते हटते चले गए। अब बोने ने घोड़ी को हवेली की तरफ बढ़ा दिया। गाजे बाजे फिर बजने लगे। सब नाच रहे थे। आगे आगे चार कंकाल थे। बोना माइक पर कह रहा था, नन्हे मुन्ने राही हैं, गांव के बाराती हैं, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद।
सब जय हिंद जय हिंद करते नाचते हुए हवेली के गेट की तरफ बढ़ रहे थे। ऐसा लगता था जैसे भोले बाबा की बारात चल रही हो। उसमें से कुछ तो चिलम भर भर कर पी रहे थे। फिर बोने ने माउथ ऑर्गन निकाला और उस पर वही चिर परिचित धुन बजाने लगा, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम। हवेली के दरवाजे बंद थे। विलाशा ड्राइंग रूम में मौजूद थी। एकाएक जनरेटर चल पड़ा और हवेली की लाइटें ऑन हो गई। विलाशा ने चौंक कर देखा, फिर वो अंदर गई और उसने दूसरी रोशनियां भी ऑन कर दी। अब वो धुन सुन रही थी, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम। बाहर गाजे बाजे का शोर सुनकर वो एक बार फिर छत पर आ गई। उसने हवेली के गेट को खुलते देखा। बोना एक घोड़ी पर सवार था। कुछ अजीब अजीब किस्म के लोग अंदर घुस आए और वो इधर उधर बिखर गए। अचानक हवेली में रंग बिरंगी झालरें जगमगा उठी। शायद ये झालरें पहले से दीवारों पर फिक्स रहती थी और किसी किसी विशेष अवसर पर उन्हें रोशन किया जाता होगा। उसी समय विलाशा को न जाने क्या हुआ, उसने जोरदार ठहाका लगाया, खिलखिलाकर हंसने लगी। वो बौने दूल्हे को देखकर हंस रही थी जो घोड़ी पर बैठा माउथ ऑर्गन बजा रहा था। उसके साथी उन जगहों को खोद रहे थे जहां लाशों को दफनाया गया था। दहशत की बजाय विलाशा ठहाके मारकर हंस रही थी। उसके बाद वो छत से आकर ग्राउंड फ्लोर पर पहुंची। वो उस कमरे के सामने पहुंची जो हमेशा बंद रहता था, लेकिन इस वक्त वो ताला खुला रहता था। विलाशा ने दरवाजा खोलकर कमरे की रोशनी ऑन की। वहां कई संदूक ऊपर तले रखे हुए थे। उसने सबसे ऊपर रखे संदूकों को खोलना शुरू किया। कुछ संदूकों पर ताले पड़े थे और कुछ खुले हुए थे। ऐसे ही संदूकों को वो खोल रही थी जिसमें ताले नहीं थे। तीसरा संदूक खोलते ही वो रुक गई, मानो उसे मन चाही वस्तु मिल गई थी। संदूक में कुछ वस्त्र और आभूषण रखे थे। ये दुल्हन का सुर्ख जोड़ा था, सोने का गुलूबंद था, बालियां थी, चूड़ियां थी और श्रृंगार का कुछ सामान पड़ा हुआ था। उस कमरे में एक आईना और चेयर भी पड़ी हुई थी। विलाशा ने सबसे पहले अपने वस्त्र बदले। अब वो दुल्हन के जोड़े में थी। उसने खुद अपना श्रृंगार करना शुरू किया। अपने बालों का जूड़ा बनाया, आभूषण पहने, होंठों पर लिपस्टिक लगाई, नथ पहनी, कानों में मुचके डाले, कलाइयों में सोने के कंगन और चूड़ियां डाली। फिर अपने आप को आईने में देखा। वो दुल्हन के रूप में सज संवर गई थी। माउथ ऑर्गन की धुन उसे सुनाई दे रही थी, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम।
उसके बाद उसने माउजर को साड़ी के नीचे अड़ाया और उठ खड़ी हुई। माउजर की मैगजीन फूल गई थी। उसके पास ग्यारह गोलियाँ थी। इसके अतिरिक्त भी एक मैगजीन और थी। अब बिल्कुल आखिरी वक्त आ गया था। अमावस्या की काली अंधेरी रात में हवेली दुल्हन की तरह चमक रही थी। गाजे बाजे बज रहे थे। गड्ढों में दबी लाशें निकाली जा रही थी। बाराती उन लाशों को उठा उठाकर बाहर ले जा रहे थे और दूल्हा माउथ ऑर्गन बजा रहा था। वो अभी घोड़ी से नहीं उतरा था। दूल्हा अब घोड़ी से उतरा। उधर विलाशा ने हवेली का दरवाजा खोल दिया था। वो दरवाजा खोलकर बेडरूम में आ गई थी। दूल्हा अकेला ही हवेली में दाखिल हुआ। उसने माउथ ऑर्गन अपनी जेब में सरकाया और इधर उधर देखता हुआ सीधा विलाशा के बेडरूम की तरफ़ बढ़ने लगा। फिर वो कुछ सोचकर रुका, वापस पलटा, हवेली के दरवाजे से बाहर निकला। चलो, अंदर भी दो लाशें पड़ी हैं, सफ़ाई करो यहाँ। कुछ बाराती अंदर आ गए। बोने ने उनको गाइड किया कि वो दोनों लाशें कहाँ पड़ी हैं। एक तो पायल का जला हुआ शव है, दूसरी खन्ना की लाश थी। हवेली को अच्छी तरह धोकर साफ़ कर दो, उसने हुक्म दिया। सब बाराती सफ़ाई में लग गई। दुल्हन पहले वाले कमरे में है, वहाँ कोई नहीं जाएगा, उसने अगला हुक्म दिया। हवेली में पानी की बाल्टियों के द्वारा सफ़ाई अभियान शुरू हो गया। कई बाराती झाड़ू पोछा लगा रहे थे। उन्होंने दूसरी मंजिल ही नहीं, हवेली की छत भी धो डाली। नन्हे मुन्ने राही हैं, गाँव के बाराती हैं, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद, बोना गा रहा था। जयमाला लाओ, दो जयमाला, बोने ने हुक्म दिया। तुरंत ही एक बार बाराती ने पॉलीथिन में रखी दो मालाएँ उसे दे दी। फेरे कौन करवाएगा? बोने ने पूछा। एक चोटीधारी बाराती, जिसके मुँह में दांत ही नहीं थे, वो मात्र लंगोट पहने था, नंग धड़ंग था, जनेऊ पहने हुए था और माथे पर तिलक भी लगाए हुए था। वो सीना तान कर आगे बढ़ा। अभी सब तैयार कर देता हूँ, उसने कहा। इस पंडित के साथ उसका चमचा भी था, जो दो बड़े थैले लटकाए हुए था। उसने कालीन पर ही काम शुरू कर दिया। बीच में हवन कुंड रखा, फिर सामग्री रखी, रोली से एक घेरा बनाया, उस पर कुछ इत्र छिड़का, आम के पत्तों का कलश बनाया, चारों कोनों में चार दीपक जलाए और फेरों की तैयारी शुरू कर दी। अबे सालो, मेरे जूते कौन चुराएगा? बोने ने अपने बूट उतारते हुए कहा। हम बाराती हैं, एक बोला, हम जूते क्यों चुराएँगे? जूते तो सालियाँ चुराती हैं और सालियाँ या दुल्हन की सहेलियाँ यहाँ नज़र नहीं आ रही हैं।
ठीक है, तुम लोग मेरे जूतों की हिफाजत करना। एक साली तो थी, पर वो तो मर गई, बोना बोला। फिर वो जयमाला के दोनों हार लेकर उस बेडरूम की तरफ बढ़ा जिसमें विलाशा दुल्हन के जोड़े में सजी संवरी बैठी थी। वो बोना अंदर आया तो दोनों एक दूसरे को अपलक देखने लगे। कुछ देर तक किसी की भी निगाह नहीं झुकी। फिर बोने की आंखों में आंसू छलक आए। दो खुली आंखों से टप टप बूंदें गिरने लगी। चौदह साल का वनवास, गोलू बुदबुदाया। गौरी, उसने एक माला विलाशा की तरफ बढ़ा दी। विलाशा ने बिल्कुल फिल्मी अंदाज में माला ले ली। उसके चेहरे से ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई इमोशनल शॉट दे रही है। जो बीत चुका था उसका सदमा था या किसी और बात का। उसके आंखों में भी आंसू छलक आए। जयमाला पहनाने के लिए उसे घुटनों के बल बैठना पड़ गया। दोनों ने एक दूसरे के गले में माला डाल दी। गौरी, गोलू ने उसे गले लगा लिया और फिर फूट फूट कर रोने लगा। विलाशा खामोश थी। उसके होंठ फड़क रहे थे पर वो कुछ बोल नहीं पा रही थी। फेरों का मुहूर्त निकला जा रहा है, बाहर से आवाज आई। दोनों एक दूसरे का हाथ थामे बेडरूम से बाहर निकले। स्वास्तिक वाचन के साथ ही पंडित ने मंत्र पढ़ने शुरू कर दिए। हवन कुंड में अग्नि दी गई। आम की सूखी लकड़ियों में आग प्रज्वलित हुई। दीपक रोशन हो गए। हवन कुंड में थोड़ा घी डालकर सामग्री डाली गई। कुछ बाराती खामोशी के साथ हाथ बांधे बैठे थे। ध्यान रखना कोई मेरे जूते ना चुरा ले, बोने ने हंसकर कहा। एक बाराती ने उसके जूते संभाल लिए। दुल्हा दुल्हन दोनों ही नंगे पांव थे। दूल्हे की हल्दी रस्म तो हुई थी, परंतु दुल्हन की नहीं हुई थी, ना ही उसके हाथों में मेहंदी थी। दोनों को बंधन में बांधा गया और फिर उन्होंने एक दूसरे को लड्डू खिलाए। उसके बाद फेरे शुरू हो गए। सात फेरे संपूर्ण होने के बाद दूल्हे ने दुल्हन की मांग में सिंदूर भरा, अपने हाथों से मंगलसूत्र पहनाया। दुल्हन ने उसे सोने की अंगूठी पहनाई। रस्म समाप्त होने के बाद दुल्हन हवेली से विदा हुई। उसे पालकी में बिठाया गया। पालकी दो बारातियों ने उठा ली। दूल्हा घोड़ी पर सवार हुआ और गाने लगा, नन्हे मुन्ने राही हैं, गांव के बाराती हैं, बोलो मेरे संग जय हिंद। सबसे आगे जो बाराती चल रहा था उसने सफेद ध्वजा उठाई हुई थी। सफेद शांति का प्रतीक होता है। इसका मतलब जो कुछ होना था वो हो चुका। अब हर तरफ शांति है, अमन है। अब हवेली में कोई प्रेत नजर नहीं आएगा। अब वहां किसी की मौत नहीं होगी। हवेली के मेन गेट से बारात बाहर निकली। विलाशा ने पालकी का पर्दा हटाकर देखा। हवेली अब भी दुल्हन की तरह सजी हुई थी। बौना अब माउथ ऑर्गन बजा रहा था।
जैसे ही बारात गेट से बाहर निकली, हवेली अंधकार में डूब गई। गेट भी बंद हो गया। बारात गाजे बाजे के साथ आगे बढ़ती रही। विलाशा ने पर्दे को थोड़ा सा हटाया हुआ था ताकि वो बाहर का दृश्य देख सके। दो मशालची उसके दाएं बाएं चल रहे थे। फिर कोई बाराती गला फाड़ फाड़ कर गाने लगा, बाबुल की दुआएं लेती जा, जा तुझको सुखी संसार मिले। सब उसके साथ साथ कोरस में गाने लगे। फिर उसने सुर के साथ साथ गाना बदला। अब वो गा रहा था, चल रही सजनी अब क्या सोचे, कजरा ना बह जाए रोते रोते। इस गाने को सुनकर विलाशा सचमुच रो पड़ी, फफक फफक कर रो पड़ी। क्या यही उसकी जिंदगी थी? क्या उसका बीता हुआ कल हमेशा के लिए खत्म हो गया था? क्या वो अपनी ग्लैमर भरी दुनिया की चकाचौंध में कभी वापस नहीं लौट पाएगी? क्या अब उसे पूरा जीवन गोलू के साथ बिताना होगा? दिन का उजाला हुआ। घाटी में हल्की सी धुंध छाई हुई थी। हवेली वीरान और खामोश पड़ी थी। अब वहां किसी भी किस्म की हलचल नहीं थी। हवेली ही क्यों, पूरे गांव में सन्नाटा पसरा हुआ था। घरों के दरवाजे खुले थे, परंतु उन घरों में कोई नहीं था, ना जिंदा ना कोई मुर्दा। तभी गड़गड़ाहट की आवाज सुनाई दी और आकाश पर एक हेलीकॉप्टर नमूदार हुआ। उसके पीछे पीछे एक दूसरा हेलीकॉप्टर भी चला आ रहा था। पायलट ने नीचे देखा, उसे एक हवेली नजर आई। उसने हेलीकॉप्टर उसी जानिब मोड़ दिया। दूसरा हेलीकॉप्टर उसे फॉलो कर रहा था। उसने हवेली का एक राउंड लिया। हवेली की छत काफी बड़ी थी। उसमें बारी बारी दोनों हेलीकॉप्टर लैंड हो सकते थे। लैंडिंग के लिए पूरे गांव में दूसरी कोई जगह नजर नहीं आती थी। दोनों हेलीकॉप्टर ने पहले दो तीन चक्कर लगाए। पूरा गांव गौर आबाद था। उन्हें अच्छी प्रकार जानकारी थी कि एक गांव ऐसा है जहां आखिरी सड़क का आखिरी छोर है, और वो आखिरी छोर उन्हें नजर आ रहा था जो हवेली के गेट तक गया था। सड़क पर औंधे पड़े मधुर को होश आ गया। उसने कराते हुए करवट बदली और आसमान की तरफ टकटकी लगाए देखने लगा। सूरज आसमान पर चढ़ आया था। मधुर भूखा प्यासा था। उसने गहरी गहरी सांसें लेकर प्राणवायु को अपने फेफड़ों में भरा। उसका सर बुरी तरह दर्द कर रहा था। कदाचित सिर पर गोमड़ निकल आया था। उसने हाथ फिराकर गोमड़ चेक किया। उसका सिर चकराने लगा। फिर वो आलथी पालथी मारकर योगा की एक्सरसाइज और प्राणायाम करने लगा। तभी उसे गड़गड़ाहट सुनाई दी। उसने सिर उठाकर देखा। आकाश पर आगे पीछे दो हेलीकॉप्टर नजर आ रहे थे। वो हवेली के ऊपर मंडरा रहे थे। उसकी गन न जाने कहाँ गिर गई थी।
वो रेंगता हुआ सड़क के किनारे तक गया और एक चट्टान का सहारा लेकर उठ खड़ा हुआ और लंगड़ाता हुआ आगे बढ़ा। रस्सा अब उसके गले में नहीं था। हेलीकॉप्टर शायद लैंडिंग की जगह तलाश कर रहे थे। वो हाथ उठाकर चिल्लाया, पर आवाज में दम ही नहीं था। उसने हवेली की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। अचानक उसके मोबाइल फोन पर रिंगटोन आई। ए, वो एकदम से उछल पड़ा और ठिठक कर रुक गया। उसने जल्दी जल्दी जेब से अपना फोन निकाला। स्क्रीन पर विलाशा का नाम रोशन हुआ। तुरंत ही मधुर ने कॉल रिसीव की। हाँ हेलो, उसने फोन पर कहा और उसका स्पीकर ऑन कर दिया। तुम कहाँ हो मधुर? विलाशा ने भर्राए स्वर में पूछा। ममा, मैं सड़क पर, हवेली से चार पांच सौ मीटर दूर सड़क पर हूं। तुम कहाँ हो विलाशा? इन लोगों ने जबरदस्ती मुझे उठा लिया। अगर मैं उन लोगों का कहा ना मानती तो वे मुझे जान से मार देते। मैं गोलियां चलाती तब भी कुछ नहीं होता, क्योंकि वो सब मुर्दे थे। अब कहाँ हो तुम विलाशा? मैं सुबह होते ही उनके चंगुल से निकल भागी हूं। मैंने ऐसे ही फोन ट्राई किया तो तुम्हारा फोन लग गया। क्या तुम भागकर सड़क पर आ सकती हो? हाँ, मैं सड़क के पास ही हूं। तुम जहां हो वहीं रुक जाओ, मैं आती हूं। और फोन कट गया। मधुर की समझ में नहीं आ रहा था कि फोन कैसे लग गया। अब उसने दूसरी जगह फोन करना चाहा। वो दीपक को फोन लगाने लगा, जो पतली घाटी की लोकेशन का इंचार्ज था, लेकिन फोन नहीं लगा। एक बार फिर फोन बंद हो गया। हवेली की तरफ जाने का इरादा छोड़कर वो वहीं रुक गया। कुछ ही देर में उसने ढलान पर किसी को उतरते देखा। वो विलाशा ही थी, लेकिन दुल्हन के सुर्ख जोड़े में थी। वो सड़क पर आ गई। फिर उसने मधुर को देख लिया। वो मधुर का हाथ पकड़कर एक तरफ तेज तेज कदमों से भागने लगी, लेकिन वो हवेली से विपरीत दिशा थी। मेरे ख्याल से हमें हवेली की तरफ जाना चाहिए, मधुर ने कहा। उस तरफ शायद दो हेलीकॉप्टर लैंड हुए हैं। जरूर वे लोग हमारी तलाश में आए होंगे। नहीं, उस तरफ खतरा है। बोना मेरी तलाश में होगा। वो रास्ते में हमें कहीं भी घेर सकता है। वो हमें हवेली तक नहीं पहुंचने देगा। वो अच्छी तरह जानता है कि भागने के बाद मैं हवेली का रुख करूंगी, क्योंकि वहां हेलीकॉप्टर लैंड हो रहे हैं। मगर तुम दुल्हन। बाद में बताऊंगी, फिलहाल हमें कोई सुरक्षित जगह तलाश करनी है। विलाशा मधुर को लेकर ढलान पर उतरने लगी। आगे घना जंगल था, इतना घना कि हेलीकॉप्टर के जरिए भी उन पर नजर नहीं पड़ सकती थी। कुछ देर बाद ही एक कंदरा दिखाई दी। विलाशा मधुर को साथ में लेकर कंदरा में आ गई। ये गुफा काफी गहरी थी। उसके सामने झाड़ झंखाड़ थे उगे हुए।
क्या तुम्हें पहले से मालूम था कि यहाँ कोई गुफा है? मधुर ने पूछा। नहीं, ये तो इत्तेफाक से मुझे नजर आ गई। और अगर वो बोना यहां भी आ धमका तो हम उसका मुकाबला यहां कर सकते हैं। सर्च ऑपरेशन के कमांडोज हवेली पर उतर गए। दोनों ही हेलीकॉप्टर बारी बारी छत पर लैंड हो गए। इस टीम का एक कमांडर था जो उन्हें निर्देश दे रहा था। हवेली का चप्पा चप्पा छान मारो, उसने हुक्म दिया और मुंडेर के पास खड़ा हो गया। उसने दूरबीन निकाली और आंखों पर सटा दी। अब वो दूरबीन से आसपास का इलाका देख रहा था। उसके गांव के घरों को देखा जो उजाड़ और वीरान पड़े थे। चार कमांडोज गन ताने हुए नीचे उतर गए। शेष चार छत पर ही थे। अपने साथियों को कवर करने के लिए तैयार खड़े थे। अगर एक भी गोली चलती तो वे पल भर में नीचे जा सकते थे। उन सब लोगों के पास वायरलेस सेट का सिस्टम था जिसके जरिए वो अपनी रिपोर्ट दे सकते थे। पंद्रह मिनट में सूचना मिली कि हवेली खाली पड़ी है। सब कमरे खोलकर देख लिए गए। सूचना मिली कि एक कमरे में कुछ सामान जला हुआ है, लेकिन कोई बॉडी नहीं है। किसी किस्म का सामान भी वहां नहीं मिला। एक भी ऐसा सबूत नहीं मिला जो इस बात की पहचान करता हो कि वहां फिल्म यूनिट के लोग आए होंगे। अलबत्ता हवेली के दरवाजे पर एक बड़ा सुराग जरूर था जिसके जरिए कोई भी आदमी अंदर बाहर जा सकता था। हम इमारत से बाहर मूव करने जा रहे हैं, एक कमांडो ने सूचना दी। टीम कमांडर ने दूसरे चार कमांडो इमारत में उतार दिए। अब चार कमांडो हवेली की इमारत से बाहर खाक छान रहे थे और चार अंदर एक एक चीज को बारीकी से देख रहे थे। ये हवेली कब से बंद पड़ी होगी? एक कमांडो ने दूसरे से पूछा। शायद बरसों से, दूसरे ने जवाब दिया। नहीं, इसमें कोई रहता जरूर है। देखो तो कितनी साफ सुथरी है। ऐसा लगता है आज ही किसी ने झाड़ू पोछा लगाया है। वो दोनों एक बेडरूम में थे। फिर अचानक कमांडो नीचे झुका। उसने बेड के नीचे झांका। उसे एक अधजली सिगरेट मिली। उसने सिगरेट सूंघी। सुफा है इसमें, वो बोला। अरे भाई, हो सकता है कोई सुट्टेबाज यहाँ आकर ठहरा हो, पता नहीं कब की सिगरेट है। ड्राइंग रूम में स्टूल पर एक सिगरेट रखी थी जो बुझी हुई थी। दो कमांडो किचन में और मास्टर बाथरूम में भी गए और वहां भी कोई सूत्र हाथ नहीं लगा। उन्होंने स्टोर रूम भी छान मारे। एक कमरे में ताला पड़ा हुआ था। क्या इसे तोड़ें? एक कमांडो बोला। नहीं, इसकी जरूरत नहीं, दूसरे ने उत्तर दिया। क्या पता इसमें हवेली वालों का जरूरी सामान रखा हो। एक कमांडो ने सूचना दी, सर, हवेली में एक लोहे का गेट है जो बंद और किसी भी तरह खुल नहीं रहा है।
हो सकता है वो बाहर से बंद हो, कमांडर बोला। जब हवेली में कोई है ही नहीं तो गेट तो बाहर से ही बंद होगा। हम बाहर कैसे निकलें? चार दीवारी बहुत ऊंची है। बाहर कुछ मिला? कुछ नहीं सर, यहां कोई नहीं है। ओके, ऊपर आ जाओ, अंदर भी कुछ नहीं है। ओके सर, आते हैं। तभी एक कमांडो आया और बोला, यहाँ दो रूम भी बने हैं, शायद वो सर्वेंट क्वार्टर हैं। वहां भी कोई नहीं है, अलबत्ता कुछ सामान जरूर पड़ा है। तीसरा कमांडो हवेली के चारों तरफ राउंड लगा रहा था। वो जनरेटर रूम में पहुंचा। जनरेटर बंद था। जनरेटर में तेल पड़ा था जो बिल्कुल समाप्त हो गया था। पास ही एक डीजल की बड़ी केन पड़ी थी। उसने केन को उठाया और उसमें तेल चेक किया। केन पूरी तरह खाली थी। वो जनरेटर रूम से बाहर आ गया। जनरेटर रूम से डीजल की गंध महसूस हो रही थी। ऐसा तभी होता है जब उसे चलाया गया हो और तेल खत्म होने की वजह से वो खत्म हो गया हो। हालांकि वो ऑफ था, फिर गंध क्यों आ रही थी? कमांडो के एक भाई का जनरेटर का ही काम था, इसलिए उसे जानकारी थी कि तेल खत्म होने पर जनरेटर तेल फेंकता है और उसकी गंध काफी देर तक बरकरार रहती है। वो आगे बढ़ गया। दूसरा कमांडो दूसरी साइड से मूव कर रहा था। वो चलते चलते एक जगह रुका। उसे कुछ नजर आया। धूल मिट्टी के नीचे कोई चीज पड़ी थी। उसने फूंक कर धूल हटाकर वो चीज उठाई। वो एक मोबाइल फोन था। उसने इधर उधर देखा, फिर ऊपर देखा। उसे एक चबूतरा नजर आया। वो चबूतरे पर खड़ा हो गया। अब वो एक रोशनदान से अंदर झांक रहा था। ये किचन का रोशनदान था। वो नीचे उतर गया। थोड़ी देर में दूसरा कमांडो चक्कर लगाता उसी के पास आकर रुक गया। ये मोबाइल फोन मिला है, उसने अपने साथी को बताया। चीफ को सूचना दे दो, दूसरा बोला। वायरलेस ऑन करके उसने चीफ को कनेक्ट किया और मोबाइल के बारे में सूचना दे दी। उन्हें इस मोबाइल फोन के अतिरिक्त कुछ नहीं मिला। दोनों टीम छत पर पहुंच गई। कमांडो ने मोबाइल फोन चीफ के हवाले कर दिया, लेकिन फोन ऑन नहीं हुआ। वो चार्ज नहीं था। उसे ऑन करने के लिए चार्जर की जरूरत थी। मेरे ख्याल से हमें इस गांव के घरों को भी देखना होगा, चीफ ने कहा। आठों कमांडोज ये सर्च करेंगे। दोनों हेलीकॉप्टर टेक ऑफ किया जाए। कमांडोज फुर्ती के साथ हेलीकॉप्टर में बैठ गए। हेलीकॉप्टर ने बारी बारी टेक ऑफ किया।
गुफा का द्वार झाड़ झंकार से बंद कर दिया गया था। गुफा की स्थिति बता रही थी कि वहां कोई रहता है। उसमें कुछ सामान पड़ा हुआ था। एक दो झरोखों से रोशनी अंदर आ रही थी। गुफा में एक चटाई पड़ी थी, एक स्टोव रखा था और कुछ बर्तन भी पड़े थे। इसके अलावा एक पुराना सा ट्रांजिस्टर भी पड़ा था। विलाशा ने ट्रांजिस्टर का एक बटन दबाया। अरे, ये तो किसी का रिकॉर्ड किया टेप चालू हो गया, विलाशा ने चौंक कर कहा। मैं गोलू हूं, एक अदना सा बोना जिसे हर किसी ने दुत्कार दिया। मैं किसी का प्यार पाने के लिए भटकता रहा। जब मैं नहीं रहूंगा तो दुनिया में मेरी आवाज रहेगी, मेरी दास्तान रहेगी। इस बात का एहसास होगा कि प्यार क्या होता है। मैं अलग हूं, मुझे नहीं मालूम मेरे माँ बाप कौन थे। जब मैंने होश संभाला तो एक भिखारन की गोद में खुद को पाया। उसी ने मुझे बताया कि उसने मुझे कचरे के ढेर में पाया था। भिखारन ने ही मेरी परवरिश की। मैं वहां से भाग गया। बरसों बरस न जाने कहां से कहां भटकता रहा। फिर एक गांव पहुंचा, फिर वहीं का होकर रह गया। इस गांव में एक खूबसूरत गुड़िया जैसी लड़की रहती थी जिसका नाम गौरी था। जाने अनजाने में गौरी से प्यार कर बैठा। ये एक तरफा प्यार था। वो जानती भी नहीं थी कि एक पुरुष जब हम, हम उम्र लड़की से प्यार करता है तो प्यार के मायने क्या होते हैं। गहरी गहरी सांसों की आवाजें सुनाई थी। फिर गोलू ने आगे कहा, फिर वो भी मुझे बहुत पसंद करने लगी। मैं बौना था और शक्ल सूरत भी बदसूरत थी। भला कौन मुझे प्यार करता। पर गौरी अक्सर मेरे झोंपड़े में आ जाती। कभी कभी खाना भी ले आती थी, कभी मिठाई ले आती थी। फिर एक दिन पता चला कि उसका विवाह होने वाला है। मेरे दिल पर छुरियां से चल गई। मैंने अपनी दास्तान इसलिए रिकॉर्ड की है ताकि मैं दुनिया में ना रहूं तो लोग जान सकें कि हवेली में क्या हुआ, गांव विक्रमगढ़ कैसे गैर आबाद हुआ। गौरी को दुल्हन बनाकर विक्रमगढ़ में लाया गया था और वहीं की रस्म के अनुसार हर दुल्हन के साथ पहली रात वहां का जमींदार बिताता था। सभी दुल्हनें चुपचाप ये जुल्म सह लेती थी, लेकिन गौरी ने उसका विरोध किया। मैं भी इस बारात की बस की छत पर बैठकर विक्रमगढ़ पहुंच गया था। फिर मैंने भी वो नजारा देखा। गौरी के दूल्हे ने विरोध किया तो उसे हवेली के प्रांगण में ही अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। मैं गौरी की आबरू नहीं बचा सका। मैंने कोशिश तो की थी, पर मुझे भी मार पीट कर हवेली के लठैतों ने बाहर फेंक दिया। उस रात हवेली में गौरी की चीखें गूंजती रही। जमींदार के परिवार का कोई सदस्य उस वक्त वहां नहीं था। उन्हें इस दौरान दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया गया था।
फिर मुझे पता नहीं चला कि गौरी का क्या हुआ। बहुत सी अफवाहें सुनी, पर मैंने गौरी को जिंदा नहीं देखा। कोई कहता वो मर गई, किसी ने उसे एक पगली के रूप में देखा। मैं विक्रमगढ़ में ही रहने लगा। मुझे गौरी का इंतकाम लेना था। मुझे इस हवेली को ही नहीं, पूरे गांव को गिराना था। क्यों उन सब बारातियों ने ये जुल्म होने दिया? उसके कसूरवार गांव वाले भी थे। कुछ देर के लिए गोलू की आवाज बंद हो गई। विलाशा ने टेप रोककर मधुर की तरफ देखा। क्या ये हैरानी की बात नहीं कि तुम्हारा मोबाइल फोन तुम्हारे पास सलामत रहा, जिसके जरिए मैं तुम तक पहुंच सकी। मैंने सभी के फोन ट्राई किए, पर सबके ही स्विच ऑफ थे, तुम्हारे नहीं। मैंने उसे बहुत एहतियात से शर्ट के अंदरूनी हिस्से में रखा हुआ था, मधुर ने जवाब दिया। और जो कुछ भी हवेली में गुजरा मैं सबका वीडियो बनाता रहा, इसलिए मैं उसे हमेशा अपने पास रखता था। मुझे भी यही अंदेशा था। मैंने तुम्हें वीडियो रिकॉर्डिंग करते देखा था जब तुम भुवन की लाश देखने गए थे और मैं खिड़की से देख रही थी। बौने ने तो यही समझा कि तुम मर चुके हो, लेकिन मुझे तुम्हारे जीवित होने की उम्मीद थी। इसका मतलब इस गुफा में तुम पहले भी आई हो? मधुर ने पूछा। हाँ, वो मुझे दुल्हन बनाकर इसी गुफा में लाया था। इसे तराश कर बनाया गया है। इसके भीतर भी एक हिस्सा है जो आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक मशीनों और कंप्यूटर सिस्टम से लैस है। उसी के जरिए सारे सिस्टम को कंट्रोल किया जाता था, जैसे इस इलाके में फोन ब्लॉक करना, नेट ब्लॉक करना। शायद यहाँ जगह जगह जंपर फिक्स थे। मैंने ब्लॉकिंग खोलकर तुम्हें फोन किया और अब्बास को भी फोन किया, क्योंकि आखिरी वक्त मैंने तुम दोनों को जिंदा देखा था। अब्बास का फोन तो स्विच ऑफ था, अलबत्ता तुम्हारा फोन लग गया। मैं देख रहा हूं तुम्हारी आवाज में किसी किस्म का खौफ नहीं है और तुम दुल्हन के इस जोड़े में स्वर्ग से उतरी अप्सरा लग रही हो। चलो, इसी बात पर मैं तुम्हारे लिए चाय बनाती हूँ। मैंने उस बौने को खत्म कर दिया, अब उसका कोई खौफ नहीं। विलाशा स्टोव जलाने लगी। पर तुमने सड़क पर तो कुछ और ही बात कही थी। यही ना कि बौना हमें मार सकता है। मैंने ऐसा इसलिए कहा ताकि तुम्हें यहां ला सकूं, क्योंकि यही सबसे सुरक्षित जगह है। हम हवेली की तरफ भी जा सकते थे, वहां शायद रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। वे लोग हमें ही तलाश कर रहे होंगे। बहुत मुश्किल में पड़ जाते हम। वे हमसे लंबी पूछताछ करते। हमें उन सब लोगों का मुजरिम भी ठहराया जा सकता था। हम ये साबित ही नहीं कर पाते कि वहां कोई बोना था। विलाशा ने बर्तन में चाय के लिए चम्मच रख दिया था। यहाँ खाने पीने का सारा इंतजाम है।
लेकिन उस बौने ने ऐसा किया क्यों? विलाशा ने टेप ऑन करने का इशारा किया। मधुर ने टेप ऑन कर दिया। गांव में कमांडोज को उतार दिया गया था। आठों कमांडोज अब प्रत्येक घर की खाक छान रहे थे। हेलीकॉप्टर वापस हवेली की छत पर लैंड हो गए और कमांडर दूरबीन से सारी गतिविधि देखता रहा। एक एक के घर की तलाशी ली जा रही थी। सभी घर के दरवाजे चौपट खुले थे। किसी भी घर में कोई इंसान नहीं था। कुछ मकानात खंडर में तब्दील हो चुके थे। उन्होंने सारे मकानों की गहन तलाशी ली। मकानों में कुछ पुराना काट कबाड़ पड़ा हुआ था। वहां कौन लोग रहते थे, इसकी पड़ताल में कोई नतीजा नहीं निकला। किसी का भी कोई शिनाख्ती कार्ड नहीं मिला। इसीलिए ये जानना मुश्किल था कि इन मकानों के स्वामी कौन थे। कमांडोज तीन घंटे तक छानबीन करते रहे। आसपास का इलाका भी देखा, जहां से पानी की सप्लाई थी, वो टैंक भी देखा। सोते का पानी टैंक में भरता था, फिर पूरे गांव को पानी की सप्लाई दी जाती थी। कमांडोज को खाली हाथ लौटना पड़ा। वे हवेली के मेन गेट तक आए, पर गेट पर बाहर से कोई लॉक नहीं था। ऐसा लगता था बरसों से उसे किसी ने खोला ही नहीं। उन्होंने वह सड़क भी छानी जिसका आखिरी छोर हवेली तक गया था, पर कुछ हाथ नहीं आया। उनका सिग्नल मिलते ही कमांडोज को रस्सी के जरिए ही हेलीकॉप्टर में चढ़ाया गया। उसके आधे घंटे बाद दोनों हेलीकॉप्टर वापस लौट गए। फिर टीम कमांडर की जेब में वो मोबाइल रखा था जो बंद पड़ा था। फिलहाल उसे चार्ज नहीं किया जा सकता था। ये उनकी एकमात्र बरामदगी थी। विलाशा कुछ बिस्किट के पैकेट भी अंदर से ले आई। मधुर चारपाई पर बैठा टेप सुन रहा था। उसके बाद मैंने एक फैसला किया। गांव की टंकी में जहर घोल दिया, जहां से पूरे गांव की सप्लाई जाती थी। गोलू की आवाज टेप पर गूंज रही थी। सब लोग उस जहरीले पानी की वजह से मारे गए। उसके बाद मैं हवेली में घुस गया। वहां मुझे बेशुमार दौलत मिली। इसी दौलत से मैंने एक कंपनी खड़ी कर दी, जिसका नाम डी कंपनी था। एक गिरोह तैयार किया। इस गिरोह का काम यह था कि जो भी इस सड़क पर आएगा वो जिंदा वापस नहीं लौट पाएगा। हवेली के खजाने की तलाश में चोर उचक्के आते थे, लेकिन कोई भी जिंदा वापस नहीं लौटता था। हमने अफवाह फैला दी कि ये भूतों का गांव है। उसके बाद प्रशासन ने इसे वर्जित एरिया घोषित कर दिया और सड़क पर परमानेंट बैरियर लगा दिया गया। मैंने कुछ काम और किए। हवेली के प्रमुख गेट की शक्ल बदलकर उसे इलेक्ट्रॉनिक बना दिया, जो रिमोट से खुलता बंद होता था।
हमने यहाँ बहुत सी गुफाएं अपनी रिहाइश के लिए बना डाली। हवेली में सिर्फ मैं रहता था। वैसे मेरी एक गुफा थी जहां से पूरा सिस्टम कंट्रोल होता था। सड़क पर गांव में और हवेली में जंपर लगा दिए गए थे ताकि फोन का कोई नेटवर्क यहाँ काम ना करे। एक दिन मैं टीकमगढ़ में एक फिल्म देखने पहुंच गया और फिल्म की हीरोइन विराशा को देखकर मुझे लगा गौरी है, शत प्रतिशत गौरी। हालांकि वो उसके लिहाज से बड़ी हो गई थी, पर मैं उसे पहचान गया। अब मैंने मुंबई के लिए प्रस्थान किया। मैं विलाशा से मिलना चाहता था पर अपॉइंटमेंट नहीं मिला। तब मैंने डी कंपनी का विस्तार किया और फिल्मों को फाइनेंस करने लगा। गोलू रुक रुक कर बोल रहा था। मैंने वहां भी एक टीम बना ली और फिर उस फिल्म को फाइनेंस करने लगा जिसमें विलाशा को हीरोइन लिया जाता था। उसके बाद मैंने विलाशा की निजी जिंदगी खंगालने के लिए जासूसों की मदद ली। वो कहाँ से आई थी, उसका फैमिली बैकग्राउंड क्या था, कैसे उसने अपना फिल्मी करियर शुरू किया, कौन कौन लोग उसके संपर्क में आए, ये सब जानकारियां मुझे मिलने लगी। तब मुझे पता चला कि विलाशा को मेकअप मैन मुंबई लेकर आया था। उसके फैमिली बैकग्राउंड की कोई जानकारी नहीं मिली। मेकअप मैन चोटीवाला ने कभी जुबान नहीं खोली और किसी को नहीं बताया कि वो विलाशा को कहां से लाया था। सिर्फ वही एक शख्स इस बारे में जानता था। उसने सबसे पहले विलाशा को अपनी रखैल बनाकर रखा और महीनों तक अपने पास रखा। तब मुझे पता चला कि ये फिल्मी दुनिया गंदगी का सबसे बड़ा ढेर है। चरस, गांजा, सुल्फा, हैश, वीड, सब साले नशेड़ी जो औरत को सिर्फ मजे का जरिया समझते थे। उन्होंने न जाने कितनी लड़कियों की जिंदगियां बर्बाद की होंगी। कुछ कोठे पर पहुंची होंगी, कुछ होटलों में सप्लाई होती है। हजारों लड़कियों की यही कहानी है। जो हीरोइन का सपना संजोए मुंबई आई थी, उनमें से कुछ सफल भी हुई, परंतु अपने जिस्म से फिल्मी लोगों के बिस्तर गर्म करने के बाद। विलाशा के साथ भी ऐसा ही हुआ था। पायल ने उसे सबसे पहले खन्ना की फिल्म दिलवाई। वो पायल ही थी जो उसे खन्ना के पास लेकर गई। वो एक तरह से विराट खन्ना की दलाल थी। विराट ने विलाशा को अपने बिस्तर की जीनत बनाकर उसे हीरोइन के रूप में लॉन्च कर दिया। उस फिल्म को भी हमारी कंपनी ने फाइनेंस किया, जो बुरी तरह फ्लॉप हो गई और हमारी रकम डूब गई। उसके बाद खन्ना ने विपुल से फाइनेंस करवाया और विपुल ने भी हीरोइन को अपने बिस्तर पर सजाया। डायरेक्टर अब्बास को लिया गया, तब उसने भी विलाशा की बैंड बजाई। वो फिल्म किसी कारणवश शुरू नहीं हो सकी। डॉक्टर बासु विलाशा का भी डॉक्टर था।
उसने भी विलाशा को एक फिल्म में साइन करवाया और विलाशा के खूबसूरत जिस्म को भोगा। विलाशा अब इसकी आदी हो चुकी थी। मेरी एजेंसी इसी काम पर लगी थी, थी। हमने उन सबकी एक लिस्ट बना ली जिन्होंने प्रमुख रूप से विलाशा का शोषण किया था, क्योंकि मुझे यकीन था वो गौरी ही है। फिर हमारी टीम ने एक स्क्रिप्ट तैयार की। हम उस स्क्रिप्ट पर कुछ खर्चा भी करने वाले थे। हमने प्रोड्यूसर के रूप में विराट खन्ना को चुना और उसे हमारे मैनेजर ने बताया कि डी कंपनी उन्हें क्या क्या सुविधा देगी, लोकेशन का सारा खर्चा उठाएगी, अपनी गाड़ियां प्रोवाइड कराएगी, उसका पूरा खर्चा उठाएगी, ट्रांसपोर्टेशन पूरा हमारा होगा, कहानी और लोकेशन हम तय करेंगे। मैं कभी किसी के सामने नहीं आया और ना विलाशा से मिला। उसका पूरा सच केवल चोटी वाला जानता था। मेरा यकीन पुख्ता हो गया कि वो गौरी ही है, जिस गौरी को मैं बेइंतहा प्यार करता था। उसे हीरोइन बनाने के लिए किस किस ने बिस्तर गर्म किए, उन सब की काली सूची मैंने तैयार कर ली। उनमें से कुछ को मैंने अपनी कंपनी में डूबने पैसे देकर हायर कर लिया, जैसे सुलेमान का ट्रक हायर किया जो प्रोडक्शन वालों के लिए काम करता था। शंकर ने भी गौरी को नहीं छोड़ा था, जितेश भी उनमें से एक था। हमने खन्ना से कहा कि यूनिट हम तैयार करेंगे और वो मान गया, क्योंकि वो सड़क पर आ चुका था। जो लोग मारे गए उनमें से जरूर कुछ निर्दोष थे, लेकिन गेहूं के साथ घुन भी पिस जाता है। विलाशा का बॉय, मधुर का बॉय, वैनिटी का ड्राइवर नायडू, ये लोग निर्दोष थे। जब मधुर को हीरो लिया गया तो मधुर की पसंद विलाशा थी, क्योंकि मधुर पहले भी विलाशा के साथ काम कर चुका था और उसने भी उसे भोगा था। विलाशा ने मधुर की तरफ देखा, मधुर का रिएक्शन गया। टेप जारी था। लोकेशन हमारी कंपनी ने फाइनल की, विपुल ने बाकी फाइनेंस किया, उसे भी हमने ही तैयार किया। हमारे बीच एक एग्रीमेंट हुआ कि अगर फिल्म में घाटा होता है तो उसकी भरपाई हमारी कंपनी करेगी। विपुल इस शर्त पर तैयार हो गया। सबसे पहले मैंने ड्राइवर गुलशन को मारा, क्योंकि वो वापस भाग रहा था और इस बात की संभावना थी कि वो राज खोल देगा। जैसा जाल बिछाया गया था, सब कुछ फुल प्रूफ प्लान के तहत हुआ। मेरा इरादा मधुर को सबसे बाद में मारने का था, क्योंकि वो फिल्म का हीरो था। हर फिल्म के अंत में हीरो विलेन को मार देता है, पर मेरी इस फिल्म में हीरो को विलेन मारने वाला था। मैं उससे आमने सामने फाइट करके मारना चाहता था। हवेली में गुप्त कैमरे लगे थे जो सारी जानकारी मुझ तक पहुंचाते थे। मुझे पता था कि कौन किस कमरे में है और कहाँ क्या चल रहा है। काम खत्म होने के बाद हवेली की सारी सफाई होनी थी और एक भी सबूत रहने वाला नहीं था।
मेरे गिरोह के लोगों ने कुछ कंकाल भी डिजाइन किए जो नाचते थे। हम लोगों ने पूरी रिहर्सल पहले ही कर ली थी। उसके बाद बारी बारी सब मारे जाने वाले थे। मैं जानता था कि रेस्क्यू ऑपरेशन भी चल सकता है। स्थानीय पुलिस हेडक्वार्टर के रेडियो सेट को फ्रीक्वेंसी हमें पता थी। मेरी टीम में बेहतरीन सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी थे, जिन्होंने इस एरिया में स्थानीय पुलिस का वायरलेस सेट भी ठप कर दिया। मुझे मालूम था कि इस यूनिट के लापता होने पर बड़े ऊंचे स्तर पर जांच हो सकती है। यहाँ चप्पा चप्पा छाना जा सकता था और वे लोग हमारी बनाई गुफाओं तक भी पहुंच सकते थे। भूत गांव का ये नाटक अधिक तक अधिक समय तक नहीं चल सकता था, क्योंकि आज की टेक्निकल बहुत एडवांस है। वे लोग जंपर का भी पता लगा सकते हैं जिनसे फोन ब्लॉक हो सकता है। मेरे प्लान के अनुसार ये सब सबूत भी नष्ट करने थे। गुफाएं तो मिलती पर उनमें कोई सामान नहीं मिलता। डी कंपनी को सिर्फ फाइनेंस का काम करती थी, उसके सिवाय कोई सबूत नहीं मिलता। कंपनी केवल फिल्म आखिरी सड़क फाइनेंस कर रही थी। लोकेशन खन्ना ने हमारे कहने पर फाइनल की थी और हमने खन्ना को समझाया था कि जब तक फिल्म पूरी नहीं हो जाती लोकेशन आउट नहीं होनी चाहिए, वरना कोई और उस शानदार लोकेशन यानी पतली घाटी का यूज कर लेगा। खन्ना ने ये बात गोपनीय रखी थी। डायरेक्टर अब्बास के अतिरिक्त किसी को पता नहीं था कि लोकेशन कहाँ है। सुलेमान को इसकी जानकारी थी क्योंकि उसे यूनिट के काफिले को लीड करना था। प्रोडक्शन का दूसरा आदमी दीपक को आखिरी समय में जानकारी दी गई थी और उसे प्रोडक्शन टीम के साथ पहले ही रवाना कर दिया गया था। दीपक ने आसपास की लोकेशन की जानकारी भी हासिल कर ली थी और उसे आखिरी सड़क की जानकारी मिल गई थी जो स्थानीय लोगों ने उसे बताई थी। ड्राइवर सुलेमान को हमने गाइडलाइन दी हुई थी कि वो अपना ट्रक किस तरफ ले जाएगा। तब तक उसे भी पता नहीं था कि आखिरी सड़क पर जाने वाला जिंदा वापस नहीं आता। उसे ये बताया गया था कि वो पतली धारी तक पहुंचने का शॉर्टकट रास्ता है। टेप कुछ देर तक सर सर करता रहा, जिसका मतलब था कि गोलू ने कुछ देर सांस ली होगी। प्लान के अनुसार वैसा ही हुआ जैसा मैंने सोचा था। मुझे इस चीज का आभास था कि ट्रक में आग लगाने के बाद सुलेमान भड़क जाएगा, वो राज खोल सकता था, इसलिए सबसे पहले उसे ही ठिकाने लगाने का प्लान था। दूसरा प्लान चोटी वाला को मारना था, क्योंकि वो विलाशा की असलियत जानता था। वो जानता था कि विलाशा ही गौरी है, इसीलिए उसने तंत्र मंत्र का ड्रामा किया। मेरे गैंग का इस्तेमाल तभी तक था जब तक गौरी से मेरा विवाह नहीं हो जाता। विवाह के बाद मुझे एक काम और करना था। वो काम था अपने गिरोह का खात्मा करना, क्योंकि उनमें से कोई भी कानून की गिरफ्त से जा सकता था।
विवाह के अवसर उनके लिए दावत का इंतजाम था। यहाँ एक बड़ी गुफा भी है जहाँ सब बैठ सकते हैं। दावत का इंतजाम उसी गुफा में रखा गया। उनकी मौत के बाद मुझे पत्थरों से गुफा का मुख बंद करना था। उनकी लाशें गुफा में ही सड़ गल जाती। मुंबई में जो टीम जी डी कंपनी के लिए काम करती थी, उनमें से मुझे सिर्फ एक शख्स जानता था जो कंपनी का मैनेजर था, लेकिन उन लोगों को इस प्लान की जरा भी भनक नहीं थी। मैं उस मैनेजर को खत्म करने के बाद ही यहाँ आया था। उसकी मौत एक कार एक्सीडेंट में हुई थी। मैंने ऐसा कोई सबूत नहीं छोड़ा कि कानून मुझ तक पहुंच सके। कंपनी के सारे पेपर्स फर्जी थे, उसके मैनेजर के ही दस्तखत होते थे। हर जगह उसी ने डील की थी। मैं उस प्लान को खत्म करने के बाद अपनी गौरी के साथ एक सादा जिंदगी गुजारना चाहता था। हम दोनों यहाँ से बहुत दूर निकल जाते। मैं उसे लेकर अपने उस पुश्तैनी गांव चला जाता जहां एक भिखारन ने मेरी परवरिश की थी। वो मेरी माँ नहीं थी, उसने मुझे कूड़े से उठाया था, पर मैंने उसे अपनी माँ का दर्जा दिया था। वो मुझसे बहुत प्यार करती थी। वो सकता है आज भी उसकी माँ की आंखें अपने गोलू का इंतजार कर रही होंगी। जब मैं दुल्हन के साथ वहां जाऊंगा तो वो कितना खुश होगी। मुझे मालूम है वो अब भी जिंदा है। अब वो भीख नहीं मांगती, एक मंदिर की चौखट पर पड़ी रहती है। गौरी, मैं तुझे बहुत प्यार करता हूँ। टेप के अंत में माउथ ऑर्गन की वही धुन सुनाई थी, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम। और फिर टेप बंद हो गया। सर्च ऑपरेशन की टीम वापस लौट गई थी। उनके पास सबूत के तौर पर अगर कोई चीज थी तो वो मोबाइल फोन था। फोन को चार्ज किया गया। फोन के स्टोरेज में बहुत से वीडियो और कुछ रिकॉर्डिंग मौजूद थी। उस फोन से एक नंबर पंच करके पूछा गया कि ये फोन किसका है। पता चला कि फोन डॉक्टर बासु का है। उस फोन से बहुत से नंबरों पर फोन किया गया, कुछ नंबर तो मिले ही नहीं। फिर एक जगह होम से नंबर सेव किया गया था। टीम कमांडर ने वही नंबर पंच किया। फोन रिसीव हो गया। हेलो, किसी औरत का स्वर सुनाई दिया। आप कहाँ हो? मैं लगातार फोन कर रही हूँ, फोन मिलता ही नहीं। सॉरी, मैं डॉक्टर बासु नहीं हूँ। हमें उनका फोन एक ऐसी जगह मिला जहां सर्च चल रही है। क्या मतलब? पूछा गया। बासु कहाँ है? अभी हम कुछ कहने की स्थिति में नहीं है। क्या आप बता सकती हैं कि डॉक्टर बासु कहाँ के लिए रवाना हुए थे?
वो शूटिंग पर गए हैं। खन्ना साहब के फैमिली डॉक्टर हैं। खन्ना साहब उन्हें अपने साथ आउटडोर शूटिंग पर ले गए हैं, जहां उनकी कोई फिल्म शूट होने वाली है। पर बात क्या है, ये फोन। ओके, फिल्म की लोकेशन कहाँ थी, क्या आप बता सकती हैं? टीकमगढ़ में कोई पतली घाटी है। उनका आपको आखिरी फोन कब मिला? शायद तीन चार रोज हो गए हैं। फोन पर क्या बात हुई, कुछ बताया था क्या उन्होंने? वो खुश नहीं थे और बता रहे थे कि बहुत शानदार लोकेशन है, पर हुआ क्या, वो कहाँ है? फिलहाल हम कुछ भी बताने की पोजीशन में नहीं हैं। आप कौन बोल रहे हैं? मैं सर्च ऑपरेशन की टीम का इंचार्ज राघव बोल रहा हूं। बासु का फोन हमें सर्च ऑपरेशन के दौरान मिला। हम उन्हें तलाश कर रहे हैं और जल्दी ही आपको कोई सूचना देंगे। कहावत है कि मुजरिम चाहे जितना भी शातिर हो, अपने पीछे कोई ना कोई सबूत जरूर छोड़ जाता है। ये एक ऐसा पुख्ता सबूत था जिससे पता चलता था कि डॉक्टर बासु उसी हवेली में है और अगर वो वहां था तो खन्ना भी वहीं था। मुमकिन है यूनिट के दूसरे लोग भी वहां मौजूद रहे होंगे। फिर उन सब के साथ क्या हुआ? तुरंत राजधानी से एक दूसरी टीम तलब की गई। किसी शार्प डिटेक्टिव की जरूरत थी और फॉरेंसिक डिपार्टमेंट वालों को भी जरूरत आन पड़ी थी। धड़ाधड़ फोन की घंटियां बजने लगी। उच्च अधिकारियों की टीम दो घंटे बाद बुलाई गई। उनमें टीकमगढ़ का पुलिस कमिश्नर और एसएचओ पांडे भी शामिल था। वो विभाग के अधिकारी भी थे। सारा मसला चीफ कमांडर इस उनके सामने रखा। क्या कहते हैं आप लोग, क्या उस गांव में भूत प्रेत रहते हैं? अगर वहां जाने वाला कोई जिंदा वापस नहीं लौटता तो फिर हम कैसे लौट आए? सबने अपने अपने विचार रखे, परंतु अधिकांश के विचार यही थे कि भूत प्रेत का अस्तित्व नहीं होता। चूंकि उस सड़क पर पहले भी दुर्घटनाएं घट चुकी थी, इसलिए सड़क को ब्लॉक कर दिया गया था। रास्ते में एक बीएमडब्ल्यू का एक्सीडेंट हुआ है और एक मर्सिडीज का भी। मिस्टर पांडे, आपने आगे छानबीन क्यों नहीं की? अगर आप उसी समय फोर्स के साथ आगे बढ़कर हवेली में पहुंच जाते तो बहुत सी जानें बच सकती थी। पांडे पांडे सक पका गया। जवाब दीजिए, चीफ कमांडो ने पूछा। वहां बीएमडब्ल्यू कुछ इस तरह तिरछी हो गई थी कि आगे जाना संभव नहीं था। तो क्या उसे हटाया नहीं जा सकता था? चीफ ने नागवार स्वर में कहा। पांडे खामोश हो गया। आप पर विभागीय कार्यवाही होनी चाहिए। आप जैसे पुलिस ऑफिसरों को सस्पेंड कर दिया जाना चाहिए, चीफ गरजा। मैं इसका समर्थन करता हूं, पुलिस कमिश्नर बोला। इन्होंने तो मुझे रिपोर्ट दी थी कि सब खाई में समा गए।
तो क्या वे हवेली में? वन अधिकारी कहते कहते रुक गया। सबूत है हमारे पास कि सिर्फ पांच लोग वैनिटी में मारे गए थे, लेकिन उनकी कुल संख्या पांच नहीं इक्कीस थी। एक लाश बैरियर के पास मिली, तो बाकी के पंद्रह लोग कहाँ चले गए? जमीन खा गई या आसमान निकल गया? उन पंद्रह hero heroine, director, producer, camera man, makeup man, financer, production incharge सब लोग शामिल थे। ये फोन साबित करता है कि उन पंद्रह लोगों की टीम हवेली तक पहुंच गई थी। क्या आप इस फैसले पर पहुंच गए हैं कि वो सब मर चुके हैं? पुलिस कमिश्नर ने सवाल किया। जब तक उनके शव नहीं मिल जाते तब तक इस पर मोहर लगाना उचित नहीं होगा, लेकिन इतना तय है कि वे लोग हवेली तक पहुंच गए थे। डॉक्टर बासु अकेला तो वहां नहीं जाता, लेकिन इस मोबाइल में कुछ वीडियो फुटेज भी हैं जिससे पता चलता है कि वे लोग हवेली में पहुंचे। एक तो हवेली के ड्राइंग रूम का सीन है जिसमें कुछ लोग बैठे हैं। एक बात शुरुआती जांच में साफ हो जाती है कि 21 लोगों की यूनिट इस सड़क की तरफ मुड़ गई थी। अलबत्ता बस को बैरियर ने रोक दिया था जो पतली घाटी पहुंच गई। छह शव हमने बरामद किए, बाकी पंद्रह कहां गए? इसका जवाब किसी के पास नहीं था। और सबसे बड़ी बात यह है कि हवेली में जो लोहे का गेट है वो इलेक्ट्रॉनिक गेट है, उसे किसी रिमोट से ही खोला और बंद किया जा सकता है। मेरे ख्याल से हमें एक टीम वार्ड रोड हवेली की तरफ रवाना करनी चाहिए, पुलिस कमिश्नर ने कहा। वो टीम सड़क के आसपास देखती चले और अगर खोजी कुत्तों की व्यवस्था हो जाए तो बेहतर होगा, ये प्रस्ताव वन अधिकारी ने रखा। इस पूरी मीटिंग की रिकॉर्डिंग और सुझाव केंद्र को भेज दिए गए। वैसे भी केंद्र पर पूरी फिल्म इंडस्ट्री का दबाव था, लेकिन सरकारी तंत्र ने तो पहले ही रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर खानापूर्ति कर दी थी। इस केस में अधिक गुंजाइश न देखते हुए केंद्र ने दूसरी टीम और खोजी कुत्ते भेजने के प्रस्ताव को खारिज कर दिया। रेस्क्यू ऑपरेशन से जो रिपोर्ट आई थी उसे ही फाइनल समझा गया। बासु का मोबाइल फोन फोरेंसिक जांच के लिए भेज दिया गया, किंतु डॉक्टर बासु की पत्नी ने हंगामा बर्पा कर दिया और एक बार फिर फिल्म इंडस्ट्री हिल गई। पंद्रह लोग कहाँ गए जो इंडस्ट्री के स्थापित लोग थे? अतः सीबीआई जांच की मांग की गई। जवाब मिला कि अभी स्थानीय पुलिस तफ्तीश कर रही है, उनकी जांच मुकम्मल होने दी जाए, उसके बाद ही आगे कोई कार्यवाही होगी। कोई भी केस जैसे तैसे पुराना होता जाता है, उसकी जांच भी मर जाती है, साक्ष्य मिट जाते हैं और फिर कुछ नहीं रहता। अदालतों में लंबे समय तक मुकदमे चलने का अर्थ है न्याय नहीं अन्याय। तब तक तो सिनेरियो ही बदल जाता है। आत्मनिर्भर देश की और ये कड़वा सच्चा है।
प्रश्न ये उठता है कि जब सब कुछ ही खत्म हो गया तो फिर अब कानून किसे गिरफ्तार करेगा? इतना खौफनाक मुजरिम इतनी आसानी से मारा गया, यकीन नहीं होता। ऐसे मुजरिम हमेशा या तो औरत के हाथों मारे जाते हैं या औरत के लिए मारे जाते हैं। विलाशा ने जवाब दिया, आओ मैं तुम्हें उसका पूरा कंट्रोल स्टेशन दिखाती हूँ। मधुर चाय पीने के बाद उठ खड़ा हुआ। उसने विलाशा की कमर में बांध डाली। आज तुम सचमुच बेहद हसीन लग रही हो, अप्सरा जैसी। विलाशा चलते चलते पलटी। वैसे भी मैं दुल्हन के जोड़े में हूं। मधुर ने एक झटके से विलाशा को अपनी बाहों में खींचा और उसके होंठों पर अपने होंठ रख दिए। जरा रुको तो मेरी जान, विलाशा ने कहा। यहाँ एक सुहाग सेज भी है, देखो तो उसने सुहाग रात मनाने के लिए कैसा सजाया है। विलाशा मधुर को पहले कंट्रोल रूम में ले गई, जहां दीवारों पर इलेक्ट्रॉनिक वॉच फिक्स किए गए थे। वहीं से मैंने जंपर खोले थे और फिर तुम्हें फोन किया था। उसने मुझे उन यंत्रों की कुछ अहम जानकारी दे दी थी। लेकिन इसकी डेड बॉडी कहाँ है? छोड़ो भी, क्या करोगे देखकर। मैंने उसे मिट्टी में दाब दिया। उसके ऊपर एक पत्थर रखकर लिपस्टिक से लिख दिया, I love you Golu. Vilasha ने खिलखिलाकर हंसते हुए कहा। फिर विलाशा मधुर को सुहाग कक्ष में ले गई। इसमें इत्र की सुगंध महक रही थी। सुहाग सेज पर फूल बिखरे हुए थे। बहुत से फूल कुचले हुए थे। एक तरफ गजरा भी बेड पर पड़ा था। बेशक ये सुहाग सेज पत्थर को तराश कर बनाई गई थी, लेकिन उसके ऊपर मखमली गद्दे थे, रेशमी चादर थी, अंदर दो शमाएं रोशन थी। एक तरफ स्टूल पर एक प्लेट में मिठाइयां रखी थी। उसके पास ही एक सुराहीदार जग रखा हुआ था, जैसा आमतौर पर नवाबों के घर मदिरा के लिए रखा जाता है। पिछली दीवार पर रेशमी पर्दा था, जिस पर झूमर लटक रहे थे। विलाशा ने उन पर हाथ घुमाया तो मधुर घंटियां बजने लगी। क्या दुनिया में कोई इंसान किसी को इस तरह भी प्यार करता होगा? विलाशा बड़बड़ाई। छोड़ो भी, जो बीत चुका वो बीत गया। क्या तुमको नहीं लगता कि जो कुछ हुआ वो भयानक सपने जैसा था? यहाँ पंद्रह लोग आए थे। पंद्रह नहीं, इक्कीस लोग थे, मधुर बोला। पांच तो वैनिटी में रह गए थे और एक वापस भाग गया। क्या वो लोग बच गए होंगे? विलाशा ने पूछा। पता नहीं, शायद वो किसी भी हादसे का शिकार हो गए हों। क्या तुमने उस बौने से इस बारे में पूछताछ नहीं की जो वैनिटी में थे उनका क्या हुआ?
नहीं, पर उसने इतना जरूर बताया था कि जो भी इस सड़क पर आ जाता है वो जिंदा वापस नहीं जा पाता। उसने बताया कि सुलेमान के ट्रक में उसने किस तरह आग लगाई थी। दरअसल ये ट्रक जब मुंबई से रवाना हुआ था तो उसके फ्यूल टैंक में नीचे एक सुराख कर दिया गया था, जिस पर प्लास्टिक टेप को चिपका दिया गया था ताकि तेल सड़क पर ना बिखरे। फिर जब इस सड़क पर उसने ट्रक रोका तो वो ट्रक के नीचे घुस गया और उस प्लास्टिक टेप को उखाड़कर लालटेन से आग लगा दी। उसने ये भी बताया कि वो किस तरह हवेली में आता जाता था। हवेली के दो रोशनदान ऐसे थे जो खुले थे। वो उसी रास्ते से हवेली की इमारत में आता जाता था। उसने ये भी बताया कि कई साल तक वो हार्ड एक्सरसाइज करके अपने बदन को ठोस और मजबूत बनाता रहा। उसके जूतों में स्प्रिंग लगे थे जिससे वो जंप मारकर करीब छह फुट उछल सकता था और अपना कद भी घटा बढ़ा लेता था। उसे ये भी पता था कि घाटी में सर्च ऑपरेशन चलाया जाएगा और हमारी तलाश की जाएगी। मैंने दो हेलीकॉप्टर देखे जो गांव के ऊपर चकराते हुए हवेली की छत पर उतर गए। फोन कॉल के जंपर खोलकर तुमने फिर से ब्लॉक क्यों कर दिया? मैंने सिर्फ तुम्हें तलाश करने के लिए उसे अनब्लॉक किया था क्योंकि उसने तुम्हें जिंदा छोड़ दिया था। अब उसकी जरूरत ही क्या है? हम दीपक से बात कर सकते हैं। जो लोग सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं और हेलीकॉप्टर से यहां आए हैं, उन तक मैसेज पहुंचाया जा सकता है। मैं लंबी पूछताछ से बचना चाहती थी। पूछताछ तो अब भी होगी और उससे भी लंबी होगी। हम दो ही तो बचे हैं। क्या हम पर शक नहीं किया जाए? हमसे पूछा जाएगा कि जब सब कुछ हमने काबू में कर लिया था तो संपर्क क्यों नहीं किया? मेरे ख्याल से बेहतर यही होगा कि हमें उनको सूचना दे देनी चाहिए। नहीं, अभी नहीं, अभी कुछ लोग और बाकी हैं। हम सब लोग जो हवेली में कैद हो गए थे, उनमें से एक शख्स गुनहगार नहीं था। उसने एक एक कर सबको ठिकाने लगा दिया। सिर्फ तुम बच गए। सिर्फ बासु तुम लोगों की गोलियों से छलनी हो गया। अच्छा मधुर, एक बात बताओ। क्या? मैं दुल्हन के जोड़े में सजी सवरी हूं, पर गोलू मेरे साथ सुहागरात नहीं मना सका। मैं अपने आप को दुल्हन के रूप में देखकर बहुत भावुक हो गई हूँ। मुझे अब एहसास हो रहा है कि उस दीवाने आशिक को नहीं मरना चाहिए था, पर अब मैं दूसरा जीवन जीना चाहती हूँ। फिल्मों की गंदगी से बाहर एक साफ सुथरी दुनिया। इसी वजह से मैं सर्च ऑपरेशन वालों से सहयोग नहीं कर रही हूँ। विलाशा ने गहरी सांस ली। वो सुहाग सेज पर लेटी हुई थी। मधुर उसके पास बैठा था। मधुर, वो फिर बोली, मैंने फैसला किया है कि फिल्मी दुनिया की इस गंदगी से बाहर निकलूंगी। ग्लैमर की चकाचौंध और दावत से मेरा मन भर गया है।
फिल्मी दुनिया से निकलकर क्या करोगी? मैं अपना एक छोटा सा घर बसाना चाहती हूँ। तो बसा लो, किसने रोका है? मैं शादी करना चाहती हूँ। वो तो तुम्हारी गोलू से हो चुकी है, मधुर ने हंसते हुए कहा। अगर शादी ही करनी थी तो गोलू क्या बुरा था, और तुमने तो फेरे भी लिए, उसने तुम्हारी मांग भी सजाई। मैं इतनी खूबसूरत और वो उतना ही बदसूरत था, लेकिन वो जैसा भी था उसने मोहब्बत क्या चीज होती है उसकी एक मिसाल पेश की। मैं उसे सैल्यूट करता हूँ जिसने तुम्हारे लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, अपने प्राण भी लगा दिए। मधुर, उसकी फिक्र मत करो। मैं, विलाशा ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा, क्या तुम मुझसे शादी करोगे? मधुर ने एक जोरदार ठहाका लगाया। इस हंसी का क्या मतलब है? विलाशा ने पूछा। चील के घोंसले में मांस तलाश कर रही हो, मधुर हंसते हुए बोला। क्या तुम्हें मालूम है मेरा ताल्लुक किस घराने से है? तुम्हारे घराने से मुझे कुछ लेना देना, मैं तुम्हें पसंद करती हूँ बस। हम दोनों कहीं भी अपना घर बसा लेंगे। मैं तुम्हें पहले अपने बारे में बताना चाहूंगा। मेरा ताल्लुक एक खानदानी राजघराने से है। भले ही हमारे घराने से अब कोई राजा महाराजा नहीं है, पर मेरे डैडी को लोग राजा साहब ही कहते हैं। मुझे एक्टिंग का शौक था। मैंने एनएसडी पास आउट की, पर बात नहीं बनी। मुझे छोटे मोटे रोल तो ऑफर हुए, टीवी सीरियल्स में भी ऑफर मिली, पर मुझे सिर्फ और सिर्फ हीरो बनना था। एक निर्माता ने मुझसे कहा कि वो मुझे हीरो ले सकता है, बशर्ते कि मैं 20 करोड़ फाइनेंस कर दूं। मैंने ये प्रस्ताव अपने डैडी के सामने रखा। डैडी ने एक शर्त पर हामी भरी। शर्त ये थी कि मैं कभी भी किसी फिल्मी लड़की से शादी नहीं करूंगा। कोई भी फिल्मी हीरोइन हमारे घराने की बहू नहीं बन सकती। मैंने उनकी ये शर्त कबूल कर ली और इस तरह मैं हीरो बन गया। मेरी पहली ही फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हुई और मेरे कैरियर पर चार चांद लग गए। मैं अब एक स्टार हूँ। मेरी पसंद की वजह से इस फिल्म में तुम्हें हीरोइन लिया गया, इसीलिए मैंने ये जुमला बोला कि तुम चील के घोंसले में मांस तलाश कर रही हो। मतलब कि तुम मेरा प्रस्ताव ठुकरा रहे हो? एब्सोल्युटली, यही बात है।
तुम सब लोग कितने गंदे हो, अब भी मुझे उसी नजर से देख रहे हो। जिस्मानी भूख शांत करने का एक जरिया। तुम सब लोगों ने मुझे बाजारू बना दिया। मैंने तुम्हारा इम्तिहान लिया, आखिरी सड़क का आखिरी इम्तिहान, और उस इम्तिहान में तुम फेल हो गए। पास हो जाते तो मैं तुम्हें जिंदा छोड़ देती। विलाशा का स्वर अचानक गुर्राहट में तब्दील हो गया।
क्या मतलब? विलाशा ने दुल्हन के सुर्ख जोड़े के ब्लाउज में हाथ सरकाया, फिर उसका हाथ बाहर निकला तो हाथ में माउजर दबा हुआ था। तू मेरा आखिरी शिकार है कमीने। विलाशा एकदम से खड़ी हो गई और उसने गन मधुर की तरफ तान दी। मैंने गोलू से कहा था कि मैं एक इतिहास रचना चाहती हूँ, हीरो का खात्मा मेरे हाथों होगा, इसीलिए उसने तुम्हें जिंदा छोड़ दिया। ये क्या बकवास कर रही हो? ये बकवास नहीं है। विलाशा के रूप में तेरे सामने गौरी खड़ी है, जो कभी झूला झूल कर गाया करती थी। पीपल की छैया रे, बाबुल की गलियां रे, छोड़ के जाना एक दिन, लौट के आना ना। गोलू ने जो कुछ किया मेरे प्लान के अनुसार किया। मैंने इस यूनिट में उन खास लोगों की टीम सिलेक्ट की जो मेरी बर्बाद जिंदगी का एक वर्का है। चोटी वाला मुझे मुंबई लेकर आया था। जब इस हवेली के जमींदार ने अपनी हवस शांत करने के लिए मेरा खून बहाया था और मुझे वैशी दरिंदों की तरह रौंदा था, तब मैं बहुत बेबस थी। सुबह उसने मुझे बेहोश हालत में हवेली के बाहर छोड़ दिया। होश में आने के बाद मैं गिरते पड़ते अपने गांव में गई। जिससे मेरी शादी हुई थी उसे तो मार दिया था, पर मैं इंसाफ का गुहार लगा रही थी। गांव के हर शख्स ने मेरे लिए दरवाजे बंद कर दिए। तब मैंने एक पहाड़ी से कूद कर जान देनी चाहिए तो चोटी वाला ने मुझे बचा लिया। मैंने सब कुछ उसे बता दिया। उसने कहा कि अगर बदला लेना है तो उसका रास्ता मौत का रास्ता नहीं है। मुझे जीना होगा और एक नई जिंदगी शुरू करनी होगी। हवेली की ईंट से ईंट बजाने के लिए ताकत चाहिए और हर ताकत दौलत से हासिल की जा सकती है। मैंने उसकी बातें मान ली और इस तरह उसके साथ मुंबई चली आई। मैंने चोटी वाला से कहा कि वो यहाँ पर भूत प्रेतों का डर पैदा करेगा। उसने ऐसा ही किया। त, त, तो क्या चोटी वाला जानता था कि तुम गौरी हो? मधुर की आवाज धीमी हो गई। हाँ, वो जानता था, पर उसे ये पता नहीं था कि हवेली में उसकी भी मौत आने वाली है। सबसे पहले उसी ने मुझे भोगा था। उसी ने मुझे फिल्म निर्माताओं से मिलाया। उसी ने मुझे एक फ्लैट दिलवाया था। मैं गौरी से विलाशा बन चुकी थी। सुलेमान को डी कंपनी ने हुक्म दिया था कि उसे यूनिट को कहाँ ले जाना है। मेरे ही कहने पर खन्ना ने काफिले में उस ट्रक को आगे रखा था, क्योंकि सुलेमान वहां के सभी रास्ते को वाकिफ था। उसे यहाँ पहले भेजा गया था ताकि वो लोकेशन की हर सड़क से वाकिफ हो सके। और वो डी कंपनी जिसका जिक्र गोलू ने अपने टेप में किया, वो उसकी नहीं मेरी कंपनी है, जो अब खत्म हो चुकी है। यहाँ मैं चुन चुन कर उन लोगों को लेकर आ गई जो मेरी पाकीज़ा रूह के बदनुमा दाग थे। चोटी वाला से मैंने कहा था कि हम यहाँ थोड़ा मनोरंजन करेंगे।
तो, तो, तो तुमने गोलू को क्यों मारा? मधुर बोला। वो धीरे धीरे बेड से उठने की कोशिश कर रहा था। विलाशा मधुर के सामने गन ताने खड़ी थी। उसके चेहरे पर दहशत और दरिंदगी के भाव थे। मैं चुपचाप चला जाऊंगा और किसी को भी नहीं बताऊंगा कि यहाँ क्या हुआ। नहीं, क्योंकि यूनिट के इंश्योरेंस पॉलिसी में तुम्हारा बीमा 200 करोड़ का है। हम सब का बीमा खन्ना ने करवाया था। मेरा बीमा भी 200 करोड़ का है। जिस जिस को मौत के घाट उतारा गया उन सब का बीमा करवाया गया था। वैनिटी में मारे गए पांचों आदमियों सहित 21 आदमियों का बीमा था और ये हमारी डी कंपनी के निर्देश पर हुआ था। उसका प्रीमियर भी हमारी कंपनी ने भरा था। और जानते हो इस बीमे का नॉमिनी कौन था? डी कंपनी का एमडी गोलू उसका नॉमिनी है। कुल बीमा 2000 करोड़ का है। अब अगर हम सबकी मौत एक दुर्घटना या हत्या मान ली जाए तो 2000 करोड़ रुपया गोलू को मिलेगा और यदि गोलू भी मर जाता है तो रकम डी कंपनी के अकाउंट में चली जाएगी, जिसे मेरी कंपनी का वारिस उठा लेगा। और वो वारिस कौन है? वो रकम मेरे सेक्रेटरी को मिलेगी, विलाशा ने उत्तर दिया। और तुम्हारी सेक्रेटरी कौन है? गौरी, विलाशा ठहाका मारकर बोली। गौरी? पर गौरी तो तुम खुद हो। जिस गौरी को चोटी वाला ले गया था उसकी शक्ल मुझसे काफी हद तक मिलती जुलती थी। मैंने उसकी जगह आसानी से ले ली। गौरी को मैंने मुंबई में एक फ्लैट में रखा हुआ है और वो हर वक्त मेरी निगरानी में रहती है। अब मधुर ने ठहाका लगाया। यह सब बकवास है। तुम ही गौरी हो और तुमने ही एक गौरी को खड़ा किया है, वो भी तुम ही हो। तुम्हारी योजना के अनुसार वो दूसरी गौरी रकम उठा लेगी। फिर गौरी के नाम से पुनः फिल्मी पर्दे पर आ जाओगी और इंटरव्यू में जाओगी और बताओगी कि विलाशा तुम्हारी जुड़वा बहन थी। लेकिन मेरी जान, आजकल आईडी प्रूफ के लिए आधार कार्ड का यूज होता है, जिसमें फोटो, आंखों की स्कैनिंग और अंगूठा यूज होता है, जो दो इंसानों का एक जैसा नहीं होगा। जब गौरी के रूप में तुम सामने आओगी तो सारा भेद खुल जाएगा और पता चल जाएगा कि विलाशा और गौरी एक ही हस्ती हैं। ओ मेरे नादान हीरो, मेरा आधार कार्ड और आईडी फर्जी। अब तुम्हारी इस बात को कबूल करने में मुझे कोई ऐतराज नहीं कि वो गौरी भी मैं ही हूँ, विलाशा भी मैं ही हूँ। पल पल में रंग बदल रही हो गिरगिट की तरह, परंतु तुम्हारा मैं ये डबल रोल चलने नहीं दूंगा, क्योंकि गेम की तुम सिर्फ खिलाड़ी हो, सबसे बड़ा खिलाड़ी कोई और ही है।
मुझे बातों में मत उलझा और मौत के सफर के लिए तैयार हो जा। विलाशा के सिर पर ठीक माथे के मध्य भाग में माउजर की नाल टिका दी। मुझे पता था कि ये गेम इंश्योरेंस का है, पर मुझे ये भी पता था कि हम सबकी मौत के बाद किसी को दो हज़ार करोड़ मिलने वाले हैं और वो तेरा आशिक बेचारा गोलू है। गोलू अब ज़िंदा नहीं है कमीने, इतना कहकर विलाशा ने ट्रिगर दबा दिया, लेकिन गोली नहीं चली। उसने दो तीन बार ट्रिगर दबाया, पर गोली फिर भी नहीं चली। बस, या और भी कुछ है? मधुर ने ठहाका लगाया और फायर कर विलाशा का माउजर छीन लिया। इस गेम का सबसे बड़ा खिलाड़ी मैं हूँ मेरी जान। मधुर ने विलाशा को एक थप्पड़ जड़ दिया। विलाशा लड़खड़ाकर पीछे हटी। तब तक मधुर ने अपनी अंदरूनी जेब से मैगजीन निकालकर माउजर में फिट कर दी। तुमने माउजर कब से नहीं जलाया? ये मैगजीन तो मैंने उसी वक्त निकाल ली थी जब मैं तेरे साथ हवेली के बेडरूम में था और माउजर में दूसरी खाली मैगजीन डाल दी जो तुम्हारे पास एक्स्ट्रा थी। तुमने गोलू को मारा नहीं। गोलू तुम्हारी कंपनी का एमडी है। रकम तो वही निकाल सकता है और वो तुम्हारा दीवाना है, तुम्हारा पति है, लेकिन वैधानिक या कानूनी रूप से तुम अभी उसकी पत्नी नहीं हो। तुम्हें अभी ये कानूनी प्रक्रिया पूरी करनी है, है ना? यही बात। उसके बाद तुम गोलू का खात्मा कर देती और गोलू की सारी संपत्ति गौरी यानी तुम्हें मिल जाती। ये था तुम्हारा पूरा प्लान। अब तुम सबसे बड़े खिलाड़ी का मास्टर प्लान सुनो। जब गोलू मुंबई आया था तो उसकी लाख कोशिश के बावजूद भी तुम मुझसे नहीं मिली। तब वो मुझसे एक शूटिंग पर मिला, क्योंकि उस फिल्म में मैं हीरो था और तुम हीरोइन। उसने मुझे गौरी की सारी दास्तान सुना दी और मैंने उससे वादा किया कि उसे उसकी गौरी दिला दूंगा। बस उसे एक काम करना होगा, मेरे साथ एक एग्रीमेंट साइन करना होगा। मैं उसकी काबिलियत से वाकिफ था और उसे अपने साथ जोड़ना चाहता था। उसने एग्रीमेंट कर लिया। उस एग्रीमेंट के अनुसार उसकी हर संपत्ति का वारिस मैं हूँ। उसके बाद ही तुम्हारी उससे मुलाकात हुई। मेरी जानकारी के अनुसार तुम मुझसे कोई रिश्ता नहीं रखना चाहती थी। तुम मुझसे इसलिए मिली ताकि कहीं वो तुम्हारी बैकग्राउंड दास्तान ना खोल दे। अब गोलू तुमसे मिला और तुम डी कंपनी की चेयरमैन बन गई। वास्तव में तुमने ही गोलू से ये बातें टेप करवाई थी ताकि इससे साबित हो सके कि हवेली में क्या हुआ। हो सकता है तुम्हारे पास और भी टेप हो। बाद में जब गोलू मर जाता, उसकी प्रॉपर्टी गौरी यानी उसकी पत्नी को मिलती थी।
जो विलाशा नहीं होती, क्योंकि विलाशा तो इसी हादसे में मारी जानी थी। तुमने गोलू से मिलकर सारा प्लान बनाया और गोलू के जरिए मुझे भी इस प्लान का पता चल गया। हमारे बीच एक सौदा हुआ, उसे गौरी मिल जाएगी और मुझे दौलत। उसे दौलत का कोई मोह नहीं था, यही वजह थी जो उसने मुझे जिंदा छोड़ दिया था। इतना कहकर मधुर थोड़ा रुका। जिस जिसने उसकी गौरी को भोगा था उन सबको गोलू ने मार दिया, बस मुझे छोड़ दिया, क्योंकि उसके काम में मैं सहयोगी था। ये बात तुम्हें बिल्कुल भी पता नहीं थी। अब यहाँ हमारे बीच एक समझौता होगा। तुम गोलू के साथ अपनी दुनिया बसा लोगी, जहां भी वो चाहे तुम्हें ले जाएगा, और मैं ये स्टेटमेंट दूंगा कि सब मर चुके हैं, सिर्फ मैं जिंदा बचा हूँ। मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, क्योंकि तुम गोलू की अमानत हो और एग्रीमेंट के अनुसार मैं गोलू का वारिस। दूसरी गौरी तो है ही नहीं, वो तो तुम खुद ही हो, डबल रोल में। फिर मधुर ने जोर से आवाज दी, गोलू तुम जहां कहीं भी हो बाहर आ जाओ। उसने दो तीन बार आवाज दी। गुफा के ही एक दरवाजा खुला जो बाहर से पत्थर की शक्ल में दिखता था। गोलू उस दरवाजे से बाहर आया। तुम्हारी गौरी तुम्हें मुबारक और दौलत मुझे मुबारक। अब तुम्हें एक काम और करना है, गुफा में डायनामाइट फिक्स कर दो। जब हम यहाँ से बाहर निकलकर अपनी अपनी दुनिया के लिए रुखसत होंगे तो ये गुफा बम के धमाकों से उड़ जाएगी। मैं स्टेटमेंट दूंगा कि इसी कंट्रोल सेंटर में तुम दोनों मारे गए। आज के बाद हम जिंदगी के किसी मोड़ पर नहीं मिलेंगे और भूत प्रेतों से ये गांव मुक्त हो जाएगा। ठीक है, बस मैं अभी डायनामाइट फिक्स करके आता हूँ। इतना कहकर गोलू अपने काम पर चला गया। मैं तुम्हें जीवन दान दे रहा हूँ विलाशा, सिर्फ गोलू की खातिर। जो कुछ तुमने कहा वो सब भी रिकॉर्ड हो चुका है। मैं टेप रिकॉर्डर का टेप ऑन करके आया हूँ और वो इसी सुहाग सेज के नीचे रखा है। मैं बात की आवाजें उससे डिलीट कर दूंगा। अगर तुमने कभी मुंबई आने की कोशिश की तो वो टेप तुम्हें फांसी के फंदे तक ले जाएगा। थोड़ी देर बाद गोलू आ गया। उसके हाथ में एक रिमोट था। लो बॉस, जब हम चले जाएं तो इस गुफा को उड़ा देना। गोलू ने सिगरेट मधुर के हाथ में थमा दिया। चलो गौरी। फिर गोलू रुक कर मुड़ा। मधुर उन्हें जाते हुए देख रहा था। हमारे जाने के दस मिनट बाद धमाका करना बॉस, ताकि हम काफी दूर निकल जाएं। हाँ ठीक है, अलविदा। अब हम कभी नहीं मिलेंगे। तुमने वचन निभाया गोलू, और मैंने भी वचन निभाया कि तुम्हें तुम्हारी गौरी मिलेगी। गौरी, तुम्हें गोलू जैसा प्रेमी नहीं मिलेगा, इसके प्यार की कद्र करना।
दो हज़ार करोड़, गोलू मुस्कुराया, ये रकम आपकी हुई। बस उसमें से दो सौ करोड़ कम हो जाएंगे क्योंकि मैं जिंदा हूं, मधुर ने मुस्कुराते हुए कहा। अलविदा गोलू, तुम्हें और गौरी को नया जीवन मुबारक। गोलू गौरी के साथ बाहर निकल गया। अब मधुर ने हर सबूत मिटाने की तैयारी शुरू कर दी। थोड़ी दूर चलकर वो रुक गए। मधुर गुफा में ही था। गोलू ने जेब से रिमोट निकाला और उसका बटन दबा दिया। एक के बाद एक कई धमाके हुए और उन धमाकों में एक इंसानी जिस्म के चिथड़े भी शामिल थे। दूर गोलू रिमोट लिए खड़ा था। गौरी उसके पास ही खड़ी थी। मर गया साला, गोलू ने कहा। उसके पास तुम्हारा राज नहीं होता तो मैं उसे वहीं ठिकाने लगा देता, पर तुम गन पॉइंट पर थी और मैं तुम्हारी जान का खतरा नहीं उठा सकता था। विलाशा उर्फ गौरी मुस्कुरा दी। हाँ, क्योंकि हम एक दूसरे की जान हैं। दोनों आगे बढ़ने लगे, एक दूसरे के हाथ में हाथ डाले। क्या फिर उसी दुनिया में लौटोगी? गोलू ने पूछा। नहीं रे, अब नहीं, मुझे नहीं चाहिए वो दौलत। मेरी दौलत तो तू है गोलू। प्यार क्या होता है ये तूने साबित किया, और कोई भी दौलत प्यार से बड़ी नहीं होती। हम कहीं दूर एक नई दुनिया बसा लेंगे जहां हम दोनों के सिवाय कोई नहीं होगा। विलाशा की आंखों में आंसू उतर आए। वो बड़े गले से गा रही थी, पीपल की छैया रे, बाबुल की गलियां रे, छोड़ के जाना एक दिन, लौट के आना ना। वादी में उसकी आवाज गूंज रही थी। फिर गोलू माउथ ऑर्गन बजाने लगा। वादी में एक धुन गूंजने लगी, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम। तफ्तीश भी हुई, जांच भी हुई, लेकिन छह शवों के अतिरिक्त किसी का भी शव नहीं मिला। परंतु एक बात बिल्कुल साफ थी कि वहां इक्कीस लोग गए थे और उनमें से कोई जीवित नहीं मिला। काफी खोजबीन के बाद भी जब कोई नतीजा नहीं निकला तो उन सबको मृत घोषित कर दिया गया और फाइनल रिपोर्ट लगा दी गई। जुर्म हुआ था, लेकिन मुजरिम कौन था कोई नहीं जान पाया। बाद में पूरा विक्रमगढ़ सरकारी कब्जे में ले लिया गया और हवेली के साथ साथ मकानों और जमीनों की नीलामी कर दी गई। विक्रमगढ़ फिर से आबाद हो गया। दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, एक कंप्लीट ऑडियो बुक बनाने में बहुत मेहनत लगती है। ऐसे में आपका वीडियो पर एक लाइक और कमेंट बहुत मैटर करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। Thank you for watching.